Hello students, myself Manohar Chandelia, team zoology. आज हम स्टार्ट कर रहे हैं बायोकेम डीटीएस का फोर्थ पेपर, जो आपके इलेवेंथ एनसीईआरटी के सेवेंथ चैप्टर से है, स्ट्रक्चरल ऑर्गेनाइजेशन इन एनिमल्स। उम्मीद है आप सभी का पेपर अच्छा हुआ होगा। फिर भी अगर किसी तरह का कोई कंफ्यूजन हो, कोई कंट्रोवर्सी हो, तो आप इस पेपर सॉल्यूशन के थ्रू आप इसको सही जो है वो उसके करेक्ट आंसर देख सकते हैं। क्लियर? तो इसमें आपके फर्स्ट क्वेश्चन जो है वो दे रखा है, the most surface of buccal cavity and pharynx, most surface of buccal cavity and pharynx is most likely to be covered by. तो बक्कल कैविटी एंड फेरिंग्स ये दोनों ही किससे कवर्ड होते हैं? कौन सी एपिथेलियम होगी? कंपाउंड एपिथेलियम जो है वो उस पर प्रेजेंट होती है। जो स्ट्रेटिफाइड स्क्वेमस एपिथेलियम है वो इस पर प्रेजेंट होंगी। जो किस टाइप का एपिथेलियम है? कंपाउंड एपिथेलियम होगा। तो इस पे कंपाउंड एपिथेलियम प्रेजेंट होगी। सेकंड ऑप्शन इसका करेक्ट होगा। क्लियर? तो buccal cavity, dry surface of skin, pharynx, ये किससे कवर्ड होते हैं? ये कंपाउंड एपिथेलियम जो है वो इस पर प्रेजेंट होगी। क्लियर? और एक सेलाइवरी डक्ट, पैनक्रिएटिक डक्ट, इन सब में भी कंपाउंड एपिथेलियम है। तो करेक्ट आंसर इसका क्या रहेगा? कंपाउंड एपिथेलियम होगा, जो मुख गुहा और ग्रसनी की नम सतह पर होगा। कौन सा? संयुक्त उपकला। क्लियर? तो करेक्ट आंसर जो है वो क्या रहेगा इसका? सेकंड हो जाएगा। इसके बाद देखें नेक्स्ट, इसमें question number second, which of the following is not a secretion of, which of the following is not a secretion of exocrine gland. इनमें से कौन सा एक्सोक्राइन ग्लैंड का सिक्रीशन नहीं है? तो इसमें आपको ध्यान है भी, एक डक्टेड ग्लैंड होगी एक्सोक्राइन ग्लैंड, और एक एंडोक्राइन ग्लैंड होती है डक्टलेस ग्लैंड। तो इनमें से कौन सा एक्सोक्राइन ग्लैंड का सिक्रीशन जो है वो इनमें से नहीं है? सलाइवा, सलाइवरी ग्लैंड का सिक्रीशन है जो किस टाइप की होगी? Exocrine gland. ईयर वैक्स, ये कौन सी होगी? ईयर वैक्स के लिए वैक्स ग्लैंड जो है वो प्रेजेंट होती है इनमें, जो ईयर के अंदर प्रेजेंट होंगी वो भी एक्सोक्राइन ग्लैंड है। थायरोक्सिन ये एंडोक्राइन ग्लैंड का सिक्रीशन है। गैस्ट्रिक एंजाइम ये भी क्या होगा? ये भी एक्सोक्राइन ग्लैंड का सिक्रीशन है। तो एंडोक्राइन ग्लैंड का सिक्रीशन इनमें से कौन सा है? थायरोक्सिन एंडोक्राइन का सिक्रीशन है जो थायराइड ग्लैंड से सिक्रीट होता है, बाकी सारे एक्सोक्राइन ग्लैंड से है। तो इसमें पूछा है not secretion of exocrine, exocrine का सिक्रीशन इनमें से कौन सा नहीं है? तो एक्सोक्राइन का सिक्रीशन थायरोक्सिन एक्सोक्राइन का नहीं है, थायराइड एंडो एड्रिनल ग्लैंड है, या सॉरी थायराइड जो है वो एंडोक्राइन ग्लैंड से सिक्रीट होता है, इसलिए इसका करेक्ट आंसर जो है वो क्या होगा, थर्ड होगा, ये इसका सिक्रीशन नहीं है। क्लियर। उसके बाद देखें question number third. Question number third में इसमें दिया हुआ है आइडेंटिफाई the incorrect statement, गलत कथन को पहचानिए। तो इसमें आप स्पेशल ध्यान रखें, कौन सा देखना है आपको, इनकरेक्ट स्टेटमेंट देखना है। क्लियर। तो इसमें इनकरेक्ट स्टेटमेंट या गलत कथन को पहचानना है। पहला दे रखा है the saliva release from salivary gland through duct. Correct है, सलाइवरी ग्लैंड है वो कैसी है, एक्सोक्राइन ग्लैंड है, तो ये डक्ट के थ्रू जो है वो सिक्रीट करता है। Correct statement. Columnar और cuboidal cells bear cilia on their free surface to move particles in any direction over the epithelium. ये इसमें इनकरेक्ट है, एनी डायरेक्शन में ये मूव नहीं करवाता। हमेशा सीलिया किसी भी एपिथेलियम पर प्रेजेंट होगा तो एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में या एक सिंगल डायरेक्शन में जो है ये इसको जो है वो पार्टिकल्स को मूव करवाता है। इन एनी डायरेक्शन आ गया, it means wrong statement. Clear. Goblet cells are unicellular glands found in alimentary canal, ये भी करेक्ट है। गॉबलेट सेल यूनिसेलुलर ग्लैंड्स होती हैं जो एलिमेंट्री कैनाल में प्रेजेंट होती हैं। Clear, correct statement. Next fourth, cells of epithelial tissue are compactly packed with little intercellular matrix. तो ये एपिथेलियल सेल्स के अंदर भी जो है वो सेल्स कैसे अरेंज होती है, कॉम्पैक्टली पैक होती है, जहां इंटरसेलुलर स्पेस जो है वो बहुत ही कम होता है। तो ये भी करेक्ट स्टेटमेंट है। क्या पूछा है, इनकरेक्ट स्टेटमेंट आपको देखना है, तो इनकरेक्ट स्टेटमेंट के अकॉर्डिंग करेक्ट आंसर हो जाएगा सेकंड। क्लियर। क्यों हो रहा है, एनी डायरेक्शन देने के कारण जो है वो ये रॉन्ग हो रहा है। क्या होना चाहिए, ये इनमें किसी भी डायरेक्शन में मूव करने के बजाय एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में मूव करता है। क्लियर। तो करेक्ट आंसर इसका सेकंड हो जाएगा। इसके बाद आप देखें question number fourth, the areolar connective tissue connect. Areolar connective tissue जो है वो इसमें कहाँ प्रेजेंट होता है, तो एरियोलर कनेक्टिव टिश्यू की प्रेजेंस बोन टू बोन, ये क्या होता है यहाँ एरियोलर कनेक्टिव टिश्यू के बजाय क्या होता है यहाँ बोन से बोन को कनेक्ट करने के लिए लिगामेंट होंगे। तो लिगामेंट क्या होता है, ये डेंस कनेक्टिव टिश्यू है, तो ये नहीं होगा। मसल्स एंड बोन्स, इनके लिए भी क्या होता है, टेंडोन्स होंगे, टेंडोन्स भी इसके लिए इनकरेक्ट है, वो भी डेंस कनेक्टिव टिश्यू है। स्किन टू मसल्स, स्किन को मसल्स के साथ जो है वो अटैच करने के लिए कौन से होते हैं इनमें एरियोलर कनेक्टिव टिश्यू होगा। तो करेक्ट आंसर जो है वो क्या आ जाएगा इसका, थर्ड आंसर इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्लियर। इसके बाद देखें question number five, mark the cell junction which facilitate the cells to communicate with each other by connecting the cytoplasm of adjoining cells of, of adjoining cells फिर आगे दे रखा है adjoining cells for rapid transfer of rapid transfer of ions, small molecules and sometimes big molecules. तो ये क्या होगा इनमें, उस सेल जंक्शन को आइडेंटिफाई करना है जिसमें क्या होता है, जो एडजॉइनिंग सेल्स है एक दूसरे के पास पास जो स्थित सेल्स है वो एक दूसरे के साइटोप्लाज्म जो है वो एक दूसरे के साथ कनेक्ट है, और उसके साथ साथ इन साइटोप्लाज्म में एक दूसरी सेल के अंदर कुछ स्मॉल मॉलिक्यूल्स, आयंस और कभी कभार कुछ बड़े मॉलिक्यूल्स का भी एक्सचेंज हो सकता है। तो कौन से जंक्शन के थ्रू होता है ये? गैप जंक्शन या अंतराली संधि में ऐसा पॉसिबल है कि एडजॉइनिंग सेल्स के अंदर साइटोप्लाज्म के आयंस या मॉलिक्यूल्स एक दूसरे में जो है वो एक्सचेंज कर सकते हो। क्लियर? तो करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा इसका? थर्ड आंसर इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसके बाद आप देखें question number six, which of the following labelled structure, which of the following labelled structure represent macrophage in the given diagram. इनमें से मैक्रोफेज सेल जो है वो कौन सी है? तो इनमें आपको ध्यान होगा भी ए क्या होती है, मास्ट सेल होती है, ए इसमें मास्ट सेल है, बी फाइब्रोब्लास्ट, ये बी फाइबर होंगे कोलेजन फाइबर, और सी क्या होगी इसकी, फाइब्रोब्लास्ट सेल है, ये इसकी फाइब्रोब्लास्ट सेल है। पूछा क्या है डी सेल के लिए, मैक्रोफेज, हाँ सॉरी मैक्रोफेज पूछा है, तो मैक्रोफेज कौन सी होगी इनमें, डी सेल जो है वो इसमें मैक्रोफेज है। तो कौन सा हो जाएगा इनमें आंसर, करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका फोर्थ, मैक्रोफेज जो है वो इसकी डी सेल्स है वो मैक्रोफेज है। क्लियर? एनसीईआरटी का डायग्राम है। उसके बाद आप देखें question number seven, read the statement. इसमें स्टेटमेंट को, कथनों को पढ़िए। फर्स्ट स्टेटमेंट दे रखा है ten pair of spiracles are present in cockroach. Cockroach में दस जोड़ी श्वास रंध्र होते हैं, करेक्ट स्टेटमेंट। तो इसमें कॉकरोच में दस जोड़ी श्वास रंध्र, ये इसका करेक्ट स्टेटमेंट है। और उसके बाद second statement, the cockroach is diurnal and omnivorous, correct है या इनकरेक्ट? ये इसका इनकरेक्ट स्टेटमेंट हो गया, किसके कारण? डायर्नल के कारण। कैसा होता है? नॉक्टर्नल एंड ओमनिवोरस होते हैं। ये इसमें नॉक्टर्नल रात्रिचर होता है और सर्वारी होते हैं, तो ये इसका इनकरेक्ट स्टेटमेंट है। Periplaneta is 34 to 53 millimetre in length. Length में कितना होता है? पेरीप्लेनेटा करेक्ट है, 34 से 53 मिलीमीटर लेंथ होती है। Head of cockroach is triangular and lies anteriorly at right angle to the longitudinal body axis. लंबवत अक्ष के साथ या बॉडी के अनुदैर्ध्य अक्ष के साथ जो है वो इसका सिर अग्र सिरे पर जो है वो 90 डिग्री के एंगल पे झुका होता है। क्लियर यहाँ तक? तो ये भी करेक्ट स्टेटमेंट है। द करेक्ट स्टेटमेंट आर, इसमें कौन कौन से छांटने हैं आपको? करेक्ट स्टेटमेंट छांटने हैं। इनकरेक्ट इनमें से बी है, इसका मतलब ए, C and D. तो ए सी एंड डी ये इसके करेक्ट स्टेटमेंट हो गए। तो आंसर क्या हो जाएगा इसका? सेकंड आंसर इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्लियर? देखें नेक्स्ट, नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 8। क्वेश्चन नंबर 8 में दे रखा है which external changes are visible after the last molt of cockroach nymph. Cockroach nymph में कॉकरोच का जो अर्भक होता है उसके लास्ट जो है वो है मोल्टिंग के बाद उसके निम्फ में क्या चेंजेस आ जाते हैं। 13 टाइम मोल्टिंग होती है कॉकरोच में, 13 टाइम मोल्टिंग होती है, इसमें ट्वेल्थ टाइम जो मोल्टिंग होगी, लास्ट सेकंड जो मोल्टिंग होती है उसमें तो क्या होते हैं, विंग पैड बन जाते हैं। और लास्ट मोल्टिंग के बाद जो है वो थर्टींथ मोल्टिंग के बाद जो है वो इसमें दोनों फोर विंग और हिंड विंग है वो डेवलप हो जाते हैं। तो इसमें इसके according correct answer which external changes visible after the last molt of a cockroach nymph. Last molt का पूछा है तो fore wing and hind wings develop हो जाएंगे। थर्ड आंसर इसका करेक्ट हो जाएगा। क्लियर? इसके बाद देखें next question number ninth. Question number 9, find out the find out the incorrect statement regarding cockroach. Cockroach के संबंध में इनकरेक्ट स्टेटमेंट आपको देखना है। तो इसमें क्या दिया है incorrect statement. First statement, titillator is associated with left phallomere. Titillator और सूडोपेनिस ये दोनों ही जो है वो कहाँ प्रेजेंट होते हैं, ये इनके अंदर जो है वो कॉकरोच के कौन से उस पे होंगे, ये इनमें जो है कॉकरोच के लेफ्ट फेलोमियर पे जो है वो ये प्रेजेंट होते हैं टिटिलेटर। तो करेक्ट स्टेटमेंट, कॉकरोच के लेफ्ट फेलोमियर पे टिटिलेटर और सूडोपेनिस होता है, तो टिटिलेटर वाला करेक्ट हो गया। 3 pair asymmetrical chitinous phallomere present around male gonopore, ये इसमें इनकरेक्ट स्टेटमेंट हो गया। क्या होते हैं, 3 पेयर की बजाय ओनली 3 होते हैं। तो 3 एसिमेट्रिकल काइटिनस फेलोमियर जो है वो इस पे प्रेजेंट होंगे, 3 पेयर नहीं होते। इसका मतलब ये incorrect statement. Number of ovarioles in each ovary is 8, ये भी correct statement. Phallic gland is found in only male cockroach, ये भी करेक्ट, ये भी करेक्ट स्टेटमेंट। तो इनकरेक्ट स्टेटमेंट इसमें कौन सा हो गया, ये सेकंड जो है वो इनकरेक्ट स्टेटमेंट हो गया। किस कारण से इनकरेक्ट है, इसमें 3 पेयर दे रखा है, जबकि होते कैसे हैं, 3 एसिमेट्रिकल जो है वो काइटिनस फेलोमियर होंगे। क्लियर? तो करेक्ट आंसर जो है वो इसका कौन सा हो जाएगा, सेकंड। देखिए आगे next question number 10, number of thoracic and abdominal ganglia in cockroach respectively.
थोरेसिक और एब्डोमिनल गैंग्लिया जो है वो कॉकरोच में, यानी वक्षीय और उदरीय खंडीय गुच्छक जो है वो कॉकरोच में कितने होते हैं। तो वक्ष भाग में या थोरेसिक पार्ट में जो खंडीय गुच्छक होते हैं वो थ्री पेयर होंगे, one pair prothorax, one pair mesothorax and one pair metathorax में। और सिक्स पेयर जो है वो इसमें कहाँ होंगे, सिक्स पेयर इसके एब्डोमिनल पार्ट में होंगे। क्लियर यहाँ तक? ऐसे करके टोटल जो है वो इनके अंदर कॉकरोच में जो पेयर होंगे, सेगमेंटल गैंग्लियन होंगे, वो किस टाइप से होंगे, ये इनके अंदर जो है वो one pair, second pair and third pair, ये तो कहाँ होते हैं, ये इसके थोरेसिक पार्ट में होंगे, प्रो मीजो और मेटाथोरेक्स में। और उसके बाद जो है वो यहाँ से ये इनमें जो है वो सिक्स सेगमेंट एब्डोमिनल पार्ट में होंगे जो इसके सेवेंथ एब्डोमिनल सेगमेंट तक होते हैं। क्लियर यहाँ तक? इस टाइप से सारे जो है वो वेंट्रल नर्व कॉर्ड के थ्रू कनेक्ट होते हैं। ये इसमें डबल वेंट्रल नर्व कॉर्ड होती है। क्लियर? तो क्या होना चाहिए, three and six abdominal segment जो है सेगमेंटल गैंग्लियन होंगे। क्लियर? थोरेक्स में थ्री और एब्डोमेन में सिक्स सेगमेंट होंगे। क्लियर? इसके बाद आप देखें नेक्स्ट, उसके बाद eleven, question number eleven, all of the following structures are lined by a single layer of cells except. इनमें से क्या बताना आपको, all of the following structures are lined by, following structures are lined by a single layer of cells except. Single layer of cells जो है यहाँ प्रेजेंट है, इट मींस कौन सा एपिथेलियम होना चाहिए, सिंपल एपिथेलियम। इट मींस किसकी बात कर रहा है ये, सिंपल एपिथेलियम की बात कर रहा है। तो सिंपल एपिथेलियम वाले जो है वो इनमें पूछ रहा है all of the following structures are lined by a single layer of cells, cells की सिंगल लेयर से या सिंपल एपिथेलियम से लाइंड है एक्सेप्ट, यानी कौन सी इसमें से ऐसा है जहां सिंपल एपिथेलियम नहीं है। Wall of blood vessels simple epithelium होगा, एल्वियोलाई लंग्स की होगी सिंपल एपिथेलियम होगा, डक्ट ऑफ सैलाइवरी ग्लैंड इसमें कंपाउंड एपिथेलियम होगा। इसमें कौन सा होगा, इसमें कंपाउंड एपिथेलियम होगा। और इसके बाद आप देखें इंटेस्टाइन, इंटेस्टाइन में भी कौन सा होता है, सिंपल कॉलमनर एपिथेलियम होगा। ठीक है, तो ये तीनों में सिंपल कॉलमनर एपिथेलियम है, जबकि सैलाइवरी डक्ट में कंपाउंड एपिथेलियम होगा। इट मींस ये इसका करेक्ट आंसर थर्ड हो जाएगा। क्लियर? इसके बाद देखें आप क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व उसमें दिया हुआ है which of the following tissue exerts the greatest control over the body's responsiveness to changing conditions। कौन सा उत्तक जो है वो इनमें ऐसा है जो शरीर में होने वाली, कौन सा ऊतक परिवर्तित अवस्थाओं के प्रति शरीर की अनुक्रियाशीलता के नियंत्रण के लिए उत्तरदायी होता है। तो इसके लिए कौन सा ऊतक होता है? कोई भी बाहर से जो है वो रिस्पॉन्स, कोई भी स्टिमुलस आ रहे हैं या कोई भी तरह की जो है वो चेंज्ड कंडीशन है, उस कंडीशन में रिस्पॉन्सिव जो है, रिस्पॉन्सिवनेस बॉडी का कौन सा टिश्यू जो है वो एग्जर्ट करेगा। कौन से टिश्यू के कारण होती है? नर्वस टिश्यू के कारण जो है वही रहेंगी। एनसीईआरटी में क्लियर दे रखा आपके कि नर्वस टिश्यू जो है वो क्या कर सकता है, इनमें बाहर के किसी भी तरह के चेंजेस के लिए जो है वो रिस्पॉन्सिवनेस जो शो करेगा वो कौन सा करेगा? Nervous tissue. Clear? तो फोर्थ आंसर इसके लिए करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसके बाद आप देखें क्वेश्चन नंबर थर्टीन, थर्टीन नंबर क्वेश्चन में which of the following statement are is incorrect with reference to neural tissue. Neural tissue के लिए इनमें से कौन सा स्टेटमेंट इनकरेक्ट है? तो आपको इनकरेक्ट स्टेटमेंट देखना है। तो न्यूरल टिश्यू तंत्रिका ऊतक के लिए इनकरेक्ट क्या है? फर्स्ट स्टेटमेंट है neurons the unit of neural system are excitable cells. ये करेक्ट है कि न्यूरॉन्स जो है वो कैसे होते हैं, इनकी उत्तेजनशील कोशिकाएं होती हैं। Second statement, neuroglial cells conduct impulses to different body parts. Neuroglial cells जो होती हैं वो कभी भी इंपल्स का कंडक्शन नहीं होती, नहीं करती। क्या होती है? नॉन एक्साइटेबल सेल्स होती हैं जिनका इंपल्स कंडक्शन में कोई रोल नहीं होता। ये क्या करती हैं? सपोर्ट करने का काम करेंगी नर्वस टिश्यू को या न्यूरॉन्स को सपोर्ट करना, ये काम जो है वो न्यूरोग्लियल सेल्स का होगा। तो ये सपोर्ट प्रोवाइड करने के लिए, ना कि इंपल्स कंडक्शन के लिए। तो इंपल्स कंडक्शन ये नहीं कर पाएगी, तो incorrect statement. Second, third statement में आप देखें neuroglia make up more than one half the volume of neural tissue in our body. Neuroglia जो है वो बॉडी में न्यूरल टिश्यू का कितना पार्ट बनाती है? हाफ, वन हाफ से ज्यादा पार्ट जो है वो न्यूरोग्लिया बना रही है। तो ये भी करेक्ट है। न्यूरोग्लिया की संख्या जो है वो न्यूरॉन्स से हमेशा ज्यादा होती है। नेक्स्ट है neuroglia cells protect and support neurons, ये भी करेक्ट है। इनकरेक्ट स्टेटमेंट पूछा है तो क्या बताओगे? न्यूरोग्लियल सेल्स का इंपल्स कंडक्शन करना ये नहीं होता, इसलिए इनकरेक्ट स्टेटमेंट हो गया। तो आंसर क्या आ जाएगा? सेकंड आंसर इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्लियर? देखें next question number 14, ligament connect. तो लिगामेंट जो है वो किस किस को कनेक्ट करेंगे? लिगामेंट ध्यान है भैया आपको एक रेगुलर डेंस कनेक्टिव टिश्यू का एग्जांपल है। Ligament and tendons both are regular dense connective tissue. Ligament bone to bone को कनेक्ट करते हैं, टेंडोन्स बोन टू मसल्स को कनेक्ट करते हैं। क्लियर यहां तक? क्या पूछा है क्वेश्चन में दे रखा है लिगामेंट कनेक्ट, किस किस को कनेक्ट करेंगे? ह्यूमरस टू बाइसेप्स, बाइसेप्स क्या है? ये मसल्स है।
कनेक्ट नहीं करेंगे, क्या होगा इनके बीच में टेंडोन्स हो सकते हैं, लिगामेंट नहीं होंगे। टीबिया टू फीमर, ये करेक्ट है कि टीबिया और फीमर ये दोनों ही क्या है, दोनों बोन्स होती हैं। तो बोन टू बोन जोड़ने के लिए जो है वो क्या होते हैं, लिगामेंट होंगे। बाइसेप्स टू ट्राइसेप्स ये भी दोनों मसल्स हैं, फीमर टू ट्राइसेप्स ये बोन टू मसल्स है, ये भी नहीं होगा। तो करेक्ट आंसर जो है वो क्या जाएगा इसका, टीबिया टू फीमर। बोन को बोन से जोड़ने के लिए जो है वो लिगामेंट होते हैं। क्लियर? देखें question number 15, question number 15, the read, read the following statements. इनमें इन कथनों को पढ़िए। Ground substance is hard and non pliable, इनका भरण उत्तक, भरण पदार्थ जो है वो कैसा होता हो, कठोर होता है और अनन्य या जो है वो लचीलापन नहीं होता। Clear? Second, rich in fibre, rich in collagen fibre and calcium salt. Collagen तंतु और कैल्शियम लवण जो है कि उसकी अधिकता होती है, अधिक मात्रा में होते हैं। Main tissue that provide structural frame to the body, जो शरीर को जो है वो प्रदान करने वाला जो है वो मुख्य उत्तक जो है वो क्या रहेगा इनमें, ये उत्तक है। It means किसकी बात कर रहा है ये, ये सारे जो स्टेटमेंट है वो किससे रिलेट है, ये बोन से रिलेट है। Identify the tissue on the basis of given characteristic and choose the correct option from the given diagram. इनमें समझ में आ रहे हैं यहाँ तक? ये क्या है, तीनों स्टेटमेंट जो है वो बोन से रिलेट है। Hard and non pliable matrix, collagen fibre और कैल्शियम साल्ट की प्रेजेंस, और स्ट्रक्चरल फ्रेम बनाने वाला जो टिश्यू है वो बोन होता है। अब इनमें से आपको देखना है कि बोन जो है एनसीईआरटी के चारों डायग्राम है, बोन कौन से डायग्राम को रिप्रेजेंट कर रही है, ये इनके अंदर जो है ये डायग्राम, सेकंड जो डायग्राम है वो एक बोन को रिप्रेजेंट कर रहा है। तो करेक्ट आंसर इसका क्या रहेगा, सेकंड आंसर इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब आप देखें question number 16, the cuboidal epithelial cells of cuboidal epithelial cells of has microvilli which increase absorptive surface area. कौन सी क्यूबोइडल एपिथेलियल सेल्स है? तो एक तो इसमें ध्यान रखें कि सेल्स किस टाइप की है, क्यूबोइडल एपिथेलियल सेल्स है, क्यूब लाइक सेल्स है जिनमें इस टाइप की क्यूब लाइक सेल्स होंगी, और इन क्यूब लाइक सेल्स पे क्या प्रेजेंट है, क्यूब लाइक सेल्स है, और आगे इस पे दे रखा है cells has microvilli which increase absorptive surface area, इनके ऊपर क्या प्रेजेंट होती है, इस टाइप से जो है वो इसमें माइक्रोविलाई इनकी फ्री सरफेस पे प्रेजेंट है, जो क्या करती है इनमें एब्जॉर्प्टिव सरफेस एरिया को इंक्रीज करती है। तो इसमें कहाँ प्रेजेंट होती है, has microvilli which increase absorptive surface area, किसमें होती है ये, Small intestine, fallopian tube, proximal convoluted tubule, bronchioles. क्या आंसर होगा? प्रोक्सिमल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल में नेफ्रॉन की पीसीटी में ये प्रेजेंट होती है। समझ में आ गई? क्योंकि स्मॉल इंटेस्टाइन में क्या होती है, इसमें ब्रश बॉर्डर तो होती है, ये माइक्रोविलाई प्रेजेंट होती है, लेकिन इसमें कौन सी होती है? कॉलमनर एपिथेलियम होती है। इसमें कॉलमनर एपिथेलियम होती है। फेलोपियन ट्यूब में सिलिएटेड एपिथेलियम होती है, इसमें सिलिएटेड है। और ब्रश बॉर्डर्ड या माइक्रोविलाई वाली जो है वो किसमें होती है? पीसीटी में होती है, जो कैसी है? सेल भी क्यूबॉइडल सेल होती है। उसके बाद ब्रोंकियोल, ब्रोंकियोल भी कैसी है? सिलिएटेड होती है। तो ये करेक्ट आंसर जो है वो इसमें क्या आ जाएगा? थर्ड आंसर इसका करेक्ट हो जाएगा। क्लियर? अब इसमें आप देखें क्वेश्चन नंबर 17, क्वेश्चन नंबर 17 इसमें दे रखा है which of the following cell junction perform cementing to keep neighbouring cells together in animal tissue. जंतु उत्तक में जो है वो पड़ोसी कोशिकाओं को या पास-पास स्थित कोशिकाओं को आपस में एक दूसरे के साथ जोड़ने का काम या एक दूसरे को सीमेंटिंग प्रोवाइड करने का काम इनमें से कौन सा उत्तक कर रहा है, या कौन सा जंक्शन या कौन सी संधि कर रही है। तो कौन सी संधि होती है इसके लिए? Tight junction, plasmodesmata, adhering junction and gap junction. Correct answer हो जाएगा एधरिंग जंक्शन जो होता है, असंजी संधि है, वो पड़ोसी कोशिकाओं को आपस में जोड़ने का काम करती है। क्लियर? तो करेक्ट आंसर इसका थर्ड हो जाएगा। उसके बाद आप देखें question number 18, the type of epithelium found in walls of blood vessels and air sacs of lungs and are involved in a function like diffusion is. क्या दिया हुआ है? क्वेश्चन ढंग से समझ लें। क्वेश्चन में दे रखा है the type of epithelium found in walls of blood vessels. Blood vessels में जो एंडोथीलियम बनती है और एक air sac of lungs, lungs की एल्वियोलाई के अंदर जो सेल्स होती हैं, and are involved in function like diffusion, diffusion जैसे फंक्शंस के लिए रिस्पॉन्सिबल होती है, विसरण जैसे कार्यों में शामिल होती है, ऐसी एपिथेलियम इनमें से कौन सी है? तो कौन सी एपिथेलियम होती है? स्क्वेमस एपिथेलियम जो है वो उसके लिए रिस्पॉन्सिबल होती है, क्योंकि स्क्वेमस एपिथेलियम की जो फ्लैट और रेक्टेंगुलर सेल्स हैं वो क्या कर सकती हैं? O two C O two के एक्सचेंज में पार्टिसिपेट करती है, और इसके साथ साथ ये ब्लड वेसल्स जो होती हैं उनके अंदर भी एंडोथेलियम फॉर्म करती हैं। तो ये लंग्स की एल्वियोलाई में और ब्लड वेसल्स की इनर वॉल में जो है वो स्क्वेमस एपिथेलियम होती है। तो ब्लड वेसल्स में आपने पढ़ा होगा आर्टरी हो, वेन हो या कैपिलरीज हो, सब में इनर वॉल जो है वो किससे बनी होती है? एंडोथेलियम होती है, जो एक स्क्वेमस एपिथेलियम है। क्लियर? और ये इनके अंदर जो है वो स्क्वेमस एपिथेलियम इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा फर्स्ट। क्लियर? इसके बाद आप देखें question number 19, following is the diagram of an epithelium, choose the correct option with reference to the location where this type of epithelium is found.
क्या दे रखा है? Following is the diagram of an epithelium. ये एक एपिथेलियम का डायग्राम है। Choose the correct option with reference to the location where this type of epithelium is found. उस लोकेशन को आपको पहचानना है जिसमें ये एपिथेलियम पाई जाती है। सबसे बड़ी बात इसमें क्या ध्यान रखना है, सबसे पहले देखो कि एपिथेलियम कौन सी है। कौन सी है? सिलिएटेड कॉलमनर एपिथेलियम है। सीलिया प्रेजेंट है, कॉलमनर सेल्स है, तो सिलिएटेड कॉलमनर एपिथेलियम हो गई। अब आपको देखना है कि सिलिएटेड कॉलमनर एपिथेलियम कहाँ प्रेजेंट होती है। बात समझ में आ गई भी? कौन सी एपिथेलियम है? Ciliated columnar epithelium. और सिलिएटेड कॉलमनर एपिथेलियम कहाँ प्रेजेंट होती है? ये फेलोपियन ट्यूब में प्रेजेंट होती है। तो करेक्ट आंसर इसका सेकंड हो जाएगा। क्लियर? तो सबसे पहले टास्क जो अपने पास क्या है, डायग्राम में जो दे रखा है, पहले उस टिश्यू को आपको आइडेंटिफाई करना है कि वो टिश्यू कौन सा है। एक ही क्वेश्चन के साथ आपके दो क्वेश्चन तैयार हो रहे हैं। समझ में आ गई? पहली बात टिश्यू कौन सा है, टिश्यू कौन सा है? Ciliated columnar epithelium. और उसके बाद कहाँ प्रेजेंट है? फेलोपियन ट्यूब में। तो ये एग्जाम्पल इसका फेलोपियन ट्यूब है। करेक्ट आंसर सेकंड हो जाएगा। अब आप देखें question number 20, find out the incorrect one related to, find out the incorrect one related to compound epithelium. Incorrect पूछा है तो आपको उस इनकरेक्ट ऑप्शन को देखना है जहां कंपाउंड एपिथेलियम नहीं होती। तो कंपाउंड एपिथेलियम इनमें से dry surface of skin, skin की ड्राई सरफेस में कंपाउंड एपिथेलियम होता है, फेरिंग्स में कंपाउंड एपिथेलियम होती है, पैनक्रिएटिक डक्ट में कंपाउंड एपिथेलियम है, प्रोक्सिमल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल में या पीसीटी में कंपाउंड एपिथेलियम नहीं होती। इसमें कौन सी होती है? सिंपल क्यूबॉइडल एपिथेलियम होती है। इसमें सिंपल क्यूबॉइडल एपिथेलियम होगी, इसलिए इसका करेक्ट आंसर जो है वो क्या है? फोर्थ हो जाएगा। समझ में आ गया ना, क्योंकि इसमें क्या पूछा है? Incorrect one related to compound epithelium. तो कंपाउंड एपिथेलियम के लिए इनकरेक्ट जो है वो कौन सी हो जाएगी? पीसीटी जो है नेफ्रॉन की, वो इसके लिए इनकरेक्ट हो जाएगी। क्लियर? आगे देखें क्वेश्चन नंबर 21। क्वेश्चन नंबर 21, इसमें 21 में दे रखा है which of the following are function of bones. ये बोन्स के फंक्शन दे रखे हैं। पहला function, it support and protect softer tissues and organs, correct है। बॉडी के सॉफ्टर टिश्यू जो कोमल अंग है उनको क्या करती है ये? प्रोटेक्ट कर रही है और सपोर्ट करती है, उनको सहारा देना और उसके साथ साथ उनकी सुरक्षा करना। उसके बाद है the interact with skeletal muscles to bring about the movement. Skeletal muscles को कंकाली पेशियों के साथ जुड़कर जो है वो ये क्या करती है, गति करने में सहायता करवाती है। और उसके बाद it is the site of production of blood cells. तो जो बोन्स की बोन मेरो होती है वो क्या कर सकती हैं, ब्लड सेल्स की फॉर्मेशन भी करती हैं, ब्लड सेल्स का प्रोडक्शन कर रही हैं।
उसके बाद it serve as weight bearing function. Weight bearing function शरीर का भार वहन करने का काम भी इसके द्वारा किया जाता है। It means सारे स्टेटमेंट जो है वो बोन के लिए करेक्ट स्टेटमेंट है। इसके अकॉर्डिंग जो आंसर है इसका क्या होना चाहिए, following are function of bones. तो करेक्ट आंसर इसका थर्ड हो जाएगा, A B C and D, चारों ही बोन्स के करेक्ट फंक्शन है। क्लियर। उसके बाद देखें 22, the type of tissue which is widely distributed throughout the body and serve as throughout the body and serve as a support framework for epithelium is. उपकला के लिए सपोर्ट फ्रेमवर्क बनाने वाला जो है वो कौन सा कनेक्टिव टिश्यू है वो प्रेजेंट होता है। एरियोलर कनेक्टिव टिश्यू जो है वो इसके लिए एक सपोर्टिव टिश्यू होता है जो उपकला उत्तक के नीचे जो है वो प्रेजेंट होगा। तो ये उसके नीचे रहते हुए उसका स्ट्रक्चरल है, उसके नीचे रहते हुए जो है वो सपोर्ट देता है और उसके साथ साथ फ्रेम जो है वो तैयार करता है, फ्रेमवर्क की तरह काम करेगा। तो संपूर्ण शरीर में विस्तृत रूप से फैला होता है और उपकला के लिए आधारीय ढांचे का काम करता है। क्लियर यहाँ तक? तो कौन सा रहेगा, एरियोलर कनेक्टिव टिश्यू या वायवीय है संयोजी ऊतक जो है वो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्लियर। इसके बाद आप देखें क्वेश्चन नंबर 23, इसमें दे रखा है given below is a diagrammatic representation of a glandular tissue, find out the correct option with reference to given diagram. Given below is a diagrammatic representation, ये एक चित्रात्मक प्रदर्शन किया गया है ग्रंथिल ऊतक का। Find out the correct option with reference to given diagram. इसके लिए करेक्ट ऑप्शन आपको छांटना है। तो सबसे पहली चीज तो क्या होती है, डायग्राम को देखते ही आपको ये ध्यान रखना है कि डायग्राम किस टाइप का है या किस चीज का डायग्राम है। किस चीज का डायग्राम है ये अपने आप में एक जो है वो कौन सी है, यूनिसेलुलर ग्लैंड है। और ये यूनिसेलुलर ग्लैंड है वो कौन सी है, गोबलेट सेल्स है। यूनिसेलुलर ग्लैंड है। यूनिसेलुलर ग्लैंड में एग्जाम्पल जो है वो कौन सी होती है, या तो गोबलेट सेल या फिर एलिमेंट्री कैनाल की पिनिच सेल। ये दोनों जो है वो यूनिसेलुलर ग्लैंड होती हैं। तो इनमें से क्या रहेगा, सलाइवरी ग्लैंड मल्टीसेलुलर होती है, गोबलेट सेल यूनिसेलुलर है, pancreas multicellular, mammary gland multicellular. ये सारी मल्टीसेलुलर ग्लैंड में है। यूनिसेलुलर ग्लैंड इनमें से कौन सी रहेगी, सेकंड है वो गोबलेट सेल, वो उसकी यूनिसेलुलर ग्लैंड है। क्लियर यहाँ तक? तो इसमें करेक्ट आंसर जो है वो क्या रहेगा, सेकंड जो है वो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसके बाद देखें question number 24, the major function of fibroblast cells in connective tissue. Connective tissue में फाइब्रोब्लास्ट सेल का या तंतु कोरक कोशिकाओं का मुख्य कार्य है store excess of nutrients in form of fat. गलत है, ये किसका काम होगा, एडिपोज कनेक्टिव टिश्यू के जो है वो कौन सी एडिपोसाइट सेल्स होती है, वसा कोशिकाएं करती हैं।
जो एक्सेस न्यूट्रिएंट्स को, अतिरिक्त पोषक पदार्थों को वसा में कन्वर्ट करती है। और produce and secrete fibres and structural fibres of structural protein called collagen और इलास्टिन। तो कोलेजन और इलास्टिन तंतुओं का निर्माण करना ये फाइब्रोब्लास्ट का करेक्ट फंक्शन है। तो करेक्ट आंसर क्या जाएगा इसका? सेकंड हो जाएगा। डिस्ट्रॉय द सेल डेब्रिस, ये किसका काम होता है? ये इनके अंदर मैक्रोफेज सेल का काम होगा। Form a lining of salivary duct, ये भी एपिथेलियल सेल्स होगी, ये भी नहीं होगा। तो करेक्ट आंसर जो है वो क्या हो जाएगा? ये इसमें सेकंड जो है उसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। Clear? Question number 25, find the incorrect the incorrect one related to given type of muscles. दी गई मसल्स के लिए आपको क्या छांटना है? इनकरेक्ट जो है वो स्टेटमेंट देखना है। गिवन टाइप ऑफ मसल्स, अब किस टाइप की मसल्स है? सबसे पहले तो आप ये देखें हार्ट की कार्डियक मसल्स है। ये मसल्स किसकी प्रेजेंट है? कार्डियक मसल्स को रिप्रेजेंट कर रहा है। तो जो कहाँ प्रेजेंट होती है? हार्ट में प्रेजेंट होती है। पहला स्टेटमेंट है cylindrical and striated fibre, cylindrical भी है, स्ट्रेटेड फाइबर भी है, तो करेक्ट स्टेटमेंट है। Second, branched and intercalated disc, branched भी होता है और जगह जगह इनमें क्या प्रेजेंट होती है? इंटरकलेटेड डिस्क भी होती है, करेक्ट स्टेटमेंट है। Found in alimentary canal and heart, alimentary canal में ये प्रेजेंट नहीं होती, हार्ट में होती है लेकिन एलिमेंट्री कैनाल में प्रेजेंट नहीं होती, इसलिए कैसा हो गया? इनकरेक्ट स्टेटमेंट। उसके बाद दे रखा है इनवॉलंटरी नेचर, ये भी करेक्ट है। नेचर में या फंक्शन वाइज अगर देखें तो कैसी होती है? इनवॉलंटरी होती है। तो इसमें इनकरेक्ट आपको देखना था, तो इनकरेक्ट के अकॉर्डिंग क्या जाएगा? थर्ड जो है वो इसके लिए इनकरेक्ट हो जाएगा। किस कारण इनकरेक्ट है? एलिमेंट्री कैनाल में नहीं होती। क्लियर? हार्ट में होती है लेकिन एलिमेंट्री कैनाल में ये नहीं होती, तो आंसर क्या हो जाएगा? थर्ड हो जाएगा। इसके बाद आप देखें 26, given below is a diagrammatic representation of a connective tissue. ये कनेक्टिव टिश्यू का संयोजी ऊतक का एक डायग्राम दे रखा है जिसमें choose the correct option with reference to given example of given tissue. ये इनके अंदर जो है वो जो डायग्राम दे रखा है वो किस टाइप का टिश्यू है? ये इनके अंदर एक डेंस कनेक्टिव टिश्यू है, और डेंस कनेक्टिव टिश्यू में दो टाइप के टिश्यू है, एक रेगुलर डेंस होता है, एक इरेगुलर डेंस होता है। ये किस टाइप का है? इरेगुलर डेंस कनेक्टिव टिश्यू है, जहां फाइबर्स और सेल्स जो होती हैं वो इरेगुलर अरेंजमेंट में होती है, स्पेसिफिक ओरिएंटेशन में नहीं है। तो स्पेसिफिक ओरिएंटेशन में नहीं है, it means कौन सा हो गया? Irregular dense connective tissue. कैसा हो गया ये? इरेगुलर डेंस कनेक्टिव टिश्यू है।
तो इरेगुलर डेंस कनेक्टिव टिश्यू है, इसके अकॉर्डिंग जो है वो आपको बताना है। Choose the correct option with reference to example of given tissue. Tendon कैसा होता है? Regular dense ligament, regular dense connective tissue. Dermis जो है, डर्मिस ऑफ स्किन, ये इरेगुलर डेंस कनेक्टिव टिश्यू है। तो करेक्ट आंसर जो है वो क्या आना चाहिए इसमें? इसका करेक्ट पूछा ना, करेक्ट ऑप्शन देखना है, तो करेक्ट ऑप्शन के अकॉर्डिंग क्या आ जाएगा आंसर? डर्मिस ऑफ स्किन आ जाएगा। थर्ड आंसर इसका करेक्ट हो जाएगा। क्लियर? तो ये इसमें थर्ड आंसर हो गया इसका। तो इसमें एक चीज आप ध्यान रखें भी, इस पेपर में स्पेशल जो है वो ये है कि जितने भी क्वेश्चन इसमें से बनाए गए हैं उन सारे क्वेश्चन को अगर आप एक एक स्टेटमेंट वाइज अगर ढंग से आप देख लें, एक एक डायग्राम वाइज अगर आप इसको ढंग से देख लें, तो आपको अलग से इस चैप्टर में कोई नई तैयारी करने की जरूरत ही नहीं है। टोटल एंड जो है वो एनटीए बेस्ड भी अगर कोई भी NEET बेस्ड क्वेश्चन आता है कहीं भी, तो इससे बाहर कहीं कुछ नहीं जाना। क्लियर? क्योंकि सारा मसाला इस चैप्टर का इसमें आ चुका है। क्लियर? तो ये इनमें थर्ड आंसर जो है वो इसके लिए करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसके बाद आप देखें question number 27, mast cells, macrophage, oligodendrocytes, microglia, fibroblast and astrocytes. How many of the above cells are present in areolar connective tissue? वायवीय संयोजी ऊतक में इनमें से कौन-कौन सी सेल्स पाई जाती है, कितनी टाइप की सेल्स जो है वो एरियोलर कनेक्टिव टिश्यू में या वायवीय संयोजी ऊतक में पाई जाती हैं। मास्ट सेल्स ये पाई जाती है, मैक्रोफेज ये पाई जाती है एरियोलर में, ओलिगोडेंड्रोसाइट है वो किसकी है, न्यूरल टिश्यू की सेल है, माइक्रोग्लिया ये न्यूरल टिश्यू की सेल है, फाइब्रोब्लास्ट ये पाई जाती है, एस्ट्रोसाइट ये भी न्यूरोग्लियल सेल है। तो माइक्रोग्लिया, ओलिगोडेंड्रोसाइट और microglia, ए, माइक्रोग्लिया, ओलिगोडेंड्रोसाइट एंड एस्ट्रोसाइट्स ये किस टाइप की है, ये न्यूरोग्लियल सेल है। मास्ट सेल, मैक्रोफेज और फाइब्रोब्लास्ट ये तीनों एरियोलर कनेक्टिव टिश्यू की सेल है। तो इनमें क्या आ जाएगा, थ्री सेल्स जो है वो उसके अंदर प्रेजेंट होंगी। तो करेक्ट आंसर जो है वो क्या आ जाएगा इसका, सेकंड आंसर इसका करेक्ट हो जाएगा। आगे देखें 28, blood is a tissue which has Y without fibres, find the option which correctly fills up the blanks X and Y. क्या दे रखा है, रुधिर एक ऊतक है जिसमें वाई बिना तंतुओं के होता है, एक्स और वाई को सही भरने वाले विकल्प को खोजें। उसमें find the option which correctly fills up the blanks X and Y. X क्या है यहाँ, कनेक्टिव टिश्यू, और उसके बाद क्या दे रखा है, which has Y without fibres. क्या होता है इनमें, विदाउट फाइबर्स के इसका मैट्रिक्स होता है, ग्राउंड सब्सटेंस जो होता है इसका वो विदाउट फाइबर्स होगा। तो वाई की जगह ग्राउंड सब्सटेंस और एक्स की जगह क्या होगा, कनेक्टिव टिश्यू। तो थर्ड आंसर इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसके बाद आप देखें क्वेश्चन नंबर 29, 29 में to which one of the following category does adipose tissue belong. इनमें से कौन सी कैटेगरी में जो है वो एडिपोज टिश्यू को शामिल करेंगे? तो एडिपोज टिश्यू जो है वो एक टाइप है लूज कनेक्टिव टिश्यू का, तो इनमें से क्या करेक्ट आंसर हो जाएगा? कनेक्टिव टिश्यू जो है वो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्लियर? इसके बाद आप देखें question number thirty, question number thirty, which one of the following is not a connective tissue. इनमें से कौन सा कनेक्टिव टिश्यू या संयोजी ऊतक नहीं है? तो इसमें बोन कनेक्टिव टिश्यू है, कार्टिलेज ये भी एक कनेक्टिव टिश्यू है, दोनों स्पेशलाइज्ड कनेक्टिव टिश्यू के टाइप है। ब्लड फ्लूइड कनेक्टिव टिश्यू है, मसल्स जो है वो मस्कुलर टिश्यू है, ये एक कनेक्टिव टिश्यू नहीं है। तो करेक्ट आंसर जो है वो क्या आ जाएगा इसमें? फोर्थ आ जाएगा। ये पूछा है is not a connective tissue, तो मसल्स कनेक्टिव टिश्यू में नहीं होके क्या होती है? मस्कुलर टिश्यू का पार्ट है। क्लियर? तो करेक्ट आंसर इसका फोर्थ होगा। नेक्स्ट आप देखें थर्टी वन, थर्टी वन में दिया हुआ है choose the correctly matched pair. इसमें से करेक्टली मैच्ड पेयर जो है वो कौन सा है? First tendons specialised connective tissue incorrect है। टेंडन क्या होता है? ये डेंस रेगुलर कनेक्टिव टिश्यू है। एडिपोज टिश्यू डेंस कनेक्टिव टिश्यू ये भी इनकरेक्ट है। एडिपोज किसका टाइप है? लूज कनेक्टिव टिश्यू का टाइप है। उसके बाद है एरियोलर टिश्यू, ये होगा लूज कनेक्टिव टिश्यू, ये करेक्ट है। एरियोलर और एडिपोज ये दोनों ही लूज कनेक्टिव टिश्यू के टाइप है, तो ये इनमें एरियोलर का सही हो गया, लूज कनेक्टिव टिश्यू है। कार्टिलेज डेंस कनेक्टिव टिश्यू ये भी इनकरेक्ट है, कैसा होगा? स्पेशलाइज्ड कनेक्टिव टिश्यू होता है। तो ये इनके अंदर जो है वो करेक्ट आंसर इसके अकॉर्डिंग क्या जाएगा? करेक्टली मैच्ड पेयर है वो उसमें थर्ड है। उसके बाद आगे देखें थर्टी टू, थर्टी टू में दे रखा है the epithelium found in the inner surface of bronchioles which move particles in a specific direction over epithelium is. क्या दे रखा है? Epithelium found in the inner surface of bronchioles, bronchioles की इनर सरफेस पे present which move particles in a specific direction over epithelium is. अगर इनके अंदर जो है वो पार्टिकल्स को एक स्पेसिफिक डायरेक्शन में मूव करवा रहा है एपिथेलियम पे, it means कौन सा एपिथेलियम पॉसिबल है? सीलिएटेड एपिथेलियम जो है वही करवा पाएंगे, क्योंकि सीलिया का काम होता है कि हमेशा एक सिंगल डायरेक्शन में या एक स्पेसिफिक डायरेक्शन में पार्टिकल्स को मूव करवाना। तो करेक्ट आंसर जो है वो क्या जाएगा इसका? सीलिएटेड एपिथेलियम हो जाएगा। क्लियर? इसके बाद आप देखें question number thirty three, myelin sheath is produced by. Myelin sheath किससे प्रोड्यूस होती है?
Astrocyte and Schwann cells incorrect. उसके बाद oligodendrocytes and osteoblast cells, osteoblast cells है वो होती किसके लिए? बोन्स के लिए होती है, ये भी गलत है। एस्ट्रोसाइट्स एंड माइक्रोग्लियल सेल्स दोनों न्यूरोग्लियल सेल्स है, लेकिन माइलिन शीथ दोनों ही नहीं बनाती। ये फैगोसाइटिक सेल है और एस्ट्रोसाइट जो है वो ब्लड ब्रेन बैरियर बनाती है। उसके बाद है Schwann cells and oligodendrocyte cells, ये इसके लिए करेक्ट होगा। स्वान सेल्स और सेंट्रल नर्वस सिस्टम में या सीएनएस के अंदर जो माइलिन शीथ बनती है वो कौन बनाता है? ओलिगोडेंड्रोसाइट बनाती है। तो करेक्ट आंसर जो है वो क्या रहेगा इसका? फोर्थ इसके लिए करेक्ट आंसर हो जाएगा। स्वान सेल और ओलिगोडेंड्रोसाइट सेल है वो न्यूरॉन्स के एक्सोन पर माइलिन शीथ बनाती है। क्लियर? Correct answer fourth. इसके बाद आप देखें question 34, the inability to absorb digested food, digested nutrients may be due to damage of which type of epithelium. क्या दे रखा है? The inability to absorb digested nutrients, digested nutrient को एब्जॉर्ब कर सकने की असमर्थता due to damage of which type of epithelium, कौन से कला ऊतक के क्षतिग्रस्त होने से होता है? तो किसके कारण से हो सकता है? जहां इसका काम जो है वो कौन सा रहेगा अभी? डाइजेस्टेड न्यूट्रिएंट्स है उसको एब्जॉर्ब कौन सी करती है? Brush bordered columnar epithelium. Brush bordered simple columnar epithelium होती है, उसके ऊपर माइक्रोविलाई प्रेजेंट होती है कॉलमनर एपिथेलियम पे, वो फूड को एब्जॉर्ब करती हैं। अगर ये इनके अंदर जो है वो एब्जॉर्ब करने में कैपेबल नहीं है, it means कौन सी जो है वो इसमें टिश्यू डैमेज हुआ, उसका सिंपल कॉलमनर एपिथेलियम जो है वो उसका डैमेज हुआ है। आंसर जो है वो करेक्ट किया जाएगा, सेकंड आंसर करेक्ट हो जाएगा। सरल स्तंभाकार उपकला में के डैमेज होने पर फूड एब्जॉर्प्शन नहीं हो पाएगा। क्लियर? उसके बाद आप देखें question number 35, long cylindrical long slender cells with basal nuclei are found in. Long slender cell basal nuclei के साथ जो लॉन्ग सिलेंडर सेल है वो इनमें इस टाइप की जो सेल होती है लॉन्ग सिलेंडर सेल्स और बेसल न्यूक्लियाई हो तो किस तरह के एपिथेलियम में होती है? कॉलमनर एपिथेलियम में जो है वो ये प्रेजेंट होंगी। करेक्ट आंसर जो है वो क्या जाएगा इसका? थर्ड आंसर हो जाएगा। इसके बाद आप देखें question number 36, choose the odd one with reference to secretion of endocrine gland. Endocrine gland के सिक्रीशन के संबंध में आपको क्या करना है? ओड वन जो है वो सबसे विषम को पहचानना है कि जो एंडोक्राइन ग्लैंड का सिक्रीशन नहीं हो ये इनमें से कौन सा होगा। इंसुलिन जो है वो क्या है? पेनक्रियाज का सिक्रीशन है, पेनक्रियाज की बीटा सेल का सिक्रीशन। ग्लूकेगोन पेनक्रियाज की अल्फा सेल का सिक्रीशन, दोनों एंडोक्राइन है। एड्रेनालिन एड्रिनल ग्लैंड का सिक्रीशन, ये भी एंडोक्राइन है। पेप्सिन जो है वो गैस्ट्रिक एंजाइम होता है, और ये गैस्ट्रिक एंजाइम जो है वो गैस्ट्रिक ग्लैंड से सिक्रीट होता है, जो कैसी होती है, डक्टेड ग्लैंड होती है। तो ये एक्सोक्राइन का सिक्रीशन है, बाकी सारे एंडोक्राइन का सिक्रीशन है। क्लियर? तो करेक्ट आंसर इसके अकॉर्डिंग जो है वो क्या जाएगा, फोर्थ इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्लियर? उसके बाद आप देखें question 37, question number 37, select the incorrect statement with reference to connective tissue. Connective tissue के संबंध में, संयोजी ऊतक के संबंध में आपको क्या देखना है, इनकरेक्ट स्टेटमेंट या गलत कथन को पहचानना है। क्लियर? पहला दे रखा है connective tissue is a are widely distributed avascular tissue in the body of complex animals. Avascular आते ही कैसा हो गया, इनकरेक्ट स्टेटमेंट हो गया। कैसा होता है कनेक्टिव टिश्यू? कनेक्टिव टिश्यू जो है वो वस्कुलर टिश्यू होता है। एपिथेलियल है वो एवस्कुलर टिश्यू होता है, नॉन वस्कुलर टिश्यू होता है। कनेक्टिव टिश्यू जो होता है वो कैसा होगा, वस्कुलर टिश्यू होता है, संवहनी ऊतक होता है। तो ये पहला ही इनकरेक्ट हो गया। They are responsible for linking and supporting of body organs, सही है, बॉडी ऑर्गन्स को आपस में जोड़ने का, सपोर्ट करने का काम करता है। Protein fibres provide strength, elasticity and flexibility to tissue, ये भी करेक्ट है। स्ट्रेंथ के लिए कोलेजन फाइबर होंगे, इलास्टिसिटी के लिए, फ्लेक्सिबिलिटी के लिए इलास्टिन फाइबर होंगे। Clear? Modified polysaccharide accumulate between cells and fibres, ये भी करेक्ट है। तो इनकरेक्ट स्टेटमेंट जो है वो क्या आ जाएगा इसका, फर्स्ट हो गया। किस कारण से इनकरेक्ट है, एवस्कुलर टिश्यू होने के कारण। क्लियर? आगे देखें next question number 38, all of the following are properties of cardiac muscle fibres except. इनमें से कार्डियक मसल फाइबर की प्रॉपर्टी जो है वो इनमें से कौन सी नहीं है? कार्डियक मसल फाइबर कौन सा होगा? कार्डियक मसल फाइबर का मतलब जो हृदय पेशी तंतु है उसकी जो है वो इनमें से कौन सी प्रॉपर्टी नहीं होगी। तो कार्डियक मसल्स फाइबर एक्सेप्ट कौन से में जो है वो कौन सी प्रॉपर्टी इसकी नहीं है? तो प्रेजेंट ओनली इन हार्ट सही है। Fibres are branched and spindle shape, spindle shape आ गया, इसका मतलब ये उसकी प्रॉपर्टी नहीं है। कैसा होता है? सिलेंड्रिकल फाइबर होते हैं ऐसे, ये इस टाइप के जो है वो सिलेंड्रिकल फाइबर होंगे कार्डियक मसल्स में, समझ में आ गई? तो सिलेंड्रिकल एंड ब्रांच्ड फाइबर होंगे जो कैसे होते हैं, स्ट्रेटेड फाइबर होंगे ऐसे। क्लियर? तो ये इनके अंदर सेकंड जो है वो इसके लिए क्या हो जाएगा, इनकरेक्ट है। Communication junctions at some fusion points, fusion points पे संचार संधियां पाई जाती है संलयन स्थलों पे। Fibres contract as a unit, एक यूनिट के रूप में भी जो है वो कॉन्ट्रैक्ट होता है, तो ये भी सही है। कौन सा इसके लिए जो है वो नहीं होगा, fibres are branched and spindle shaped, spindle shape जो है वो नहीं होते, इसलिए ये सेकंड ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। Fluid connective tissue does not contain, fluid connective tissue में इनमें से कौन सा नहीं होता है? प्लाज्मा प्रेजेंट होगा, उसके बाद व्हाइट ब्लड सेल्स भी प्रेजेंट होंगी, प्लेटलेट्स भी प्रेजेंट होंगी, कोलेजन फाइबर जो है वो इसमें नहीं होते। तो ब्लड और लिम्फ जो होता है फ्लूइड कनेक्टिव टिश्यू, उसमें कोलेजन फाइबर जो है वो नहीं होंगे। फोर्थ आंसर इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखें क्वेश्चन नंबर 40। क्वेश्चन नंबर 40 में इसमें दिया हुआ है match the column first with column second and select the correct match. इसमें से कॉलम फर्स्ट सेकंड को मैच करते हुए करेक्ट आंसर जो है, करेक्ट ऑप्शन को देखना आपको, जिसमें क्या दे रखा है कंपाउंड एपिथेलियम। कंपाउंड एपिथेलियम इनमें से कहां प्रेजेंट होगा? स्किन में कंपाउंड एपिथेलियम होगा। ऑस्टियोसाइट्स बोन्स की सेल होती है, और उसके बाद सिलिएटेड एपिथेलियम फेलोपियन ट्यूब में होती है। फाइब्रोब्लास्ट ये कनेक्टिव टिश्यू है। क्लियर, कनेक्टिव टिश्यू की सेल होगी फाइब्रोब्लास्ट। तो मैचिंग अगर करवाएंगे तो क्या रहेगा, फर्स्ट में second third, second third fourth और फर्स्ट, सेकंड थर्ड फोर्थ और फर्स्ट, थर्ड ऑप्शन इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। क्लियर। इसके बाद आप देखें नेक्स्ट 41, 41 है, इसमें दिया हुआ है the epithelium made up of single layer of flattened cells with irregular boundaries is present in. क्या दे रखा है, made up of single layer of flattened cells, इसका मतलब कौन सी सेल होगी, सिंपल स्क्वेमस। सिंगल लेयर है इसका मतलब तो क्या है, सिंपल है। फ्लैटेंड सेल्स है इसका मतलब स्क्वेमस। तो इसमें सिंपल स्क्वेमस एपिथेलियम जो है वो इनमें से कहाँ होगा, with irregular boundaries is present. तो जहां इरेगुलर बाउंड्री वाला सिंपल स्क्वेमस एपिथेलियम जो प्रेजेंट होता है वो कहाँ होता है, ब्लड वेसल्स की वॉल पे प्रेजेंट होगा। फर्स्ट आंसर इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्लियर यहां तक। उसके बाद आप देखें क्वेश्चन नंबर 42, 42 में दे रखा है epithelium responsible for providing protection against mechanical and chemical stresses is absent in. तो सबसे पहले क्वेश्चन में, एक ही क्वेश्चन में जो है वो आप समझ सकते हो भाई दो टाइप के क्वेश्चन जो है वो एक साथ हो रहे हैं। सबसे पहले उसकी पहचान कि वो टिश्यू कौन सा है, फिर आपको उसके एग्जाम्पल बेस्ड देखना है कि उसमें कहाँ प्रेजेंट होता है कहाँ एब्सेंट होता है। तो क्या दे रखा है, epithelium responsible for providing protection against mechanical and chemical stress. इसका मतलब सबसे पहले आपको क्या देखना है, टिश्यू कौन सा है, कंपाउंड एपिथेलियम। ये इनके अंदर जो है वो कंपाउंड एपिथेलियम हो गया जो केमिकल और मैकेनिकल स्ट्रेस के अगेंस्ट जो है वो प्रोटेक्ट करता है, उनसे सुरक्षा प्रदान करता है। उसके आगे दे रखा है स्ट्रेस is absent in, इसका मतलब कंपाउंड एपिथेलियम इसमें से कहाँ एब्सेंट है, पेनक्रियाटिक डक्ट में प्रेजेंट होगा, डक्ट ऑफ सैलाइवरी ग्लैंड में प्रेजेंट होगा। एनसीईआरटी में दे रखे हैं पूरे ये example. Tubular part of nephron, nephron के ट्यूबुलर पार्ट के अंदर ये नहीं होता, वहां कौन सा होता है? सिंपल एपिथेलियम होता है। तो इसमें ट्यूबुलर पार्ट ऑफ नेफ्रॉन में नहीं होगा, बक्कल कैविटी में भी कंपाउंड एपिथेलियम होता है। It means कहाँ एब्सेंट होता है वो पूछा है, इसका मतलब क्या आ जाएगा आंसर? थर्ड आंसर करेक्ट हो जाएगा कि नेफ्रॉन के ट्यूबुलर पार्ट में ये नहीं होता। ठीक है, उसके बाद आप देखें 43, biceps is a type of, biceps किसका टाइप है? एक स्केलेटल मसल्स का टाइप है। बाइसेप्स और ट्राइसेप्स जो पेशियां होती हैं वो किसके साथ जुड़ी होती हैं? ये अपनी बोन्स के साथ में अटैच होती हैं और बोन्स के साथ अटैच होती हैं वो बोन्स जो मसल्स है वो कैसी होती हैं? स्केलेटल मसल्स या कंकाली पेशियां होती हैं। करेक्ट आंसर फर्स्ट हो जाएगा इसका। इसके बाद आप देखें 44, 44 में दे रखा है choose the odd one with reference to location of non striated involuntary muscles. इनमें से नॉन स्ट्रेटेड जो है वो इनवॉलंटरी मसल्स की लोकेशन आपको देखनी है। तो नॉन स्ट्रेटेड या अरेखित अनैच्छिक पेशियां जो है वो इसमें कहाँ नहीं पाई जाती। Odd one, choose the odd one with reference to location, यानी इनमें से बाकी सारी जो लोकेशन है वो तो ऐसी होगी जहां पर अरेखित अनैच्छिक पेशियां पाई जाती हैं। इसमें से आपको कौन सा पहचानना है? विषम को पहचानना है जहां ये नहीं होती हैं। इट मीन्स ब्लड वेसल्स में प्रेजेंट होंगी, स्टमक में भी यही प्रेजेंट होंगी, इंटेस्टाइन में भी होती हैं, हार्ट में ये नहीं होती। हार्ट में कौन सी होती है? हार्ट के अंदर जो है वो कार्डियक मसल्स होगी। तो अनस्ट्रेटेड जो है वो नहीं होती। कार्डियक मसल्स ध्यान होगा अभी आपको, स्ट्रेटेड होती हैं और इनवॉलंटरी होती हैं। तो इसमें क्या पूछा है? नॉन स्ट्रेटेड और उसके साथ साथ इनवॉलंटरी। तो नॉन स्ट्रेटेड इनवॉलंटरी जो है वो कौन सी मसल्स होगी? ये इनके अंदर जो है वो स्मूथ मसल्स, चिकनी पेशियां हो गई, जो कहाँ पाई जाती है? विसरल ऑर्गन्स में प्रेजेंट होती हैं, ब्लड वेसल्स में, स्टमक में, इंटेस्टाइन में, इनके अंदर प्रेजेंट होती है। लेकिन हार्ट में कौन सी होती है? Cardiac muscles. करेक्ट आंसर इसका क्या जाएगा? ओड वन छांटना आपको, तो क्या जाएगा आंसर? फोर्थ हो जाएगा। उसके बाद आप देखें क्वेश्चन 45, क्वेश्चन नंबर 45 में दे रखा है dense irregular connective tissues present in. ये सघन संयोजी, ये इसमें डेंस इरेगुलर कनेक्टिव टिश्यू, तो सघन अनियमित संयोजी ऊतक जो है वो इनमें से कहाँ पाया जाता है? प्रेजेंट इन इरेगुलर देखना है तो इरेगुलर में एक तरफ टेंडोन में, टेंडोन के अंदर कौन सा होता है? रेगुलर होता है। लिगामेंट में रेगुलर होता है, कार्टिलेज में स्पेशलाइज्ड होता है, ठीक है। तो ये इनके अंदर, इनमें दोनों में ही रेगुलर डेंस होता है, इसलिए ये भी नहीं होंगे। कार्टिलेज में स्पेशलाइज्ड कनेक्टिव टिश्यू, स्किन के अंदर जो है वो डेंस इरेगुलर कनेक्टिव टिश्यू होगा, तो करेक्ट आंसर इसका थर्ड हो जाएगा। क्लियर? आगे देखें question number 46, cartilage is present in all the given region except. Cartilage इनमें से एक को छोड़कर सभी जो है वो क्षेत्रों में सभी अंगों में पाई जाती है। ऐसा कौन सा भाग है जहां कार्टिलेज एब्सेंट होती है, कार्टिलेज नहीं होती? आउटर ईयर जॉइंट्स, बाहरी कर्ण संधियां इनके अंदर पाई जाती हैं। टिप ऑफ नोज, नाक के शीर्ष पे इसमें भी पाई जाती हैं। बिटवीन वर्टिब्री, वर्टिब्री के अंदर भी बीच बीच में, वर्टिब्रल कॉलम में वर्टिब्री के बीच बीच में भी कार्टिलेज जो है ये इसमें पाई जाती है। और लिगामेंट, इनमें कार्टिलेज नहीं होती। लिगामेंट क्या होता है? ये एक डेंस कनेक्टिव टिश्यू है जिसमें कहीं भी कार्टिलेज नहीं होती, अपने आप में ही जो है वो ये एक अलग टिश्यू है। क्लियर यहाँ तक? तो ये इनके अंदर जो है वो चौथा आंसर इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। इनमें पहले, दूसरे, तीसरे में इनके अंदर कहीं भी देखें तो कार्टिलेज कहीं ना कहीं इनमें प्रेजेंट है। क्लियर यहाँ तक? इनको कंपोज कर रही है सबको कार्टिलेज। चौथे में स्नायु के अंदर कार्टिलेज है वो नहीं होती। क्लियर? तो चौथा आंसर इसका करेक्ट हो जाएगा। उसके बाद आप देखें सैंतालीस, सैंतालीस है the first pair of wings in cockroach arises from. अब देखिए इनमें मोस्टली जो क्वेश्चन है अब कॉकरोच से रिलेटेड क्वेश्चन है, टिश्यू वाले क्वेश्चन जो है वो आपने देख लिए। इनमें स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन का फायदा जो है वो आपको ये है कि उसमें आपके लगभग लगभग पूरा चैप्टर कवर हो जाता है। हर तरह के क्वेश्चन कैसे भी घुमा फिरा के क्वेश्चन आ जाए आप इजीली सोल्व कर सकते हैं। क्लियर? अब आप देखें question number 47, the first pair of wings in cockroach arises from. Cockroach में पहली जोड़ी जो पंख है वो कहाँ से उत्पन्न होते हैं, कहाँ से विकसित होते हैं? प्रोथोरेक्स से, हेड से, मीजोथोरेक्स से, मेटाथोरेक्स से। पहली जोड़ी जो पंख अराइज होते हैं वो मीजोथोरेक्स से होते हैं और दूसरी जोड़ी जो पंख अराइज होते हैं वो मेटाथोरेक्स से होते हैं। क्लियर यहाँ तक? क्या पूछा है? फर्स्ट पेयर ऑफ विंग्स पूछा है, तो आंसर क्या आ जाएगा? थर्ड हो जाएगा, मीजोथोरेक्स से। ठीक है, उसके बाद आप देखें अड़तालीस, अड़तालीस में दे रखा है in female cockroach sperms are stored in. मादा कॉकरोच के अंदर जो नर कॉकरोच के द्वारा स्पर्म इजेकुलेट किए जाते हैं वो स्पर्म मादा कॉकरोच में जो है या फीमेल कॉकरोच के अंदर कहाँ स्टोर होते हैं? फीमेल कॉकरोच के अंदर क्या होती है? स्पर्मेथिका शुक्रग्राहिका होती हैं जो योजनी के अंदर या वेजाइनल पैसेज में प्रेजेंट होती हैं। तो वेजाइना में जो प्रेजेंट स्पर्मेथिका होती है वहां इनके अंदर इजेकुलेटरी डक्ट जो है वो मेल की वो क्या करती है? स्पर्म को स्पर्मेटोफोर की फॉर्म में इजेकुलेट कर देती है। तो स्टोर कहाँ पे रहेंगे? स्पर्मेथिका के अंदर जो है वो ये जाके स्टोर हो जाते हैं। क्लियर? तो करेक्ट आंसर इसका क्या रहेगा? सेकंड जो है वो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा स्पर्मेथिका। क्लियर? उसके बाद आप देखें उनचास, उनचास में दे रखा है चूज the mismatched with reference to cockroach. Cockroach के संबंध में मिसमैच जो पेयर है वो इनमें से कौन सा है? मिसमैच का मतलब आपको गलत मिलान जो है वो इसमें से छांटना है। जिसके अंदर देखिए पहला दे रखा है एब्डोमेन टेन सेगमेंट, एब्डोमेन में टेन सेगमेंट होते हैं, करेक्ट है, मैचिंग पेयर है। एनल सरसाई टेंथ सेगमेंट में, एनल सरसाई टेंथ सेगमेंट में, तो ये भी करेक्ट है। उसके बाद आप देखें मैल्पीजियन ट्यूब्यूल्स 100 टू 150, ये भी करेक्ट मैच है। और उसके बाद दे रखे हैं जो उसमें ट्रेकियल सिस्टम टेन स्पाइरिकल्स, ये इनके अंदर जो है वो गलत हो गया। क्या होगा, सही क्या होना चाहिए? ट्रेकियल सिस्टम जो होता है उसके अंदर स्पाइरिकल्स की संख्या है वो टेन पेयर होती है। स्पाइरिकल्स या श्वास रंध्र जो है वो कितने होते हैं कॉकरोच में? कॉकरोच के अंदर टेन पेयर स्पाइरिकल्स होंगे, जिनमें टू पेयर थोरेक्स में और एट पेयर जो है वो उसके एब्डोमेन में होते हैं। तो करेक्ट आंसर जो है वो क्या है इसमें, ये पूछा है मिसमैच्ड पेयर। मिसमैच्ड पेयर में फोर्थ आंसर जो है वो इसका गलत हो जाएगा। ट्रेकियल सिस्टम जो है उसमें कितने होने चाहिए, टेन स्पाइरिकल्स की बजाय टेन पेयर स्पाइरिकल होंगे। क्लियर यहाँ तक? बाकी सारे करेक्ट मैच है। उसके बाद आप देखें क्वेश्चन नंबर फिफ्टी। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी में which of the following is incorrect with reference to circulatory system of cockroach. Cockroach के या कॉकरोच के संबंध में जो है, कॉकरोच के परिसंचरण तंत्र के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन गलत है? तो गलत स्टेटमेंट जो है वो आपको देखना है इनमें से। ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम ये सही स्टेटमेंट है, खुला परिसंचरण तंत्र होगा। Blood vessels are poorly developed and open into haemocoel, ये भी करेक्ट है, कम विकसित रुधिर वाहिनियां होती हैं जो हीमोसील में खुलती हैं। Visceral organs bathed in blood, visceral organs या अंतरांग जो है वो किसमें होते हैं, ब्लड के अंदर जो है वो स्वतंत्र रूप से फैले रहते हैं। बाथड का मतलब स्वतंत्र रूप से फैले होते हैं। Haemolymph is composed of plasma and erythrocytes. Haemolymph किससे बना होता है, प्लाज्मा से और एरिथ्रोसाइट से बना होता है। तो एरिथ्रोसाइट जो है वो उसके अंदर नहीं होती। कौन सी सेल होती है इसकी जगह, हीमोसाइट होती है। तो ये इनका हीमोलिम्फ है वो किससे बना होता है, ब्लड, इसका हीमोलिम्फ है वो प्लाज्मा से और हीमोसाइट से बना होता है, एरिथ्रोसाइट्स इसमें नहीं होती। इसका मतलब क्या पूछा है, इनकरेक्ट स्टेटमेंट आपको पूछा है, तो इनकरेक्ट में क्या जाएगा, फोर्थ स्टेटमेंट इसका इनकरेक्ट हो जाएगा, क्योंकि हीमोसाइट्स की जगह क्या दे रखा है इसने, एरिथ्रोसाइट्स दे रखी है, तो एरिथ्रोसाइट्स नहीं होके हीमोसाइट्स हो गई, तो करेक्ट आंसर फोर्थ हो जाएगा। इसके बाद आप देखें क्वेश्चन नंबर 51, 51 क्वेश्चन में इसमें लेबलिंग बेस्ड क्वेश्चन दे रखा है कि इनमें करेक्ट लेबलिंग आपको देखनी है।
51 में दिया हुआ है in the given figure that is head region of cockroach. दिए गए चित्र में कॉकरोच का कौन सा दे रखा है, हेड रीजन जो है वो कॉकरोच का दिया हुआ है। Mark the correct label A B and C. A क्या है इनके अंदर, ए वो है ये, ए के होता क्या होता है, लेब्रम है, तो ये ए जो है वो तो इसमें लेब्रम है और बी लेबियम है और सी जो है वो क्या होगा इनमें, ए लेब्रम बी लेबियम और सी ओसिलस। ये इसका नेत्रक, सरल नेत्र होता है एक तो, और एक संयुक्त नेत्र होता है। तो ये तो यहाँ जो देख रखा है ये तो है कंपाउंड आई, और ये जो दे रखा है वो है सिंपल आई या ओसिलस या नेत्रक। तो सिंपल आई या ओसिलस, तो उसके अकॉर्डिंग जो है वो ए लेब्रम, बी लेबियम और सी ओसिलस। करेक्ट आंसर फोर्थ हो जाएगा, ए लेब्रम, बी लेबियम और सी ओसिलस। क्लियर? तो करेक्ट आंसर फोर्थ। उसके बाद आप देखें क्वेश्चन नंबर 52। 52 में इसमें दिया हुआ है, ये भी डायग्राम बेस्ड क्वेश्चन है, ढंग से समझ लें इस क्वेश्चन में। इसमें दिया हुआ following is the diagram of the alimentary canal of cockroach. ये कॉकरोच के एलिमेंट्री कैनाल का डायग्राम है। Choose the correct option with reference to the identification, location and function of labelled structure. Labelled structure जो दे रखी है इसमें, ये इसकी लेबल्ड स्ट्रक्चर दे रखी है ए। तो इसकी लेबल्ड स्ट्रक्चर ए जो है वो क्या है, हिपेटिक या गैस्ट्रिक सिकी। ये हिपेटिक या इसको ही क्या कहेंगे, गैस्ट्रिक सिकी कहेंगे। तो ये हिपेटिक या गैस्ट्रिक सिकी है। अब इसके अकॉर्डिंग जो है वो आपको आइडेंटिफाई करना है इसमें करेक्ट क्या है। पहला में दे रखा है सलाइवरी ग्लैंड, इसका मतलब ये तो इनकरेक्ट हो गया, सलाइवरी ग्लैंड नहीं है। दूसरे में दे रखी है hepatic caeca present at the junction of midgut and hindgut. Midgut और हिंडगट के जंक्शन पे नहीं है, इसलिए ये भी इनकरेक्ट हो गया। कहाँ होती है, फोरगट और मिडगट के जंक्शन पे होती है। तो फोरगट और मिडगट के जंक्शन पे है, ना कि मिडगट और हिंडगट के, इसलिए ये भी इनकरेक्ट हो गया। Malpighian tubules present at the junction of foregut and midgut and help in excretion. Malpighian tubule ये है ही नहीं, इसलिए ये भी इनकरेक्ट हो गया। Gastric caeca present at the junction of foregut and midgut and secretes digestive juice. ये इसका करेक्ट है कि ये क्या कर रही है, मिडगट, ये फोरगट और किस किस के बीच है, gastric caeca present at the junction of foregut and midgut, foregut midgut के जंक्शन पे है और काम क्या कर रही है, डाइजेस्टिव एंजाइम्स को या डाइजेस्टिव जूस को सिक्रीट कर रही है। तो आंसर क्या हो जाएगा इसका, फोर्थ आंसर इसका है, करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो ये इसमें क्या रहेगा, फोर्थ आंसर होगा ए हिपेटिक सिकी, इसमें गैस्ट्रिक सिकी कह दो या हिपेटिक सिकी कह दो। क्लियर। उसके बाद देखें क्वेश्चन नंबर 53। 53 है all of the following structures help in excretion in cockroach except, इनमें से कौन सी संरचना कॉकरोच के अंदर जो है वो उत्सर्जन से रिलेटेड नहीं है, उत्सर्जन में भाग नहीं लेती। नेफ्रोसाइट दे रखा है ना, all of the following structure help in excretion in cockroach. Cockroach में सभी संरचनाएं जो है वो उत्सर्जन में भाग लेती हैं, उत्सर्जन में शामिल है, छोड़कर कौन सी एक इसमें भाग नहीं ले रही? नेफ्रोसाइट ये उत्सर्जी अंग है, कोलेटीरियल ग्लैंड ये उत्सर्जी अंग नहीं है, यूरिकोज ग्लैंड भी उत्सर्जी अंग है, मेल्पिजियन ट्यूब्यूल भी उत्सर्जी अंग है। तो कौन सी उत्सर्जी अंग नहीं है? कोलेटीरियल ग्लैंड है वो उसकी उत्सर्जी अंग या एक्सक्रीटरी ऑर्गन नहीं है। क्लियर। उसके बाद देखें 54, in the female cockroach, female cockroach which of the following structure is boat shaped. Female cockroach में कौन सी स्ट्रक्चर जो है वो बोट शेप्ड होती है? सेवेंथ स्टर्नाइट जो है वो उसमें बोट शेप्ड होती है, जो एट्थ और नाइन्थ स्टर्नाइट के साथ मिलके क्या बनाती हैं, वो उसकी जेनाइटल पाउच या ब्रूड पाउच की फॉर्मेशन करती हैं। तो कौन सी होती है इनमें बोट शेप? ये सेवेंथ स्टर्नाइट जो है वो इसमें बोट शेप्ड होती है। क्लियर, करेक्ट आंसर सेकंड हो गया। उसके बाद आप देखें 55, 55 है read the following statement with reference to Periplaneta americana. Periplaneta americana है कॉकरोच के संदर्भ में, इनमें से कौन सा कथन, ए, कथनों को पढ़िए और फिर उसके बाद में देख रहे हैं how many of the given statement are correct, correct statement छांटने हैं। पहला दे रखा है entire body is covered by a hard chitinous exoskeleton, पूरा शरीर जो है वो काइटिन के बाह्य कंकाल से आवृत होता है, ये सही स्टेटमेंट है। Head is formed by the fusion of 6 segment, सिर जो है वो 8 खंडों से मिलकर बना होता है, ये भी सही स्टेटमेंट है। A pair of walking legs arise from each thoracic segment, ये भी करेक्ट है। A pair of walking legs arise from each thoracic segment, हर एक प्रोथोरेक्स से, मीजोथोरेक्स से, मेटाथोरेक्स से, तीनों से एक एक जोड़ी जो है वो वॉकिंग लेग्स अराइज होते हैं, करेक्ट स्टेटमेंट है। चौथा है the abdomen in both male and female consist of 10 segments, तो इनमें मेल और फीमेल दोनों के अंदर जो है वो एब्डोमेन कितने सेगमेंट से बना होता है, ये इनके अंदर जो है वो 10 सेगमेंट से बना होता है। How many of the given statements are correct, कितने स्टेटमेंट इनमें से सही है, तो क्या जाएगा, चारों ही स्टेटमेंट जो है वो इसके करेक्ट है। तो इसमें ए बी सी डी चारों स्टेटमेंट इसके 1 2 3 4 सारे स्टेटमेंट करेक्ट है, तो आंसर जो है वो क्या जाएगा इसका, फोर्थ आंसर करेक्ट हो जाएगा। क्लियर यहाँ तक? तो ये इसमें आंसर हो गया 4। क्लियर।
A list of some structure of cockroach is given below in a box. Box में दी गई स्ट्रक्चर है। How many of the given structure are present in dorsal side of body. इनमें से कितनी संरचनाएं जो है वो शरीर के पृष्ठ भाग में पाई जाती हैं। इनमें से पहले आप देखें हार्ट, ये मिड डोर्सल होता है, करेक्ट है। स्पाइरिकल लेटरल साइड में होंगे, नर्व कॉर्ड वेंट्रल होगी, कंपाउंड आई डोर्सल होंगी, टर्गाइट डोर्सल स्क्लेराइट होते हैं, गोनोपोर वेंट्रल होता है और एनस डोर्सल होता है। तो डोर्सल डोर्सल जो है वो आपको देखना है, तो कौन कौन से हो गए, heart, compound eye, tergite and anus, ये चार जो है वो इनमें डोर्सल साइड में प्रेजेंट होंगे, बाकी वेंट्रल और लेटरल होंगे। क्लियर यहाँ तक? तो करेक्ट आंसर सेकंड हो जाएगा इसका। उसके बाद आप देखें 57, 57 में दे रखा है choose the correct match with reference to the structure present in cockroach and their number. इसमें जो है वो कॉकरोच के संबंध में इनके नंबर्स देखने आपको, उसके साथ करेक्ट मैचिंग जो है वो आपको करनी है। मैल्पीजियन ट्यूब्यूल्स 100 टू 150, मैल्पीजियन नलिकाएं कितनी है, 100 से 150 होती हैं, तो ये करेक्ट है। उसके बाद है एलरी मसल्स 12, 12 नहीं होती, 12 पेयर होती है। थोरेसिक स्पाइरिकल्स, थोरेसिक पार्ट में जो स्पाइरिकल होते हैं वो कितने होते हैं, 2 पेयर होते हैं, इसलिए ये भी गलत हो गया। टोटल होते हैं 10 पेयर, इसलिए ये भी इनकरेक्ट है। उसके बाद है सलाइवरी ग्लैंड्स, सलाइवरी ग्लैंड्स है वो इनमें 4, ये भी इनकरेक्ट है, 2 होती हैं, तो ये इसमें जो है वो सारे इनकरेक्ट हो गए। करेक्ट जो है वो कौन सा इनमें, फर्स्ट जो है वो करेक्ट मैच कर रखा है, ठीक है। उसके बाद आप देखें 58, 58 में दिया हुआ है, 58 में लेबलिंग से रिलेटेड क्वेश्चन है। Given below is a diagrammatic representation of female reproductive system of cockroach. तो कॉकरोच के फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम का डायग्राम है, इसमें आपको ए बी सी से जो नामांकित है उनको आइडेंटिफाई करना है। ए देखिए क्या है इनमें, गोनेपोफाइसिस, ए तो है गोनेपोफाइसिस, बी क्या चीज है, कोलेटीरियल ग्लैंड, और सी क्या है इनमें, ओविडक्ट है। तो ए गोनेपोफाइसिस कौन कौन से में दे रखा है, ए गोनेपोफाइसिस सेकंड में है और फोर्थ में है। उसके बाद आप देखें बी, बी में कोलेटीरियल ग्लैंड यहां दे रखा है, बी कोलेटीरियल ग्लैंड है, इसका मतलब ये सही है। सी ओविडक्ट है, सी ओविडक्ट ये दे रखा है, तो करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा इसका, सेकंड आंसर जो है वो लेबलिंग के अकॉर्डिंग करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्लियर यहाँ तक? उसके बाद आप देखें क्वेश्चन नंबर 59, 59 नंबर के क्वेश्चन में इसमें दे रखा है nocturnal omnivorous resident of human homes, serious pest, vector of several disease.
Live in damp places, chitinous exoskeleton, piercing and sucking type of mouth parts. How many of the above characters are applicable to Periplaneta americana? इनमें से कौन से कथन जो है वो पेरीप्लेनेटा अमेरिकाना के लिए या कॉकरोच पर सही से लागू होते हैं? तो नॉक्टर्नल ये सही है, रात्रिचर होते हैं, ओमनीवोरस सर्वारी भी होते हैं, रेजिडेंट ऑफ ह्यूमन होम्स भी होते हैं, मानव के घरों में पाए जाते हैं, सीरियस पेस्ट भी होते हैं, गंभीर पीड़क भी है, ठीक है। वेक्टर ऑफ सेवरल डिजीज ये भी करेक्ट है, लिव इन डैम्प प्लेसेस ये भी करेक्ट है, काइटिनस एक्सोस्केलेटन भी होता है, piercing and sucking type of mouth parts ये इसमें नहीं होते हैं। पियर्सिंग एंड सकिंग के बजाय कैसे होते हैं, बाइटिंग एंड चेविंग टाइप के माउथ पार्ट्स होते हैं। क्लियर यहाँ तक? तो इनमें क्या पूछा है, अब वो statements are applicable to Periplaneta. कितने स्टेटमेंट जो है वो पेरीप्लेनेटा पर एप्लीकेबल होते हैं? पहला ये भी होगा, तीन चार पाँच छः सात, सात स्टेटमेंट जो है वो इसके लिए एप्लीकेबल होंगे। तो करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा इसका, सेकंड हो जाएगा। क्लियर? उसके बाद आप देखें सिक्सटी, क्वेश्चन नंबर सिक्सटी में, क्वेश्चन नंबर सिक्सटी दे रखा है, in cockroach head is connected with thorax by a. Cockroach में हेड जो है वो थोरेक्स के साथ जो कनेक्ट होता है वो प्रोथोरेक्स के एक शॉर्ट एक्सटेंशन के कारण जो है वो होता रहेगा, जो क्या बनाता है, नेक बनाती है, और फ्लेक्सिबल नेक के थ्रू इसका हेड है वो थोरेक्स के साथ अटैच होता है। जो क्या होता है हेड, ये जो नेक पार्ट पार्ट है वो क्या होता है, प्रोथोरेक्स का शॉर्ट एक्सटेंशन है। तो प्रोथोरेक्स का शॉर्ट एक्सटेंशन होगा, it means correct answer जो है वो क्या रहेगा, थर्ड जो है वो आंसर इसका करेक्ट हो जाएगा, short extension of the prothorax, अग्रवक्ष के छोटे प्रसार के साथ जो है वो ये जुड़ा रहेगा। तो थर्ड आंसर करेक्ट हो गया। उसके बाद देखें सिक्सटी वन, सिक्सटी वन में दे रखा है, सिक्सटी वन है the structure which carry oxygen from the air to all the parts of body in cockroach are. तो ये इनके अंदर जो है वो क्या है कि जो ऑक्सीजन को एयर से जो है वो बॉडी के डिफरेंट पार्ट्स तक जो ले जाते हैं वो कौन सा पार्ट लेके जाएगा, ट्रेक्यूल्स जो है वो उसको ले जाने का काम करती हैं। ध्यान होगा भी कॉकरोच में ट्रेकियल सिस्टम है जिनके अंदर ट्रेकियल ट्रंक, ट्रेकिया और ट्रेक्यूल्स, जो लास्ट ट्रेक्यूल्स है वो इसको कहाँ तक लेके जाती है, टिश्यू तक जो है वो इनर्वेट होती हैं और वो ऑक्सीजन को टिश्यू तक पहुंचाती है। इसमें ब्लड का ऑक्सीजन और सी ओ टू ट्रांसपोर्टेशन में कोई रोल नहीं होता। क्लियर यहाँ तक? क्यों नहीं होता? क्योंकि रेस्पिरेटरी पिगमेंट कॉकरोच में एब्सेंट होता है। क्लियर? तो करेक्ट आंसर जो है वो क्या जाएगा इसका, फर्स्ट हो जाएगा ट्रेक्यूल्स। उसके बाद आप देखें question number sixty two, genital pouch in female cockroach is formed by. मादा कॉकरोच में जेनाइटल पाउच या जनन कक्ष जो है वो किससे बना होता है, सात आठ नौ स्टर्नाइट से जो है वो बना रहेगा। फीमेल में जेनाइटल पाउच की फॉर्मेशन करने वाले जो ऑर्गन है वो है वो कौन कौन से स्क्लेराइट होंगे, seventh eighth and ninth sternite. Second answer जो है वो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब उसके बाद नेक्स्ट देखें सिक्सटी थ्री, सिक्सटी थ्री में दिया हुआ है Find the correct option which include sense organs present in cockroach. Cockroach में सेंस ऑर्गन से रिलेटेड इनमें से कौन सा ऑप्शन करेक्ट है? पहला दे रखा है maxillary palp and labial palps only. Only जो है वो यही नहीं होते, इनके अंदर जो है वो आप देख सकते हैं चारों ऑप्शंस में लास्ट वाले जो ऑप्शन में दे रखे हैं वो antenna, compound eye, maxillary palp, labial palp and anal cerci, ये सारे इसके अंदर जो है वो इसके सेंस ऑर्गन होंगे। एंटीना टच रिसेप्टर होगा और एक्सटर्नल एनवायरनमेंट या आउटर एनवायरनमेंट के जो चेंजेस हैं उनको मॉनिटरिंग करता है। कंपाउंड आई है वो इनके अंदर लाइट रिसेप्टर है, मैक्सिलरी पेल्प ये इनके अंदर जो है वो क्या होते हैं, ये टेस्ट रिसेप्टर होते हैं मैक्सिलरी और लेबियल पेल्प में, और एनल सरसाई जो है वो साउंड रिसेप्टर होता है। तो इसका मतलब इसके अंदर ये सारे के सारे जो है वो इसके सेंस ऑर्गन्स प्रेजेंट है। क्लियर यहाँ तक? तो फोर्थ आंसर करेक्ट हो जाएगा इसका। उसके बाद आप देखें सिक्सटी फोर, सिक्सटी फोर में match the following with reference to cockroach and choose the correct option. इनमें से मैचिंग करनी है दोनों जो है वो कॉलम्स की और करेक्ट ऑप्शन देखना है। तो फेलोमियर, फेलोमियर क्या होते हैं? एक्सटर्नल जिनाइटेलिया होते हैं। फोर्थ हो गया। गोनोपोर क्या होगा? Opening of ejaculatory duct, ejaculatory duct की ओपनिंग ये है वो गोनोपोर या जिनाइटल पाउच हो, जिनाइटल पोर होगा। स्पर्मेटोफोर बंडल ऑफ स्पर्म्स, ये स्पर्म्स का बंडल है। और ovarioles chain of developing ova, ovarioles में परिवर्तित होने वाले ओवा की जो है वो चेन होती है, उसकी श्रृंखला बनी होती है। तो इसके अकॉर्डिंग जो है वो क्या आ जाएगा इसमें, इसके अकॉर्डिंग आंसर अगर देखें तो इसमें क्या आना चाहिए, पहले में फोर्थ, फोर्थ के बाद थर्ड, फिर second, first, fourth third second first, correct answer second आ जाएगा। क्लियर यहाँ तक? मैचिंग अगर करवाएंगे ना तो फोर्थ, उसके बाद फोर्थ, उसके बाद थर्ड, थर्ड के बाद सेक, ये इसका इसमें फेलोमियर के साथ ये आ गया फोर्थ, फिर उसके बाद थर्ड, थर्ड के बाद सेकंड और first, fourth third second first, second option जो है वो इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। उसके बाद आप देखें सिक्सटी फाइव, सिक्सटी फाइव में इनमें क्वेश्चन है which of the following is correct for common cockroach. में से सामान्य कॉकरोच के लिए कौन सा सही है? पहला है Malpighian tubules are excretory organ projecting out from the colon, ये इनकरेक्ट है, कोलन से प्रोजेक्टिंग आउट नहीं होता। मिडगट और हिंडगट के जंक्शन पे जहां इलियम जुड़ी होती है उस पार्ट में से जो है वो मेल्पिजियन ट्यूब्यूल्स अराइज होती हैं, तो कोलन से अराइज नहीं होता, इनकरेक्ट हो गया। क्या देखना आपको, करेक्ट स्टेटमेंट जो है वो छांटना है। Oxygen is transported by haemoglobin in blood, cockroach के अंदर हीमोग्लोबिन होता ही नहीं है, इसलिए ये भी इनकरेक्ट हो गया।
Nitrogenous excretory product is urea, urea nitrogen excretory product भी नहीं होता, क्या होता है? यूरिक एसिड होता है। उसके बाद है the food is grinding by mandible and gizzard, ये करेक्ट स्टेटमेंट है कि फूड जो है वो किससे पीसा जाता है? मैंडिबल से और गिजार्ड से पूछ जो है वो पीसा जाता है। मैंडिबल माउथ में प्रेजेंट होंगे, गिजार्ड इसका एडिशनल चैम्बर होता है जो फोरगट का लास्ट पार्ट है। क्लियर यहाँ तक? ये इनके अंदर फोर्थ ऑप्शन इसके लिए करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। उसके बाद आगे चलें question number 66, male cockroach differs from female cockroach in having. Male cockroach में ऐसा कौन सा ऑर्गन होता है जो फीमेल में नहीं होता है? किसके बेस पर जो है वो हम दोनों को सेक्सुअली डाइमॉर्फिज्म जो है वो शो कर सकते हैं। तो क्या होता है इनमें? एनल स्टाइल्स जो है वो केवल मेल कॉकरोच की नाइन्थ स्टर्नाइट पे प्रेजेंट होती है, लेकिन फीमेल कॉकरोच में ये नहीं होती। एनल सरसाई तो मेल फीमेल दोनों में होता है, लेकिन एनल स्टाइल जो होती हैं, गुदा सूख जो होते हैं, वो केवल नर के अंदर पाए जाते हैं, मादा में नहीं होते। तो इस बेस पर दोनों में डिफ्रेंशिएशन किया जा सकता है। क्लियर? तो फोर्थ आंसर इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद आप देखें सेवेंथ, सिक्सटी सेवन, सिक्सटी सेवन है about how many times does the nymph of the Periplaneta americana undergo moulting before becoming an adult. Periplaneta americana में कितनी बार जो है वो निर्मोचन के द्वारा यह एडल्ट फॉर्म में आ जाता है? तो उसका निम्फ तेरह बार निर्मोचन के बाद या थर्टीन टाइम निर्मोचन के बाद, मोल्टिंग के बाद वो अपनी एडल्ट फॉर्म में आता है। तो कितने टाइम होंगे? थर्टीन टाइम जो है वो इसमें मोल्टिंग या निर्मोचन होती है। क्लियर? करेक्ट आंसर इसका फोर्थ हो जाएगा। उसके बाद आप देखें सिक्सटी एट, सिक्सटी एट में दे रखा है, सिक्सटी एट है in the mouth parts of cockroach the labium form A while B act as a tongue. तो लेबियम जो है वो क्या बनाता है? तिलचट्टे के मुखांगों में लेबियम ए बनाता है, जबकि बी एक जीभ के रूप में कार्य करता है। तो लेबियम जो है वो क्या बनाता है? लेबियम अपर लिप है या लोअर लिप है? लोअर लिप है। तो लोअर लिप है, इसका मतलब या तो ये करेक्ट होगा या ये करेक्ट होगा। फिर आगे क्या दे रखा है इसमें? इसमें दे रखे हैं ये उपरियोष्ठ हाइपोफेरिंक्स, तो लोअर लिप होना चाहिए। उसके बाद देखा while B act as a tongue, tongue की तरह जो काम करती हैं वो इनमें से कौन सी होती है? हाइपोफेरिंक्स जो है वो इसमें टंग की तरह काम करती हैं। इसका मतलब करेक्ट आंसर क्या रहेगा? फोर्थ जो है वो इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा। मैक्सिली जो है वो टंग का काम नहीं करती, टंग का काम कौन सी करती है? हाइपोफेरिंक्स जो है वो टंग का काम करती है। तो करेक्ट आंसर क्या रहेगा? फोर्थ जो है वो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्लियर? उसके बाद देखें सिक्सटी नाइन, सिक्सटी नाइन में है इनमें दे रखा है in cockroach fertilized eggs are encased in capsule called. Cockroach में निषेचित अंडे जो है वो किस कैप्सूल में, किस संपुट संपुट के अंदर पैक होते हैं, इसको क्या कहते हैं? वो संपुट जो है वो क्या बनता है? उथिका जो है वो इसमें संपुट बनता है। क्लियर यहाँ तक? तो ये उथिका के अंदर जो है वो 14 टू 16 एग्स है वो प्रेजेंट होते हैं। क्लियर? उसके बाद है 70, क्वेश्चन नंबर 70 में इसमें दिया हुआ what is the function of crop in cockroach alimentary canal. Cockroach की तिलचट्टे की आहार नाल में क्रॉप का कार्य क्या होता है? तो क्रॉप का फंक्शन जो है वो इसमें क्या रहेगा? स्टोरेज ऑफ फूड जो है वो क्रॉप का फंक्शन होता है। तो ये इनके अंदर करेक्ट आंसर इसका क्या रहेगा? फर्स्ट हो जाएगा, फूड को स्टोरेज करना, भोजन का संग्रह करना, ये इसमें अन्नपुट का या क्रॉप का कार्य होगा। क्लियर यहाँ तक? फर्स्ट आंसर करेक्ट है। Question number 71, the vision of cockroaches. Cockroach की दृष्टि किस टाइप की होगी? More sensitivity and more resolution. Sensitivity more होती है लेकिन रिजोल्यूशन लेस होता है। क्लियर? तो ये पहला इनकरेक्ट है। तो इसमें एक चीज आप ध्यान रख लें कि कॉकरोच की विजन जो होती है मोजेक विजन, उस मोजेक विजन में सेंसिटिविटी मोर होगी और रिजोल्यूशन लेस होता है। तो more sensitivity and less resolution, अधिक सुग्राही और कम विभेदन, more sensitivity and less resolution, third option correct होगा। एनसीईआरटी में पूरा लिख रखा है लास्ट में कि कॉकरोच के अंदर जो विजन होती है वो मोजेक विजन होती है, बाकी इंसेक्ट में दो तरह की विजन होती है, position and mosaic vision. Cockroach में ओनली मोजेक विजन होंगी और उसके साथ साथ उसमें हाई सेंसिटिविटी होगी और लेस रिजोल्यूशन होता है। तो ये इनमें करेक्ट आंसर होगा third, more resolution, more sensitivity and less resolution. ठीक है, उसके बाद 72, 72 each compound eye of cockroach in cockroach made up of, प्रत्येक कंपाउंड आई कॉकरोच के अंदर कितने ओमेटिडिया से बनी होती हैं? ये 2000 हेक्सागोनल ओमेटिडिया जो है वो इसकी फॉर्मेशन करते हैं। क्लियर यहाँ तक? तो एक कंपाउंड आई में कितने होंगे? 2000 हेक्सागोनल ओमेटिडिया जो है वो एक कंपाउंड आई की फॉर्मेशन करते हैं। आंसर क्या हो जाएगा? थर्ड आंसर इसका करेक्ट हो जाएगा। क्लियर? उसके बाद 73, 73 में adjacent sclerites of a cockroach are joined to each other by thin membrane structure which is. Adjacent sclerite जो स्टर्नाइट, टर्गाइट, प्लूराइट जो होती हैं, पास-पास की जो स्क्लेराइट होती हैं वो आपस में किसके थ्रू जुड़ती हैं? आर्थ्रोडियल मेम्ब्रेन से। इनको आपस में कनेक्ट करने वाली जो मेम्ब्रेन स्ट्रक्चर है वो क्या होती है? आर्थ्रोडियल मेम्ब्रेन या संधिकारी झिल्ली है, वो इनको आपस में कनेक्ट करती है। तो करेक्ट आंसर जो है वो इसका क्या रहेगा? थर्ड इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आर्थ्रोडियल मेम्ब्रेन। क्लियर? उसके बाद आप देखें क्वेश्चन नंबर 74, क्वेश्चन नंबर 74 उसमें दिया हुआ है which of the following is not a part of male reproductive system in cockroach. में से कौन सा कॉकरोच के मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम का नर जनन तंत्र का भाग नहीं है? उसके अकॉर्डिंग जो है वो क्या होना चाहिए? इजैकुलेटरी डक्ट नर रिप्रोडक्टिव सिस्टम का नर जनन तंत्र का भाग है। स्पर्मेथिका ये फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम का पार्ट होता है। Phallic gland male reproductive system में होती है। फेलोमियर ये मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम में होती है, जबकि स्पर्मेथिका या शुक्रग्राहिका जो होती है वो फीमेल की वेजाइना में होती है। क्लियर यहाँ तक? जो क्या करती है, मेल के स्पर्म को रिसीव करने का काम जो है वो स्पर्मेथिका का होता है। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? Is not a part of male reproductive system. तो मेल का पार्ट कौन सा नहीं है इनमें से? स्पर्मेथिका जो है वो मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम की बजाय फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम का पार्ट है। तो आंसर क्या हो जाएगा? सेकंड आंसर करेक्ट हो जाएगा। उसके बाद देखें 73 के बाद जो है वो उसमें ये 74 हो गया। 74 के बाद जो है वो नेक्स्ट क्वेश्चन 75, 75 में है muscles associated to heart of cockroach and help in blood circulation are. Cockroach के हृदय से जुड़ी हुई पेशियां जो उसमें रक्त संवहन में सहायक होती हैं, ऐसी पेशियां जो है वो कौन सी होती है? एलरी मसल्स होती हैं। ये एलरी मसल्स हार्ट के दोनों तरफ जो है वो अटैच होती हैं और क्या करती हैं, हार्ट में पल्सेशन करवाएंगी, जिसके कारण से हार्ट का ब्लड है वो आगे की तरफ जो है वो ट्रांसपोर्ट होता है। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? थर्ड हो जाएगा, एलरी मसल्स होंगी। इसके बाद आप देखें 76, 76 में इनमें दिया हुआ है 76 which one of the following statement is true for cockroach. निम्न में से कॉकरोच के लिए कौन सा कथन सही है? इसमें क्या देखना आपको, करेक्ट स्टेटमेंट जो है वो आपको छांटना है, ट्रू स्टेटमेंट देखना है। पहला, the number of ovarioles in each ovary are 10। प्रत्येक ओवरी में ओवेरियोल्स के नंबर जो है वो 10 होते हैं। गलत है, कितने होते हैं ओवेरियोल्स में जो है, इसमें ओवेरियोल्स के नंबर ओवरी में कितने होते हैं? 8 होंगे, तो ये गलत हो गया। Larval stage is called caterpillar, ये भी गलत है। कौन सी लार्वा होता है? निम्फ लार्वा होता है। Each ootheca have 14 to 16 eggs, ये इसमें करेक्ट है। प्रत्येक उथिका में एग कितने होते हैं? फर्टिलाइज्ड एग्स के नंबर 14 टू 16 एग्स होंगे, ये करेक्ट है। They are ureotelic according to excretory product. उत्सर्जी उत्पाद के आधार पर ये कॉकरोच जो है वो कैसे होते हैं? यूरियोटेलिक होते हैं, ये भी गलत है। कैसे होते हैं? यूरिकोटेलिक होते हैं। क्लियर यहाँ तक? तो करेक्ट स्टेटमेंट या ट्रू स्टेटमेंट अगर हम देखें तो कौन सा रहेगा इनमें? थर्ड स्टेटमेंट इसके लिए ट्रू स्टेटमेंट या करेक्ट स्टेटमेंट है। क्लियर यहाँ तक? तो आंसर क्या हो गया? थर्ड। उसके बाद आप देखें 77, 77 में दे रखा है 77 है, which of the following reproductive gland does not found in male cockroach. इनमें से कौन सी ग्रंथि जो है वो मेल कॉकरोच में या नर कॉकरोच में नहीं पाई जाती? फेलिक ग्लैंड है वो मेल कॉकरोच का पार्ट है। सेमिनल वेसिकल ये भी मेल कॉकरोच में पाई जाती है। मशरूम ग्लैंड मेल कॉकरोच में है। कोलेटीरियल ग्लैंड है वो फीमेल में होती है। समझ आ गई? कोलेटीरियल ग्लैंड या संपार्श्विक ग्रंथि है वो किसमें पाई जाती है? ये मादा कॉकरोच में पाई जाती है और बाकी सब की सब जो है वो किसमें होती है? नर कॉकरोच के अंदर प्रेजेंट होती है। तो करेक्ट आंसर जो है वो क्या रहेगा इसका? फोर्थ आंसर जो है वो इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा। कॉकरोच किसका पार्ट है? मादा कॉकरोच का पार्ट होगा। क्लियर? उसके बाद आप देखें dorsal chitinous plate of cockroach is, cockroach की पृष्ठीय काइटिन की जो प्लेट है पृष्ठीय भाग की, क्या कहेंगे इसको? टर्गाइट। पृष्ठीय को या डोर्सल को टर्गाइट, वेंट्रल को स्टर्नाइट एंड लेटरल को प्लूराइट। क्लियर? तो ये डोर्सल स्क्लेराइट जो है वो क्या होती है इसकी? टर्गाइट होती है। तो फर्स्ट आंसर इसका करेक्ट हो जाएगा। उसके बाद आप देखें नेक्स्ट 79, 79 में करेक्ट, 79 में क्वेश्चन है which of the following mouth part act as tongue in cockroach. निम्न में से कौन सा माउथ पार्ट या मुखांग जो है वो जीभ की तरह काम करता है? तो जीभ की तरह काम करने वाला मुखांग कॉकरोच में कौन सा होता है? हाइपोफेरिंक्स होती है। तो करेक्ट आंसर इसका क्या रहेगा? सेकंड आंसर जो है वो इसका करेक्ट हो जाएगा, हाइपोफेरिंक्स। क्लियर? उसके बाद आगे चलें 70, इसमें 80, क्वेश्चन नंबर 80, इसमें if the head of cockroach is cut off, cockroach के सिर को काट के अलग कर दिया जाए, it will still live for as long as one week, it is because, एक सप्ताह से भी ज्यादा ये जीवित रह सकता है, एक सप्ताह तक ये जीवित रह सकता है। इसका क्या कारण है? Head is of no use, ये नहीं होगा। Head functionally separated from rest body, कि ये कार्यात्मक रूप से जो है वो सर से शरीर से पृथक होता है, तो ये भी गलत है, ये भी सही नहीं है इसका कारण। Head hold a bit of nervous system, head के अंदर नर्वस सिस्टम का या तंत्रिका तंत्र का जो है वो थोड़ा सा भाग या आंशिक भाग जो है वो सिर में होता है, इसलिए ये इसको काटने के बाद भी ये एक सप्ताह तक जीवित रह सकता है। तो करेक्ट आंसर इसका थर्ड हो जाएगा। Food capturing apparatus not found in head, ये भी इनकरेक्ट है। फूड कैप्चरिंग जो है वो हेड में ही होते हैं, सारे माउथ पार्ट्स है वो हेड में ही प्रेजेंट है। क्लियर यहाँ तक? लेकिन सही जो है वो क्या रहेगा? Head hold a bit of nervous system, nervous system का तंत्रिका तंत्र का एक आंशिक भाग, छोटा सा भाग हेड में होता है, इसलिए इसके काटने के बाद भी कॉकरोच जो है वो एक सप्ताह तक जिंदा रह सकता है। करेक्ट आंसर क्या जाएगा? थर्ड जो है वो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद आप देखें क्वेश्चन नंबर 80, क्वेश्चन नंबर 80 में लेबलिंग वाइज क्वेश्चन है, identify A to E in given diagram. A से ई तक इसके अंदर जो है वो करेक्ट लेबलिंग आपको देखनी है। ए क्या है इसका? प्रोथोरेक्स है, बी मीजोथोरेक्स सेकंड सेगमेंट है थोरेक्स का, सी थर्ड सेगमेंट मेटाथोरेक्स, उसके बाद डी कौन सा होगा? फोर विंग्स या टेगमिना, फोर विंग्स को क्या कहते हैं? टेगमिना। और ई जो है वो इसमें क्या है? एनल सरसाई है। तो इसके हिसाब से ए बी सी में आप देख लेंगे कि प्रोथोरेक्स, मीजोथोरेक्स एंड मेटाथोरेक्स कहाँ है। ए प्रोथोरेक्स, मीजोथोरेक्स, मेटाथोरेक्स, यहाँ तक समझ में आ गया। उसके बाद डी ये क्या है? टेगमिना, फोर विंग, और ई जो है वो एनल सरसाई है। तो ये इनके अंदर करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा इसका? थर्ड आंसर इसका करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद इसमें भी आप देख रहे हो भी प्रोथोरेक्स, मीजोथोरेक्स, मेटाथोरेक्स है, टेगमिना है, लेकिन ये एनल स्टाइल दे रखा है यहाँ। एनल स्टाइल जो है उसकी जगह क्या होता है? एनल सरसाई है ये, जो दोनों के अंदर प्रेजेंट होता है, समझ रहे हैं ना। तो ये इनके अंदर सेगमेंटेड स्ट्रक्चर है ये, तो एनल सरसाई है। एनल स्टाइल जो है वो केवल मेल कॉकरोच के अंदर होती है, वो भी कौन सी स्टर्नाइट से? नाइन्थ स्टर्नाइट से अराइज होकर आती है। तो ये इनके अंदर करेक्ट जो है वो लेबलिंग थर्ड हो जाएगी इसकी, एनल सरसाई। क्लियर यहाँ तक? क्योंकि अगर एनल स्टाइल होता तो क्या होना चाहिए था, अगर इसमें करेक्ट आप फोर्थ को माने तो क्या होना चाहिए, यहाँ एनल स्टाइल अगर शो कर रहे हो तो एनल सरसाई जो है वो हंड्रेड परसेंट फिर इसमें होनी होनी चाहिए थी। क्लियर यहाँ तक? एक ही दे रखा projection abdominal, last abdominal segment में, इसका मतलब क्या प्रेजेंट है वो, वो एनल सरसाई है। ठीक है, करेक्ट आंसर क्या जाएगा, थर्ड हो जाएगा। क्लियर। उसके बाद है एटी टू, एटी टू में आप देखें इसमें in cockroach which of the following is a correct sequence of segment in each walking leg. प्रत्येक चलन टांग में खंडों के सही क्रम जो है वो क्या रहेगा, उसमें खंडों का कौन सा क्रम जो है वो इसमें सही रहेगा। सबसे पहला जो है वो टांगों के अंदर कौन सा रहता है अभी, जो बॉडी पार्ट से जो है या बॉडी वॉल के साथ कनेक्ट होता है वो कोक्सा होता है। उसके बाद इसमें छोटा सा पार्ट ट्रोकेंटर होगा, ट्रोकेंटर के बाद जो है वो इसमें ये कौन सा रहेगा, ये फीमर होगा, और फीमर के बाद इसकी इसमें टीबिया, और टीबिया के बाद जो है वो क्या रहेगा, टार्सस। ये इसके अंदर जो है वो टीबिया के बाद टार्सस। तो ये इनमें coxa, trochanter, femur, tibia and tarsus, ऐसे करके ये जो है वो पांच पार्ट होंगे जिनकी सीक्वेंस क्या रहेगी। सबसे पहले coxa, trochanter, femur, tibia and tarsus.
तो करेक्ट आंसर जो है वो क्या रहेगा इसका? फर्स्ट आंसर जो है उसका करेक्ट हो जाएगा, coxa, trochanter, femur, tibia and tarsus. Clear? उसके बाद देखें कोक्सा, फीमर, ट्रोकेंटर पहले आ गया, फिर femur, coxa, correct answer first हो जाएगा। क्लियर? उसके बाद देखें 83, 83 में दे रखा है, 83 in Periplaneta americana the oothecal capsule is secreted by. Periplaneta americana में ऊथिकल जो कैप्सूल है वो किससे बना होता है, या ऊथिका की जो फॉर्मेशन होती है वो किससे होती है? ऊथिका की formation spermatheca, collateral gland, mushroom gland, phallic gland, किससे बनती है? कोलेटीरियल ग्लैंड या संपार्श्विक ग्रंथि जो है वो इनके अंदर ऊथिका की फॉर्मेशन करती है। क्लियर यहाँ तक? करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा? सेकंड इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्लियर? उसके बाद आप देखें 84, question number 84, find out odd one with reference to foregut of cockroach. Cockroach के फोरगट के संबंध में या अग्रांत्र के संबंध में जो है वो विषम को पहचानिए। प्रोवेंट्रिकुलस किसका पार्ट है? फोरगट का पार्ट है। प्रोवेंट्रिकुलस या गिजार्ड जो है वो फोरगट का पार्ट है। क्रोप फोरगट का पार्ट है। इसोफेगस फोरगट का पार्ट है। इलियम ये हिंडगट का पार्ट है। तो ये इसमें ओड वन देखना है आपको, सबसे विषम देखना है। तो बाकी सारे फोरगट के पार्ट है, ये किसका पार्ट है? हिंडगट का पार्ट है। फोर्थ आंसर इसका करेक्ट हो जाएगा। क्लियर? उसके बाद आप देखें 85, क्वेश्चन नंबर 85 में इसमें दिया हुआ है match the column and choose the correct answer. Column को मैच करते हुए करेक्ट आंसर जो है वो आपको देखना है इसका। तो इसमें देखिए आप Malpighian tubules 100 to 150 yellow coloured filamentous structure. Clear? Male phallomere क्या होंगे? Chitinous asymmetrical structure. Alary muscles क्या होंगी? सर्कुलेशन ऑफ हीमोलिम्फ, हीमोलिम्फ के सर्कुलेशन में हेल्प करती हैं। Vagina a single median oviduct, vagina क्या है? सिंगल मीडियन ओविडक्ट होंगी। इसके अकॉर्डिंग जो है वो आप देखिए, फर्स्ट ए के साथ सेकंड, बी के साथ फोर्थ, ए के साथ सेकंड, बी के साथ फोर्थ, सी के साथ, ए के साथ सेकंड, बी के साथ फोर्थ, सी के साथ थर्ड, सी के साथ थर्ड और डी के साथ फर्स्ट। क्या आ जाएगा आंसर? थर्ड आंसर जो है वो इसका करेक्ट हो जाएगा। फोर्थ, सॉरी, ए के साथ सेकंड, सेकंड हो गया, फोर्थ हो गया, उसके बाद थर्ड हो गया और फर्स्ट हो गया। करेक्ट आंसर थर्ड हो जाएगा इसका। क्लियर। उसके बाद आप देखें क्वेश्चन नंबर 86, 86 में इनमें find out the incorrect match with reference to location of structure in cockroach. Cockroach में अंगों की सही लोकेशन के अकॉर्डिंग जो है, तो इसमें गलत लोकेशन के अकॉर्डिंग आपको पहचानना है, इनकरेक्ट मैच देखना है जहां सही लोकेशन उसकी नहीं हो। टेस्टिस वृषण की स्थिति 4 टू 6 एब्डोमिनल सेगमेंट, 4 से छठे उदरीय खंड में होती है। Ovaries second to sixth abdominal segment, दूसरे से छठे खंड में होती है, सही है ये भी, तो ये करेक्ट मैच है, ये भी करेक्ट मैच है। Mushroom gland six to seventh abdominal segment, ये भी करेक्ट मैच है। Spermatheca seventh and eighth abdominal segment, ये इनकरेक्ट है। कहाँ होती है ये? इनके अंदर जो है वो लगभग सिक्स्थ सेवेंथ एब्डोमिनल सेगमेंट में ही, जहां दोनों ओविडक्ट आ रही हैं, तो दोनों ओविडक्ट आके एक कॉमन ओविडक्ट बना रही हैं, जिसको मीडियन ओविडक्ट को ही वेजाइना कहते हैं, उसी वेजाइना के अंदर स्पर्मेथिका प्रेजेंट होती है। तो वो कहाँ होती है? वो सिक्स टू सेवेंथ सेगमेंट में ही प्रेजेंट होती है। तो करेक्ट आंसर, करेक्ट जो है उसकी जगह क्या आना चाहिए? सिक्स सेवेंथ एब्डोमिनल सेगमेंट आना चाहिए। तो ये स्पर्मेथिका वाला जो है वो इसके लिए इनकरेक्ट मैच ही है। क्लियर। फोर्थ जो है वो आंसर करेक्ट हो जाएगा। सेवेंटी, इसमें एटी सेवन, एटी सेवन क्वेश्चन है। The given diagram is of female reproductive system in cockroach with some labelling, which labelled structure represent vagina of cockroach. इनमें से कौन सी संरचना जो है वो कॉकरोच में वेजाइना को शो करती है? तो वेजाइना को शो करने वाली ये तो है स्पर्मेथिका, ए क्या हो गई इसमें? Spermatheca, B ovarioles, C oviduct, D vagina, D common oviduct है ना, ये ये वेजाइना या कॉमन ओविडक्ट हो गई, और ई जो है वो इसकी कोलेटीरियल ग्लैंड या समपार्श्विक ग्रंथि है। करेक्ट जो है वो आपको क्या देखना है, वेजाइना को इनमें से कौन सा रिप्रेजेंट कर रहा है। तो वेजाइना के लिए जो है वो करेक्ट क्या है, डी जो है वो वेजाइना के लिए करेक्ट होगा। तो ये इसमें जो है वो डी वेजाइना के लिए करेक्ट आपको छांटना है। तो वेजाइना के लिए करेक्ट जो है वो क्या रहेगा, ये इनके अंदर जो है वो वेजाइना के लिए करेक्ट सेकंड हो जाएगा डी। क्लियर यहां तक? तो ये इनमें डी वेजाइना को रिप्रेजेंट कर रहा है, तो करेक्ट आंसर सेकंड हो जाएगा। उसके बाद आप देखें अट्ठासी, अट्ठासी में दे रखा है Which type of mouth parts found in cockroach? Cockroach में निम्न में से किस प्रकार के मुखांग पाए जाते हैं? तो पहला है सकिंग एंड पियर्सिंग टाइप, गलत है। किस टाइप के होते हैं भाई? कॉकरोच के अंदर जो माउथ पार्ट्स होते हैं वो बाइटिंग एंड चेविंग टाइप के होते हैं। तो काटने और चबाने वाले जो है वो जो मुखांग होते हैं, इसलिए इनमें करेक्ट आंसर जो है वो क्या जाएगा? बाइटिंग एंड चेविंग टाइप होंगे। क्लियर? तो करेक्ट आंसर क्या रहेगा? सेकंड। उसके बाद आप देखें क्वेश्चन नंबर 89, 89 में how many sclerites are present in abdominal part of adult cockroach. Adult cockroach के एब्डोमिनल पार्ट में कितने स्क्लेराइट्स है वो प्रेजेंट होंगे? तो एब्डोमिनल पार्ट में आपको ये देखना है कि एडल्ट कॉकरोच के एब्डोमिनल पार्ट में या वयस्क कॉकरोच के उदरीय भाग में कितने खंड होते हैं, ये इनमें 10 सेगमेंट होते हैं और प्रत्येक सेगमेंट पे कितने स्क्लेराइट होते हैं? 4 स्क्लेराइट होते हैं। एक टर्गाइट डोर्सल में, एक स्टर्नाइट वेंट्रल में और दो प्लूराइट लेटरल में। तो एक में कितने होते हैं? 4 सेगमेंट, ए, 4 स्क्लेराइट। टोटल क्या पूछा है? How many sclerites are present in abdominal part of adult cockroach? Adult cockroach के एब्डोमिनल पार्ट में तो 10 सेगमेंट पे कितने होंगे? 10 इंटू 4 कितने हो जाएंगे? 40 स्क्लेराइट्स। तो करेक्ट आंसर क्या आना चाहिए? थर्ड आ जाएगा, 40 स्क्लेराइट्स जो है वो इस पे प्रेजेंट होंगे। क्लियर यहां तक? तो थर्ड आंसर इसका करेक्ट आंसर होगा। कितने होंगे? 40 स्क्लेराइट्स इस पे प्रेजेंट होंगे। उसके बाद देखें क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, eh, 90, in which of the following statements are incorrect for ootheca in cockroach? इनमें से कॉकरोच की ऊथिका के संदर्भ में निम्न में से कौन सा कथन गलत है? इनकरेक्ट आपको बताना है कि इनकरेक्ट स्टेटमेंट कौन सा है इसके लिए। It is about 8 millimetre long capsule, correct statement. On an average female cockroach produce 14 to 16 ootheca, ये इनकरेक्ट है। ऊथिका जो है उसमें अंडों की संख्या 14 टू 16 होती है। ऊथिका में फर्टिलाइज्ड एग की नंबर है वो 14 टू 16 होती है, लेकिन ऊथिका जो एवरेज ऊथिका फॉर्मेशन करती है एक फीमेल वो कितने करती है? 9 टू 10 ऊथिका जो है वो एवरेज फॉर्मेशन होती है। एक लाइफ में एक कॉकरोच जो है वो अपनी लाइफ में 9 टू 10 ऊथिका फॉर्म कर सकता है, तो ये इनकरेक्ट हो गया। It is dark reddish to blackish brown capsule, ये भी करेक्ट है। They are dropped और glued to a suitable surface, ऐसी जगह पे इनको छोड़ देते हैं जहां पे जो निम्फ इससे प्रोड्यूस होंगे उनको पर्याप्त पोषण या उनको जो है वो अप्रोप्रिएट फूड जो है वो मिल सके। क्लियर यहाँ तक? तो प्रॉपर फीडिंग के लिए उनको ऐसी जगह पे छोड़ देंगे, ये भी करेक्ट है। तो इनकरेक्ट क्या होगा इसमें? 9 टू 10 ऊथिका की बजाय क्या दे रखा है इसमें? 14 टू 16 ऊथिका की फॉर्मेशन कर रही है, ये गलत है इसका। क्लियर यहाँ तक? तो करेक्ट आंसर सेकंड हो जाएगा।
उसके बाद आप देखें 91, 91 दे रखा है, जिसमें which of the following genital organs are found in anterior part of genital pouch in female. क्या दे रखा है, कौन सा निम्न में से कौन सा जननिक अंग are found in anterior part of genital pouch in female. Female की मादा के जेनाइटल पाउच में, ब्रूड पाउच में इनमें से कौन से जेनाइटल ऑर्गन्स जो है वो प्रेजेंट होते हैं। पहला फीमेल गोनोपोर, ये प्रेजेंट होता है, सही है। स्पर्मेथिकल पोर, ये भी प्रेजेंट होता है। फैलिक डक्ट ये फीमेल के अंदर नहीं होती। फैलिक डक्ट किसमें होती है, ये मेल के अंदर पाई जाती है। और उसके बाद दे रखा है opening of collateral gland, collateral gland की ओपनिंग भी होती है इसमें, संपार्श्विक ग्रंथि का छिद्र है वो भी इसमें पाया जाता है। इसका मतलब इसके जेनाइटल पाउच के अंदर जो है वो कौन कौन से होंगे इसके इंटीरियर पार्ट में, ए होगा, बी भी होगा, सी नहीं होगा, डी होता है। तो ए बी एंड डी, इसका मतलब सेकंड आंसर जो है वो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्लियर। उसके बाद आप देखें 92, 92 में दे रखा है, 92 है which part of the alimentary canal does not lined by cuticle in cockroach. ऐसे कॉकरोच की आहारनाल में कौन सा पार्ट जो है वो क्यूटिकल से लाइंड नहीं होता। तो ध्यान होगा भी आपको फोरगट और हिंडगट ये कंप्लीटली क्यूटिकल से लाइंड होते हैं, केवल मिडगट वाला जो पार्ट होता है उस पर क्यूटिकल की लाइनिंग नहीं होती। तो करेक्ट आंसर जो है वो क्या आना चाहिए इसमें, मिडगट पर जो है वो क्यूटिकल की लाइनिंग नहीं होती, तो थर्ड आंसर इसका करेक्ट हो जाएगा। उसके बाद आप देखें 93, 93 में how many site of cuticle in gizzard form cuticular teeth for grinding of food. Gizzard के अंदर क्यूटिकुलर टीथ है वो कितनी जगह पे क्यूटिकल जो है वो क्यूटिकुलर टीथ बनाती है। ध्यान होगा भी आपको गिजार्ड में इस टाइप से बाहर की तरफ तो सर्कुलर मसल्स की लेयर होती है ये, तो बाहर सर्कुलर मसल्स की लेयर होगी और इसके अंदर की तरफ जो क्यूटिकल है वो कितने टाइप के वो बनाएँगे, अंदर जो क्यूटिकल है वो इसमें इस टाइप से क्यूटिकल है वो क्यूटिकुलर टीथ बनाती हैं। ये 6 जगह टाइम जो है वो इनमें इस टाइप से अंदर की तरफ इन्वेजिनेट होकर क्यूटिकुलर टीथ बनाती हैं। क्लियर यहाँ तक? तो 6 जो क्यूटिकुलर टीथ बन रहे हैं 6 साइड पर ये अंदर की तरफ जाके क्यूटिकुलर टीथ बना रही हैं। तो ये इनके अकॉर्डिंग जो है वो क्या होगा, इसमें करेक्ट आंसर जो है वो क्या आ जाएगा, इसका थर्ड आ जाएगा। 6 साइड पे जो है वो क्यूटिकुलर टीथ बनती है। क्लियर यहाँ तक? तो ये इनमें थर्ड आंसर इसका करेक्ट हो जाएगा। उसके बाद आप देखें 94, 94 में 94 है the brain in cockroach represent by supraesophageal ganglion which supplies nerve to. Brain in cockroach, cockroach का मस्तिष्क जो है वो क्या कर रहा है? कॉकरोच का मस्तिष्क जो है वो सुप्राइसोफेजियल गैंग्लियन से रिप्रेजेंट होता है। तो कॉकरोच का मस्तिष्क अधिग्रसिका गुच्छक द्वारा निरूपित किया जाता है जो तंत्रिकाओं को भेजता है। तो ब्रेन रिंग से या सेरिब्रल गैंग्लियन है वहां से जो नर्व सप्लाई होती है वो कहाँ कहाँ होती है? एंटीना में, कंपाउंड आई में और लेब्रम में। तीन पेयर जो है वो अराइज होगी, जो कहाँ कहाँ जाएगी? एंटीना, कंपाउंड आई और लेब्रम में। तो इनमें इसके अकॉर्डिंग जो है वो क्या जाएगा? सेकंड आंसर इसका करेक्ट हो जाएगा, एंटीना एंड कंपाउंड आई। समझ में आ गई? तीन पेयर होती हैं जो एंटीना, कंपाउंड आई और लेब्रम में जाती है। एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग दो बता रखी हैं, एक तो एंटीना में जाती है और कंपाउंड आई में जाती है। तो उसके अकॉर्डिंग जो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा इसका? एंटीना एंड कंपाउंड आई हो जाएगा। क्लियर यहाँ तक? सेकंड ऑप्शन इसका करेक्ट हो गया। उसके बाद आप देखें क्वेश्चन नंबर 95, 95 में है match the following and choose the correct option with reference to Pheretima. Pheretima के संबंध में या केंचुए के संबंध में जो है वो इनमें से सही मैचिंग जो है वो आपको करवानी है। Choose the correct option. First दे रखा है हर्मेफ्रोडाइट। हर्मेफ्रोडाइट का मतलब होता है उभयलिंगी, जिनके अंदर टेस्टिस ओवरी सेम इंडिविजुअल में प्रेजेंट होती हो। तो हर्मेफ्रोडाइट को मैच करवाओगे तो किसके साथ हो जाएगा? सेकंड के साथ, testis and ovary in same animal. Direct development it means larva की फॉर्मेशन नहीं हो। Chemoreceptor sense for sense of chemical substances, fourth हो जाएगा। Blood gland in earthworm produce blood cells and haemoglobin. तो ये इनके अंदर जो है वो मैचिंग अगर करवाएंगे तो ए के साथ सेकंड, बी के साथ थर्ड, सी के साथ फोर्थ, सेकंड थर्ड फोर्थ और उसके बाद फर्स्ट। तो सेकंड थर्ड फोर्थ फर्स्ट, पहला ऑप्शन ही करेक्ट हो जाएगा मैचिंग के अकॉर्डिंग। क्लियर? ये सिंपल सिंपल से क्वेश्चन है भी अर्थवॉर्म के। उसके बाद आप देखें क्वेश्चन 96, 96 में इसमें दिया हुआ match the following and choose the correct option with reference to frog. ये इनमें फ्रॉग के संबंध में जो है वो कॉलम को मैच करते हुए जो है वो करेक्ट ऑप्शन को छांटना है। इनमें टच के लिए जो है वो कौन से सेंस ऑर्गन होते हैं? इनमें टच के लिए जो है वो सेंसरी पेपिला होते हैं। यहाँ पे ये सेंसरी पेपिला है, संवेदी पेपिला होते हैं ये। क्लियर यहाँ तक? उसके बाद स्मेल, स्मेल के लिए जो है वो होता है इनमें नेजल एपिथेलियम।
उसके बाद क्रेनियल नर्व, क्रेनियल नर्व जो है वो इनके अंदर किसका पार्ट है? पेरिफेरल नर्वस सिस्टम बनाएगी। और मेडुला ऑब्लोंगेटा, ये इनके अंदर मेडुला ऑब्लोंगेटा फोरामेन मैग्नम से बाहर आता है। मेडुला ऑब्लोंगेटा क्या होता है? ब्रेन का लास्ट पार्ट है जो स्कल के फोरामेन मैग्नम से जो ऑक्सीपिटल बोन में प्रेजेंट होता है उससे निकल के बाहर आएगा और स्पाइनल कॉर्ड में मॉडिफाइड हो जाता है। क्लियर यहाँ तक? तो इसके अकॉर्डिंग अगर हम देखें तो टच के लिए सेंसरी पेपिला, स्मेल के लिए nasal epithelium, cranial nerves peripheral nervous system बनाती है, मेडुला ऑब्लोंगेटा फोरामेन मैग्नम से बाहर निकलता है। ऑप्शन में क्या देखेंगे इसके साथ? थर्ड, फिर first, third first, second fourth. तो थर्ड फर्स्ट फिर fourth, third first, third first फिर फोर्थ, थर्ड फर्स्ट फोर्थ और सेकंड। चौथा ऑप्शन जो है वो करेक्ट हो जाएगा। ए के साथ थर्ड हो गया, बी के साथ फर्स्ट हो गया, सी के साथ, सी के साथ फोर्थ हो गया और डी के साथ फर्स्ट हो जाएगा। डी क्या है? मेडुला ऑब्लोंगेटा, इसके साथ डी के साथ सेकंड, सॉरी सेकंड हो जाएगा। तो ये फोर्थ ऑप्शन इसके लिए करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। तो आंसर क्या आ जाएगा इसका? फोर्थ हो जाएगा। उसके बाद आप देखें नाइन्टी सेवन, 97 में which of the following structure act as urinogenital duct in male frog. इनमें से which of the following structure act as urinogenital duct in male frog. नर फ्रॉग के अंदर, नर मेंढक में मूत्रोजनन वाहिनी के रूप में कार्य करती हैं। कौन सी डक्ट करेगी इनमें से? यूरेथ्रा, यूरेटर, यूरिनरी ब्लैडर और वासा एफरेंशिया। तो इनमें कौन सी होती है? यूरेटर जो है वो किसकी तरह काम करती है? यूरिनोजेनाइटल डक्ट की तरह काम करती है, क्योंकि आपको ध्यान होगा इस टाइप से जो इनके अंदर टेस्टिस है, ये इनके अंदर जो है वो क्या होगा इसके, ये इसमें जो है वो टेस्टिस कॉकरोच में, इसमें फ्रॉग में इस टाइप से जो टेस्टिस होता है, तो इस टाइप से टेस्टिस होगा। यहाँ से यूरेटर जो अराइज हो रही है, ये यूरेटर यहाँ इसके ऊपर जो है वो ध्यान होगा अभी आपको, टेस्टिस साथ में इसके अटैच होते हैं और यहाँ से ये अपने स्पर्म को इसी के अंदर रिलीज कर देते हैं। वो स्पर्म किसमें आ जाएगा? यहाँ से इसकी बीडर कैनाल में, ये स्पर्म जो है वो यहाँ से किसमें आ जाएंगे? किडनी के अंदर जो है वो इसकी बीडर कैनाल में आ जाएंगे और बीडर कैनाल से इसमें आएंगे ये यूरेटर में। तो ये यूरेटर जो है वो अपने आप में क्या है, यूरिन को भी एलिमिनेट कर रही है और उसके साथ साथ बीडर कैनाल से जो स्पर्म आएंगे उनको भी ट्रांसपोर्ट कर रही है। तो दोनों का ट्रांसपोर्टेशन जो है वो इससे होता है। इसका मतलब ये यूरेटर किसकी तरह काम कर रही है इनमें, एक यूरिनोजेनाइटल डक्ट की तरह या मूत्रोजनन वाहिनी के रूप में कार्य करती हैं। क्लियर? इसके बाद आप देखें नेक्स्ट नेक्स्ट है 98, 98 में earthworm are known as friends of farmer because, earthworm को, केंचुए को किसानों का मित्र कहा जाता है क्योंकि फर्स्ट है they make the soil porous, मिट्टी को छिद्रित कर देते हैं। इंक्रीज सॉइल फर्टिलिटी, इसकी फर्टिलिटी को भी इंक्रीज करते हैं, ये भी करेक्ट है। उसके बाद है larger soil particles are grind up into finer ones, बड़े मिट्टी के कण हैं उनको छोटे छोटे कणों में तोड़ देते हैं, पीस देते हैं, ये भी करेक्ट है। They neutralizes humic acid present in the soil, soil के अंदर जो ह्यूमिक एसिड होता है उसको न्यूट्रलाइज भी करते हैं। इन सभी तरीकों से जो है वो क्या करते हैं, जो मिट्टी है, सॉइल है, उसकी फर्टिलिटी को इंक्रीज करते हैं। तो क्या जाएगा, फ्रेंड ऑफ फार्मर जो है उसको क्यों कह रहे हैं, क्योंकि ये चारों स्टेटमेंट जो है वो इसके लिए सही है। तो इसमें earthworm are known as friends of farmer because, इन चारों कारण के कारण जो है वो इसको फार्मर का फ्रेंड या किसानों का मित्र कहा जाता है। क्लियर यहाँ तक? मिट्टी को पोरस भी बनाता है, फर्टिलिटी को इंक्रीज करता है, उसके अलावा छोटे बड़े कण जो होते हैं मिट्टी के उनको छोटे छोटे कणों में पीस देता है और ह्यूमिक एसिड को न्यूट्रलाइज भी करता है। ठीक है, तो चौथा इसमें जो है वो फर्स्ट आंसर करेक्ट हो जाएगा, इसके लिए चारों ही सही है। उसके बाद आप देखें 99, 99 में दे रखा है 99, the organ in earthworm which responsible for excretion and osmoregulation. Earthworm के अंदर जो है वो एक्सक्रीशन और ऑस्मो रेगुलेशन के लिए कौन सा ऑर्गन जो है वो रिस्पॉन्सिबल होता है, तो कौन से होते हैं इनमें, नेफ्रीडिया। क्योंकि आपको ध्यान होगा अभी एनेलिडा का main respiratory, sorry excretory organ जो है वो एनेलिडा में क्या होता है, नेफ्रीडिया जो है वो इनके मेन एक्सक्रीटरी ऑर्गन होते हैं जो एक्सक्रीशन में भी हेल्प करते हैं और इसके साथ साथ दूसरा जो है वो किसमें हेल्प करेंगे, एक्सक्रीशन के साथ साथ ये इनके ओस्मो रेगुलेशन में हेल्प करते हैं। तो सेकंड ऑप्शन जो है वो इसका करेक्ट हो जाएगा। उसके बाद आप देखें लास्ट क्वेश्चन नंबर 100, क्वेश्चन नंबर 100 है how many eggs produce by female frog at a time. एक मादा फ्रॉग के द्वारा एक समय में कितने अंडे दिए जाते हैं, तो 2500 से 3000 अंडे जो है वो मादा एक बार में दे सकती हैं। क्लियर, समझ में आ गया अभी? ये सारा जो है वो आपके पेपर का सॉल्यूशन है और इसमें लगभग सारा प्रयास जो है वो यही है कि आपके एनसीईआरटी का सेवेंथ चैप्टर कहीं भी एक सिंगल लाइन भी उसमें नहीं छुटी है, सारी का सारा चैप्टर है वो पूरा इसमें कवर हो रखा है। और अगर ढंग से इस पेपर को तैयार कर लें तब भी इस चैप्टर से अगर किसी तरह का क्वेश्चन आता है तो वो आप छोड़ के नहीं आओगे, वो आपका गलत नहीं होगा। Clear? All the best, bye.
हेलो बच्चों, my self Sandeep Chaudhary. आज हम Bio-Chem डीटीएस उसका फोर्थ पेपर है, उसको हम सॉल्व करेंगे। देखिएगा केमिस्ट्री के पेपर के अंदर केमिकल इक्विलिब्रियम और एटॉमिक स्ट्रक्चर है, इसके बारे में पेपर था। देखिएगा फर्स्ट क्वेश्चन आपको दिया हुआ है, the oxidation of SO2 by O2 to SO3 is an exothermic reaction. The yield of SO3 will be maximum if। क्या दिया हुआ आपको? SO3 का O2 द्वारा SO3 में ऑक्सीकरण एक ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया है, तो SO3 की अधिकतम लब्धि कब होगी, उसके लिए क्या कंडीशन होगी? तो हम ये जानते हैं, देखिएगा हम ये जानते हैं SO2 है, इसको रिएक्ट करवाते हैं हम O2 के साथ में, तो यहां पर फॉर्मेशन होगा हमारे पास में, जानते हैं किसका फॉर्मेशन हो जाता है, SO3 gas है, इसका फॉर्मेशन होता है। यहां पर फॉर्मेशन हुआ SO3 gas, इसका फॉर्मेशन हुआ। अब आपको ये देखा ये वाली रिएक्शन कैसी रिएक्शन है, एक्सोथर्मिक रिएक्शन है, यानी यहाँ पे डेल्टा एच है, डेल्टा एच है वो आपके पास में क्या होगा, नेगेटिव। एक्सोथर्मिक रिएक्शन के लिए हम जानते हैं। फिर देखो एक्सोथर्मिक रिएक्शन के लिए रिक्वायर्ड कंडीशन क्या होती है for product formation. Product formation के लिए रिक्वायर्ड कंडीशन क्या होती है, एक्सोथर्मिक रिएक्शन के लिए होती है लो टेम्परेचर। तो एक्सोथर्मिक रिएक्शन है तो हमारा टेम्परेचर क्या होना चाहिए, लो टेम्परेचर, यानी ताप को क्या करना पड़ेगा, टेम्परेचर को लो करना पड़ेगा। दूसरा देखो प्रेशर के टर्म्स में भी पूछा गया है यहां पर, तो देखो हम ये जानते हैं प्रेशर को इंक्रीज करने पर equilibrium shifted towards lesser number of mole. जब हम प्रेशर को इंक्रीज करते हैं तो हमारा इक्विलिब्रियम है वो कम मोलों की तरफ शिफ्ट हो जाता है। इधर मोल देखोगे आप one plus half three by two mole है, और इधर कितना मोल है, वन मोल। तो हमने प्रेशर को इंक्रीज किया, तो प्रेशर को इंक्रीज करने पर इक्विलिब्रियम किधर शिफ्ट होगा, लेस नंबर ऑफ मोल की तरफ, यानी कौन सी डायरेक्शन में शिफ्ट हो रहा है, फॉरवर्ड डायरेक्शन। It means condition क्या होगी, टेम्परेचर तो हमारा क्या होना चाहिए, लो, टेम्परेचर लो होना चाहिए, और प्रेशर हमारा क्या होना चाहिए, हाई, तब SO3 इसकी यील्ड ज्यादा बनेगी। तो देखो पहला क्या, ताप को बढ़ाकर, गलत हो गया। दूसरा देखो ताप को घटाकर, लो टेम्परेचर, ताप को घटाकर और दाब को बढ़ाकर, तो कौन सा सही होगा, सेकंड वाला। क्लियर हुआ? नेक्स्ट देखिएगा, अब नेक्स्ट वन देखिएगा, नेक्स्ट पे आते हैं। ये देखा for the reaction S2 plus I2 change in 2HI, equilibrium constant Kp change with. अभिक्रिया दे रखी है S2 plus I2 change in 2HI, साम्य स्थिरांक केपी किसके द्वारा परिवर्तित होगा, केपी है वो किसके द्वारा परिवर्तित होगा, ये पूछा गया है। तो बेटा हम ये पढ़ते हैं केपी है वो सिर्फ और सिर्फ किससे इफेक्ट होता है, टेम्परेचर से, यानी इक्विलिब्रियम कांस्टेंट है वो सिर्फ और सिर्फ किससे चेंज हो सकता है, टेम्परेचर से चेंज हो सकता है, बाकी उस पर किसी का कोई इफेक्ट नहीं पड़ता। तो कौन सा होगा, टेम्परेचर का, फोर्थ, फोर्थ ऑप्शन। क्लियर हुआ? नेक्स्ट देखिए, अब देखिए आगे नेक्स्ट रिएक्शन हमें दे रखी है, दी हुई अभिक्रिया के लिए A two plus four B, B two change in two A B. देखो ये अभिक्रिया दे रखी है इन द रिएक्शन, ये वाली रिएक्शन आपको गिवन है A two plus four B two और ये कन्वर्ट हो रहा है टू ए बी के अंदर। सभी गैसेस रिएक्टेंट और प्रोडक्ट है। कंडीशन क्या दे रखी है, delta H less than zero, delta H less than zero, delta H less than zero, it means delta H क्या होगी आपकी नेगेटिव, डेल्टा एच नेगेटिव होगी, it means कौन सी रिएक्शन होगी आपकी एक्सोथर्मिक। आपकी रिएक्शन कौन सी होगी, एक्सोथर्मिक। और एक्सोथर्मिक रिएक्शन के लिए टेम्परेचर की कंडीशन में रिक्वायर्ड कंडीशन क्या होती है, लो टेम्परेचर। तो यहां पर तो क्या होना चाहिए आपके पास में, लो टेम्परेचर, टेम्परेचर की कंडीशन तो ये लो टेम्परेचर। फिर वैसे ही प्रेशर की कंडीशन भी गिवन है और हम ये जानते हैं प्रेशर इंक्रीज करने पर with increasing pressure equilibrium shifted towards less number of mole. Pressure को इंक्रीज करने पर इक्विलिब्रियम किधर शिफ्ट होगा, लेस नंबर ऑफ मोल की तरफ। तो यहां पे देखो कितने मोल है, 5 मोल, और इधर कितने मोल है, 2 मोल। तो यहां पर मोर मोल है, उधर लेस मोल है। तो प्रेशर इंक्रीज करने पर इक्विलिब्रियम कौन सी डायरेक्शन में शिफ्ट होगा, फॉरवर्ड डायरेक्शन में। फॉरवर्ड डायरेक्शन है, इसके अंदर शिफ्ट हो जाएगा। क्लियर हुआ? तो कंडीशन क्या होगी, low temperature and high pressure. कहां पर आ रहा है, low temperature and high pressure. Low, आगे क्या दे रखा, high temperature and low pressure, low temperature and low pressure, high temperature and high pressure. तो कौन सा होगा, न्यून दाब तथा उच्च दाब, न्यून ताप तथा उच्च दाब। क्लियर हुआ? आगे देखिएगा नेक्स्ट वन, निम्नलिखित में से किस अभिक्रिया के लिए केपी और केसी का मान बराबर होगा? For which of the following reaction KP equal to KC. KP और केसी की वैल्यू कब इक्वल होती है, हम ये जानते हैं केपी इक्वल टू होता है केसी आरटी की पावर डेल्टा एन, और यहां पर डेल्टा एन जी भी लगा सकते हो, प्रोडक्ट माइनस रिएक्टेंट, गैस की प्रोडक्ट माइनस रिएक्टेंट। तो हम ये जानते हैं कि डेल्टा एन जी है, इसकी वैल्यू अगर आपके पास में जीरो, तो यहां पर किसी पर भी पावर जीरो होती है उसकी वैल्यू कितनी होगी, वन। तो यहाँ पे इस कंडीशन में आपके पास में क्या मिलेगा, KP becomes equal to KC. यहाँ पर केपी और केसी इसकी वैल्यू इक्वल होगी, जहां पर डेल्टा एनजी की वैल्यू कितनी आ रही है, जीरो। और हम ये जानते हैं डेल्टा एनजी है, डेल्टा एनजी ये होता है summation of N product minus summation of N reactant, product के गैस के मोल माइनस रिएक्टेंट के गैस के मोल। तो यहाँ पे देखो प्रोडक्ट में कितने गैस के मोल है, टू, रिएक्टेंट में भी कितने हैं, जीरो। तो यहाँ पर डेल्टा एन है, इस वाले केस में डेल्टा एन इसकी वैल्यू कितनी आ गई, जीरो। सेकंड वाले केस में देखोगे तो यहाँ पर थ्री है, इधर टू है, तो डेल्टा एन की वैल्यू कितनी आ जाएगी, वन। और यहाँ पर आप देखोगे डेल्टा एन है टू माइनस फोर कितना होगा, माइनस टू। यहाँ पे देखोगे टू माइनस वन, तो डेल्टा एन की वैल्यू कितनी होगी, वन।
तो केपी और केसी दोनों की वैल्यू इक्वल कब होती है? जब डेल्टा एनजी इसकी वैल्यू कितनी हो जाती है? जीरो। तो कौन सा सही होगा आपका? फर्स्ट वन, ठीक है। नेक्स्ट देखिएगा, अब देखो ये देखा, for the reaction PCl5 change in PCl3 plus Cl2, the forward reaction at constant temperature is favoured by, temperature को आपने कांस्टेंट रखा है तो फॉरवर्ड रिएक्शन हो किससे फेवर होगी? देखो क्या दे रखा है, दी गई अभिक्रिया PCl5 है, PCl5 है, ये किसके अंदर चेंज हो रहा है? PCl3 plus Cl2, इसके अंदर कन्वर्ट हो रहा है। तो निश्चित ताप पर अग्र दिशा में अग्रसित होने के पक्ष में शर्त क्या है? फॉरवर्ड डायरेक्शन में कैसे जाएगी? देखो पहला देखा, नियत आयतन पर अक्रिय गैस मिलाने पर, अगर कांस्टेंट वॉल्यूम पर इनर्ट गैस मिलाते हो तो कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा। नियत आयतन पर क्लोरीन गैस मिलाने पर, क्लोरीन गैस को ऐड करोगे तो रिएक्शन किधर जाएगी? Backward direction. हमें कौन से डायरेक्शन में पूछा? Favour to forward direction, forward direction के लिए हमें बात कर रखी है। फिर देखो थर्ड, नियत दाब पर अक्रिय गैस मिलाने पर, अगर आपने प्रेशर को कांस्टेंट किया और फिर इनर्ट गैस है उसको ऐड करते हैं तो कांस्टेंट प्रेशर पे ध्यान रखेंगे, कांस्टेंट प्रेशर के ऊपर इनर्ट गैस मिलाने पर equilibrium shifted towards more number of moles, अधिक मोल्स की तरफ शिफ्ट हो जाता है, यानी कौन सी डायरेक्शन में शिफ्ट होगा? फॉरवर्ड डायरेक्शन के। ठीक है, तो कौन सा हो? नियत दाब पर अक्रिय गैस मिलाने पर, introducing an inert gas at constant pressure. Clear? देखो फिर क्वेश्चन देखा, the ratio of KP upon KC for the reaction, दी हुई अभिक्रिया के लिए केपी और केसी का अनुपात क्या होगा? हम ये जानते हैं केपी इक्वल टू होता है केसी, केपी इक्वल टू होता है केसी आरटी की पावर डेल्टा एन जी, ये होता है। तो बेटा यहां पे देखो डेल्टा एन जी, केपी और केसी की रेशियो पूछा तो हम क्या लिखेंगे? KP upon KC equal to RT की पावर डेल्टा एन जी। और इस वाली रिएक्शन के अंदर हम देखें डेल्टा एन जी, डेल्टा एन जी होता है summation of N product minus summation of N reactant. Product में गैस के मोल माइनस रिएक्टेंट में गैस के मोल। प्रोडक्ट में गैस का कितना मोल है? वन। रिएक्टेंट में गैस के मोल कितने हो गए? हाफ। कितना बच गया मेरे पास में? One by two. तो देखो क्या आ गया आपके पास में, KP upon KC equal to RT की पावर डेल्टा एन, वो कितना? माइनस वन बाई टू। कौन सा ऑप्शन हो गया? फोर। ठीक है, नेक्स्ट देखिएगा, ये देखा four N H four H S, ये कन्वर्ट हो रहा है अमोनिया और S two, S two S में, और इसके लिए केपी की वैल्यू है 64 ATM square. Equilibrium pressure of mixture is, अभिक्रिया के लिए केपी की वैल्यू दे रखी है, तो मिश्रण के लिए साम्यावस्था दाब क्या होगा, साम्यावस्था पे टोटल दाब कितना होगा ये पूछा है। तो देखो रिएक्शन आपको क्या दे रखी है, अमोनियम हाइड्रोजन सल्फाइड, ये सॉलिड है, ये आपका कन्वर्ट हो रहा है अमोनिया के अंदर कन्वर्ट हो रहा है, और किसमें कन्वर्ट हो गया, एच टू एस में, ये गैस है। अब देखिए यहाँ पे बेटा इक्विलिब्रियम कंडीशन पे देखेंगे तो ये वाला तो सॉलिड है, इसका कोई फर्क नहीं पड़ेगा, इन दोनों की स्टाइकियोमेट्री सेम है, तो इसका प्रेशर अगर P बनेगा तो इसका प्रेशर भी कितना बनेगा, P। और Kp equal to क्या होता है, Kp equal to होता है partial pressure of product upon partial pressure of reactant. Product के अंदर ही गैस के मोल है, रिएक्टेंट तो आपका क्या दे रखा है, सॉलिड, तो हम क्या लिखेंगे, पार्शियल प्रेशर है इसका स्क्वायर, तो प्रेशर है वो किसके इक्वल, अगर रूट केपी, केपी की वैल्यू हमारे पास में कितनी गिवन है, 64, तो 64 है, इसका रूट कितना होगा, 8, तो पी है इसकी वैल्यू कितनी आ गई हमारे पास में, 8। और टोटल प्रेशर की बात करोगे, टोटल प्रेशर है वो इन दोनों का सम हो जाएगा, partial pressure of ammonia plus partial pressure of S two S, ये वाली वैल्यू कितनी है 8, ये वाली वैल्यू कितनी है 8, तो आपके पास में वैल्यू कितनी आ गई 16। तो टोटल प्रेशर आपके पास में कितना आएगा 16। कौन सा हो गया, सेकंड। नेक्स्ट देखिएगा, in which of the following case the reaction is near to completion, इनमें से कौन सी अभिक्रिया समाप्ति की ओर है। देखो कोई भी रिवर्सिबल रिएक्शन के लिए अगर कांस्टेंट आपको दे रखा हो तो कांस्टेंट क्या होता है, जैसे ये वाला रिएक्टेंट ही प्रोडक्ट में कन्वर्ट हो रहा है, ये फॉरवर्ड डायरेक्शन होता है और ये वाला क्या होता है बैकवर्ड डायरेक्शन। तो कोई भी कांस्टेंट लिखते हैं वो फॉरवर्ड और बैकवर्ड का रेशियो होता है या प्रोडक्ट और रिएक्टेंट का रेशियो होता है। तो जहां पर के की वैल्यू जितनी ज्यादा होगी उसमें प्रोडक्ट है वो उतना ही ज्यादा बनेगा, जहां पर कांस्टेंट की वैल्यू जितनी ज्यादा होगी वहां पर प्रोडक्ट है उसकी वैल्यू भी उतनी ज्यादा बनेगी, और जितना ज्यादा प्रोडक्ट बन रहा है इसका मतलब रिएक्टेंट उतना ही ज्यादा किसमें कन्वर्ट हो चुका प्रोडक्ट के अंदर। तो जहां पर के की वैल्यू प्लस पावर में जितनी ज्यादा होगी रिएक्शन उतनी फॉरवर्ड डायरेक्शन में जाएगी या कंप्लीशन की ओर जाएगी। तो यहाँ पे कौन सा हो गया, सबसे ज्यादा वैल्यू कौन सी होगी, सेकंड वन। आगे देखिएगा, आपको यहाँ पे दे रखी है the equilibrium constant for N2 plus O2 change in 2NO is K1, NO plus, uh, NO है ये कन्वर्ट हो रहा है half N2 plus half O2, इसके लिए कांस्टेंट क्या दे रखा है K2, K1 and K2 will be related as, दोनों को हम किस टाइप से रिलेट कर सकते हैं, तो देखिएगा कैसे रिलेट करेंगे हम, इन साम्य स्थिरांकों को रिलेट करना है। अब देखो पहले वाली रिएक्शन और सेकंड वाली रिएक्शन, ये दो रिएक्शन है हमारे पास में, इन दोनों रिएक्शन को हमें रिलेट करना है। कैसे किया, पहली वाली रिएक्शन को आपने सेकंड वाली रिएक्शन में क्या किया, रिवर्स कर दिया, उल्टा किया। और हम ये जानते हैं किसी भी रिएक्शन को उल्टा करने पर इक्विलिब्रियम कांस्टेंट है वो भी इनवर्स में चला जाता है। तो यहां पे देखो K2 है वो किसके बराबर आएगा, वन अपॉन के वन इसके बराबर होगा। फिर आपने इसको किससे मल्टीप्लाई कर दिया, वन बाई टू। तो किसी भी रिएक्शन को अगर किसी कोफिशिएंट से मल्टीप्लाई किया जाता है तो न्यू इक्विलिब्रियम कांस्टेंट उसकी पावर लगाने से मिलता है। तो यहां पे हम पावर कितना लगाओगे, वन बाई टू, ये हो गया वन बाई टू है। इसको पावर को मैं ऐसे भी तो लिख सकता हूं, इसको मैं अगर पावर को हटाऊं तो सामने वाले का रूट भी होगा ना वन बाई टू। तो अगर मैं इस पावर को हटाऊं तो सामने वाले का क्या ले लेते हैं, रूट ले लेते हैं हम, सॉरी ये रूट को हटाते हैं तो सामने वाले का क्या कर देते हैं हम, स्क्वायर कर देते हैं। तो हमारे पास में क्या आएगा, K two square equal to one upon K one, या इसको मैं ये भी तो लिख सकता हूं K one equal to one upon K two है इसका स्क्वायर। तो K one equal to one upon K two square कौन सा हो गया, फर्स्ट। क्लियर हुआ? आगे देखिए, अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। In the decomposition reaction of ammonia, ammonia इसकी डिकम्पोजिशन है, 2 mole of ammonia are introduced in the vessel of 1 litre at equilibrium, 1 mole of ammonia was left, the value of Kc will be. Ammonia की अपघटन अभिक्रिया में 1 लीटर के बर्तन में, 1 लीटर के पात्र में अमोनिया के 2 मोल डाले जाते हैं, साम्य अवस्था पर अमोनिया का 1 मोल शेष रहता है, तो केसी के मान की गणना करनी है। देखिएगा क्या होगा, टू एन एस थ्री ये कन्वर्ट हो रहा है एन टू के अंदर और थ्री एच टू। हम ये जानते हैं T equal to zero time पे, इनिशियली हम बात कर रहे हैं तो T equal to zero time पे बात करेंगे तो अमोनिया है, इसके कितने मोल थे, 2 मोल, और इसके कितने मोल है, 0 0। स्टाइकियोमेट्री की बात करें, इसकी स्टाइकियोमेट्री है 2, इसकी स्टाइकियोमेट्री 1, इसकी स्टाइकियोमेट्री 3। अब देखिएगा जब हम बात करेंगे इक्विलिब्रियम पे, जब हम चले जाते हैं इक्विलिब्रियम के ऊपर, तो इक्विलिब्रियम के ऊपर देखते हैं, देखो क्या होगा, इक्विलिब्रियम के ऊपर ये वाला डिसोसिएट होता है। मैं ये मान लेता हूं इसका एक्स मोल है, ये डिसोसिएट हुआ, अमोनिया का कितना मोल डिसोसिएट हुआ, एक्स। अगर इसका एक्स मोल डिसोसिएट होता है तो नाइट्रोजन का कितना फॉर्मेशन होगा, एक्स बाई टू, ये तो होगा, ये कितना होगा, एक्स बाई टू।
और हाइड्रोजन इसका कितना फॉर्मेशन होगा, three by two, three x by two. और देखो क्वेश्चन में क्या दे रखा है, at equilibrium 1 mole of ammonia was left. Equilibrium पे कितना अमोनिया लेफ्ट है, 1, यानी 2 माइनस एक्स है, 2 माइनस एक्स है वो किसके इक्वल आ रहा है, 2 माइनस एक्स है वो बेटा इक्वल किसके आ गया, 1 के। तो एक्स किसके इक्वल हो गए, एक्स कितना आया, 1। एक्स की वैल्यू आपके पास में कितनी आ गई, 1। अब कैलकुलेट करते हैं कैसे, देखिए केसी की बात करते हैं तो केसी इक्वल टू क्या होता है, प्रोडक्ट की कंसंट्रेशन अपॉन रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन। तो बेटा आपको ये देखो 1 लीटर दे रखा है, वॉल्यूम 1 लीटर दे रखा है, तो जो मोल का रेशियो होगा वो किसका रेशियो आ जाएगा, इसकी कंसंट्रेशन का रेशियो होगा। तो क्या होगा, वैसे होता ये नाइट्रोजन इसकी कंसंट्रेशन, हाइड्रोजन इसकी कंसंट्रेशन अपॉन अमोनिया की concentration. Stoichiometric coefficient are taken as power, इनकी पावर ले लेते हैं। तो नाइट्रोजन के देखो कितने मोल, एक्स की वैल्यू कितनी होगी आपके पास में, एक्स की वैल्यू है 1, तो ये वाला वैल्यू कितना आ गया 1 बाई टू, ये होगा 1 बाई टू। अमोनिया का तो बेटा कितना बचा हुआ है 1, तो 1 से डिवाइड करने पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। हाइड्रोजन का देखो कितना, थ्री बाई टू, ये कितना होगा थ्री बाई टू, पावर 3 हो गई, मैं 3 बार ही लिख देता हूं, three by two, three by two, three three जा नाइन, नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन, ये होगा 27, और ये कितना होगा 16, तो कितना होगा ऑलमोस्ट 1.7। तो यहां पर देखो वॉल्यूम अगर आपके पास में 1 लीटर दे रखा है, वॉल्यूम अगर बेटा आपके पास में 1 लीटर है तो आप डायरेक्ट उसको मोल की टर्म्स में इक्वेट कर सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट देखिएगा, SO3 is heated in close vessel, SO3 को ऐसे हीट किया गया, is established the vapour density of the mixture in which SO3 is as, uh, 50% dissociated as. SO3 को एक बंद पात्र में गर्म किया गया इस प्रकार से के रूप में स्थापित है। मिश्रण का वाष्प घनत्व क्या होगा जिसमें SO3 है वो कितना प्रतिशत वियोजित हो चुका है, 50% वियोजित हो चुका है। देखिएगा आपको ये गिवन है 2SO2 कितना हुआ, 2SO3, सॉरी ये किसमें जा रहा है, 2SO2 प्लस O2 के अंदर। 2 मोल से कितने मोल का फॉर्मेशन हो रहा है, 3। क्लियर हुआ? डेंसिटी से हमें रिलेट करना है। देखो डेंसिटी का फॉर्मूला क्या होता है हम ये जानते हैं, I equal to, I equal to होता है 1 plus N minus one into alpha.
डिग्री ऑफ डिसोसिएशन है, इससे रिलेट करते हैं। और ये होता है D theoretical upon D observe, D theoretical upon D observe, ये वैल्यू होती है। तो यहां से हम क्या लिख सकते हैं, यहां से हम ये लिख सकते हैं ना, क्या कैलकुलेट करना है, घनत्व तो कैलकुलेट करना। तो देखो ये मैं रिलेशन बना सकता हूं कि n minus one into alpha, one को उधर लेके गए तो माइनस में हो जाएगा, तो हमारे पास में क्या है, D theoretical upon D observe minus one. अब देखो एलसीएम ले लिया, क्या लिया, डी ऑब्जर्व, तो मेरे पास में क्या बचा, D theoretical minus D observe, और अल्फा इक्वल टू मैं लिखूंगा तो यहां पे क्या आ जाएगा मेरे पास में, n minus one, ये हो गया। तो मेरे पास में क्या है, अल्फा इक्वल टू क्या होगा, D theoretical minus D observe upon D observe into n minus one. देखिएगा आगे हमारे पास में देखो ये आया, तो इसको आगे देखते हैं, चलो यहीं पे बता देते हैं। यहां पे n किसको रिप्रेजेंट करता है, n represent किसको करेगा, इसको एक बार नोट कर लीजिए आप अगर साथ साथ में बना रहे तो। देखो यहां पे मैं बता देता हूं, n होता है वन मोल से डिसोसिएटेड अमाउंट होती है। तो यहां पे देखो टू मोल है, टू मोल से डिसोसिएट होने पर आपको कितने मोल की फॉर्मेशन हो रहा है, थ्री मोल्स। तो वन मोल के रेस्पेक्ट में आप देखोगे कि वन मोल के डिसोसिएशन से कितने मोल बनेंगे, थ्री बाई टू मोल, यानी वन पॉइंट फाइव मोल। ठीक है, इसको एक बार नोट कर लीजिए आप। देखो इसको मैं आगे बताता हूं। तो हमारे पास में अल्फा इक्वल टू क्या है, D theoretical minus D observe upon n minus one D observe, यह है। अल्फा मेरे पास में कितना गिवन है, फिफ्टी परसेंट, कितना होगा, zero point five zero. D theoretical, देखो हम ये पढ़ते हैं अणु भार बराबर दो गुणा वाष्प घनत्व, मॉलिक्यूलर वेट इक्वल टू होता है two into vapour density. Theoretical की बात कर रहे हैं तो वेपर डेंसिटी इक्वल टू क्या होगा, molecular weight divide by two, ये हुआ। मॉलिक्यूलर वेट देखो SO3 की हमें बात करनी है, सल्फर का कितना होता है थर्टी टू, सल्फर का होता है बेटा थर्टी टू, एक ऑक्सीजन का कितना आता हमारे पास में सिक्सटीन, तो यहां पे कितना होगा फोर्टी एट, तो कितना हुआ एटी। तो इसकी वेपर डेंसिटी है थ्योरेटिकल, वो क्या होगी एटी डिवाइड बाई टू, तो कितना बच गया हमारे पास में फोर्टी। तो देखिए मेरे पास में कितना आ गया, ये हुआ फोर्टी माइनस डी ऑब्जर्व, ये हमें कैलकुलेट करना है। एन एक मोल के डिसोसिएट होने से कितने मोल का फॉर्मेशन होता है, वो होता है आपका एन। और हम यहाँ पे देख रहे हैं टू एसओ थ्री का से फॉर्मेशन हो रहा है थ्री मोल का, तो वन से क्या होगा थ्री बाई टू या वन पॉइंट फाइव।
ये होता है 1.5 माइनस 1 डी ऑब्जर्व, क्रॉस मल्टीप्लाई करके सोल्व करो, ये वाली वैल्यू आती है आपके पास में 32। तो कौन सा सही होगा आपके पास में? फर्स्ट वाला। अब देखिए आगे, when ln K is plotted against, ln K is plotted against 1 by T using the van't Hoff equation, a straight line of endothermic reaction is expected with a slope equal to। देखो क्या दे रखा है, ln K और एक बटा टी के मध्य ग्राफ बनाया जाता है तो वांट हॉफ समीकरण की रेखा उष्माशोषी अभिक्रिया के लिए बनती है, सरल रेखा बनती है, तो उसकी ढाल क्या होगी? तो वांट हॉफ इक्वेशन से हम क्या पढ़ते हैं, ln K equal to होता है ln A minus delta H naught मान लेते हैं अपॉन आर टी। ग्राफ किसके बीच में प्लॉट कर रहे हैं, ln K versus one by T. इसको हमने रखा वाई एक्सिस पे तो ये वाई हो गया, ये वाला एक्स एक्सिस पे वन बाई टी, और इसके साथ में जिसका भी मल्टीप्लीकेशन होता है वो हमारा क्या होता है, स्लोप एम। एंडोथर्मिक रिएक्शन के लिए तो डेल्टा एच क्या होगा आपका, पॉजिटिव माइनस सी। तो आपका स्लोप है वो किसके इक्वल आएगा, minus delta H naught upon R. तो जो हमारा स्लोप आ रहा है वो स्लोप हमारा किसके इक्वल होगा, minus delta H naught upon R, इसके इक्वल होगा। कौन सा सही हुआ, सेकेंड वन। नोट कर लीजिए इसको, अच्छा क्वेश्चन है। अब देखो, for the gaseous reaction the equilibrium constant has the unit. दी हुई गैसीय अभिक्रिया के लिए साम्य स्थिरांक का मात्रक क्या होगा? देखो ये अभिक्रिया दे रखी है आपको, क्या अभिक्रिया दे रखी है, गैसीय रिएक्शन दे रखी है। तो यहाँ पे देखो हम ये जानते हैं यूनिट, यूनिट कंसंट्रेशन की टर्म्स में यूनिट क्या होती है, कंसंट्रेशन की पावर डेल्टा एन, ये होता है इक्विलिब्रियम कांस्टेंट की यूनिट। और कंसंट्रेशन क्या होता है, मोल पर लीटर, ये पढ़ते हैं मोल पर लीटर, इसकी पावर डेल्टा एन जी भी लिख सकते हो आप, गैस को लिया जाता है। प्रोडक्ट में गैस के कितने मोल है, 1, रिएक्टेंट में गैस के मोल कितने हैं, 2, तो 1 माइनस टू कितना बचा, माइनस वन। तो मेरे पास में वैल्यू क्या होगी, मोल लीटर माइनस वन। तो देखो मेरे पास में बेटा मोल तो क्या होगा इनवर्स में, और लीटर इनवर्स में था लेकिन साइन इनवर्स है तो ये क्या होगा, लीटर के अंदर हो गया, तो ये क्या लिखोगे इसको, लीटर मोल इनवर्स। और 1 लीटर वो किसके इक्वल होता है, 1 डेसीमीटर क्यूब के इक्वल होता है। तो इसको मैं ये भी लिख सकता हूं ना, decimetre cube 1 litre equal to होता है 1 decimetre cube, decimetre cube mole inverse. तो कौन सा होगा, second one, decimetre cube mole inverse.
आगे देखिए, एक अभिक्रिया दे रखी है, दी गई अभिक्रिया के लिए निम्न में से सही निरूपण है। ये आपको एक रिएक्शन दे रखी है, which one is the correct representation. तो यहाँ पे केपी केसी इन सब के रिप्रेजेंटेशन दे रखे हैं। तो इस वाले रिएक्शन के लिए देखते हैं हम, सबसे पहले बात करते हैं केसी लिखोगे आप या केपी लिख लेते हैं। तो केपी इक्वल टू क्या होता है, partial pressure of product upon partial pressure of reactant. सिर्फ गैसीय स्पीसीज को लेना, तो यहाँ पे सिर्फ गैस है, सॉलिड को तो इन्वॉल्व नहीं किया जाता। जब भी इक्विलिब्रियम कांस्टेंट लिखते हैं तो सॉलिड है उसको इन्वॉल्व नहीं करते। तो यहाँ पे क्या होगा, पार्शियल प्रेशर ऑफ S2 और जो भी स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट है उसकी पावर लगा दो। तो फर्स्ट वन सही है। कैसे लिखना हो तो कंसंट्रेशन की टर्म में लिखो, सॉलिड को वहां पे भी नहीं, नहीं लिखोगे तो वाटर है इसकी पावर कितनी लगा दोगे, 2। केपी और केसी को रिलेट करोगे तो क्या होगा, केपी इक्वल टू होता है केसी आरटी की पावर डेल्टा एन, और डेल्टा एन कितना होता है, प्रोडक्ट माइनस रिएक्टेंट के गैसीय मोल लेते हैं। तो प्रोडक्ट में कितने गैस के मोल है, 2, रिएक्टेंट में गैस के मोल कितने हैं, 0, तो कितना हो गया 2। तो फर्स्ट वन भी सही है, सेकंड वन भी सही है, थर्ड वन भी सही है, तो क्या होगा, ऑल ऑफ this, सभी सही। नेक्स्ट देखिए, if the concentration of hydroxide ion in the reaction, ये वाली रिएक्शन दे रखी है, is decrease by one upon four times, hydroxide ion है उसकी कंसंट्रेशन कितना डिक्रीज कर दिया, one by four, then equilibrium concentration of Fe plus three ion will increase by, देखो क्या दे रखा है, हाइड्रोक्स, यदि हाइड्रोक्साइड आयन की सांद्रता को 1/4 गुना कर दिया जाए तो Fe plus three के आयन की सांद्रता कितने गुना होगी। तो आपको पता है कंसंट्रेशन चेंज करने पर इक्विलिब्रियम कांस्टेंट उसके ऊपर कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा। तो यहाँ पे देखो, जैसे हम यहाँ पे कंसंट्रेशन दे रखी है तो कैसे लिखते हैं, Fe plus three इसकी कंसंट्रेशन, हाइड्रोक्साइड आयन है इसकी कंसंट्रेशन, और स्टोइकियोमेट्रिक ऑप्शन इसकी क्या लगा दोगे, पावर। अब हाइड्रोक्साइड आयन की कंसंट्रेशन है, इसको आपने कितना टाइम किया है, वन बाई फोर टाइम, ये रेशियो तो उतना ही रहा है, ये कितना वन बाई फोर टाइम कर दिया, यानी ये कितना होगा वन अपॉन फोर थ्री जा, फोर पर पावर थ्री है, फोर फोर जा फोर, अ, सिक्सटीन, और सिक्सटीन को फोर से मल्टीप्लाई करोगे कितना होगा सिक्सटी फोर, ये रेशियो मेंटेन रहेगा। तो अगर ये वाला वन अपॉन सिक्सटी फोर हुआ तो इसकी कंसंट्रेशन एफ ई प्लस थ्री, इसकी कंसंट्रेशन कितने टाइम होगी, सिक्सटी फोर टाइम, क्योंकि बेटा ये जितना कम होगा उतना ही टाइम ये बढ़ जाएगा, क्योंकि हम जानते हैं कंसंट्रेशन का इक्विलिब्रियम कांस्टेंट पे कोई इफेक्ट नहीं पड़ता है। नेक्स्ट देखिएगा, अब देखो, the equilibrium constant for a reaction is K, reaction उसका इक्विलिब्रियम कांस्टेंट है K, the reaction quotient is Q for the particular reaction, इसका रेशियो ये दे रखा है। तो इसका मतलब क्या हुआ, the reaction mixture will equilibrate to form more reactant species, यानी मोर रिएक्टेंट स्पीसीज बनाएगा, प्रोडक्ट स्पीसीज का फॉर्मेशन करेगा, इन सब के बारे में दे रखा है। यानी एक अभिक्रिया के लिए साम्य स्थिरांक का मान दे रखा है के, अभिक्रिया गुणांक आपको क्या दे रखा है क्यू, तो अभिक्रिया के लिए के अपॉन क्यू का मान तो कितना 0.33, इट मींस वैल्यू अगर 1 से कम आ रही है, इट मींस के और क्यू में किसकी वैल्यू ज्यादा है, Q is greater than K। और जहां पर भी इक्विलिब्रियम कांस्टेंट और रिएक्शन क्वोशेंट में क्यू की वैल्यू अगर ज्यादा हो गई तो रिवर्सिबल रिएक्शन फाइनली किसको अचीव करती है, इक्विलिब्रियम को अचीव करती है। तो कौन सी डायरेक्शन में जाएगी, बैकवर्ड डायरेक्शन। यानी वो रेशियो क्या आ रहा है, के और क्यू में किसकी वैल्यू ज्यादा होगी, क्यू की। देखो ये ध्यान में रखा करो, ये इक्विलिब्रियम है, ये वाली कंडीशन इक्विलिब्रियम मान लेते हैं। अगर के की वैल्यू इससे कम है या ज्यादा है, अगर कम है तब तो फॉरवर्ड डायरेक्शन में जाएगा, ज्यादा है क्यू की वैल्यू, ये तो इक्विलिब्रियम कांस्टेंट हो गया आपका। अगर क्यू की वैल्यू ज्यादा तो किधर जाएगा, बैकवर्ड डायरेक्शन में। अब देखो वैल्यू 1 से कम आ रही है, इट मींस क्यू की वैल्यू क्या होगी, ज्यादा, तो रिएक्शन कौन सी डायरेक्शन में जाएगी, बैकवर्ड डायरेक्शन में। और बैकवर्ड डायरेक्शन में क्या होता है, बैकवर्ड डायरेक्शन में जाएगी तो किसका फॉर्मेशन होगा, रिएक्टेंट का। यानी the reaction mixture will equilibrate to form more reactant species. तो अभिक्रिया मिश्रण साम्य प्राप्ति के लिए अधिक क्रियाकारक स्पीसीज का निर्माण करेगा। क्लियर है, यानी बैकवर्ड डायरेक्शन में आएगी। फिर देखो, a reversible reaction is one which, एक रिवर्सिबल रिएक्शन क्या होती है, जो दोनों दिशाओं में चलती है। रिएक्टेंट से प्रोडक्ट का भी फॉर्मेशन होता है और प्रोडक्ट से रिएक्टेंट का भी फॉर्मेशन होता है। तो ऐसी रिएक्शन जो बोथ डायरेक्शन में चलती है उनको हम क्या बोल देते हैं, रिवर्सिबल रिएक्शन। नेक्स्ट देखिएगा, देखो at a certain temperature only 50% HI is dissociate at equilibrium. The following reaction, the equilibrium constant for the reaction is, एक निश्चित ताप पर केवल 50% HI निम्नलिखित अभिक्रिया के अनुसार साम्यावस्था पर विघटित होता है। तो अभिक्रिया के लिए साम्यावस्था का स्थिरांक का मान होगा, साम्यावस्था स्थिरांक का मान होगा। देखिएगा जैसे ये रिएक्शन आपको दे रखी है 2HI, ये कन्वर्ट किसके अंदर होगी, H2 के अंदर, ये गैसियस स्पीसीज है, प्लस I2 के अंदर।
T equal to zero time पे हम बात करते हैं, इसका कितना मोल मान लिया वन, ये मान लिया वन, ये कितना है जीरो जीरो वन मान के कर लेता हूं। कितना डिसोसिएट हो रहा है fifty percent, one minus one alpha equilibrium पे, तो कितना हो गया वन से वन अल्फा यानी जीरो पॉइंट फाइव। अब स्टोइकियोमेट्री के अकॉर्डिंग अगर ये जीरो पॉइंट फाइव डिसोसिएट हो रहा है तो इसका कितना फॉर्मेशन होगा zero point five divide by two, इसकी स्टोइकियोमेट्री हाफ है इससे, जीरो पॉइंट फाइव डिवाइड बाई टू, या ये लिख सकते हैं ना जीरो पॉइंट टू फाइव, और ये भी कितना बनेगा जीरो पॉइंट टू फाइव। क्लियर हुआ? तो यहां पे देखो बात कर लेते हैं इक्विलिब्रियम कांस्टेंट क्या होता है, प्रोडक्ट अपॉन रिएक्टेंट है, इसका रेशियो। तो देखो प्रोडक्ट में कितना आ रहा है zero point two five into zero point two five, ये हुआ अपॉन रिएक्टेंट साइड में देखोगे तो कितना रिमेन है, वन से कितना डिसोसिएट होगा जीरो पॉइंट फाइव, तो कितना बच गया जीरो पॉइंट फाइव, तो जीरो पॉइंट फाइव है इसका स्क्वायर, जीरो पॉइंट फाइव है इसका स्क्वायर, पॉइंट से पॉइंट कैंसिल कर दो, कितना हुआ ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फाइव टू जा फिफ्टी, तो कितना बच गया one by two, one by two कितना होगा वन बाई फोर, और वन बाई फोर को हम क्या लिख सकते हैं zero point two five, zero point two five. तो कौन सा ऑप्शन हो गया फर्स्ट वन। आगे देखिएगा, अब देखिए ये दे रखा है if the equilibrium constant for the reaction N2 plus 3S2 change in 2NH3 at 750 Kelvin is 49, then the equilibrium constant for the reaction at the same temperature is। तो एक रिएक्शन दे रखी है जिसके लिए ये देखा दी गई अभिक्रिया के लिए साम्य स्थिरांक 750 में 49 है, तो इस वाली अभिक्रिया के लिए साम्य स्थिरांक क्या होगा? तो देखिए इसका साम्य स्थिरांक के है, उसकी वैल्यू हमारे पास में कितनी दे रखी है 49। अब यहाँ पे क्या किया है, रिएक्शन को जस्ट उल्टा किया है, नया इक्विलिब्रियम कांस्टेंट है वो मैंने मान लिया K2, तो मेरा K2 है वो किसके बराबर होगा, इक्वेशन को जस्ट इन्वर्स किया तो आपने भी उल्टा कर दिया इसको। फिर देखो कितने से मल्टीप्लाई किया, वन बाई टू से मल्टीप्लाई किया, तो न्यू इक्विलिब्रियम कांस्टेंट जिस कोएफिशिएंट से मल्टीप्लाई करते हैं उसकी पावर लगाने से मिलता है, तो कितना होगा वन बाई टू, ये कितना होगा one upon forty nine, power कितनी लगा दोगे वन बाई टू, यानी रूट करोगे तो कितना आ गया आपके पास वन बाई सेवन। ठीक है, आगे देखिएगा, अब देखो the relation between equilibrium constant KP and KC, साम्यावस्था स्थिरांक केपी और केसी में क्या संबंध है? तो क्या होता है हमारे पास में, ये जानते हैं केपी इक्वल टू होता है केसी आरटी की पावर डेल्टा एन। गैसेस स्पीसीज लेते हैं, एनजी भी लगा सकते हो, या डेल्टा एन का मतलब भी किससे लिया जाता है, डेल्टा एनजी से लेते हैं। तो कौन सा होगा, केपी इक्वल टू होगा केसी आरटी की पावर डेल्टा एनजी। नोट किया इसको। अब देखो आगे के क्वेश्चन करते हैं, देखिएगा निम्नलिखित में से कौन सा समूह आइसोडाइफर है? Which of the following pair is isodiaphers? Isodiaphers में क्या होता है, कंडीशन ध्यान रखनी है बस, बहुत सिंपल है। आइसोडाइफर, आइसोडाइफर में इक्वल होता है न्यूट्रॉन माइनस प्रोटॉन है, ये इक्वल होते हैं। न्यूट्रॉन माइनस प्रोटॉन है, ये आपको क्या मिलेंगे, सेम। फर्स्ट वन में देखो सिक्स कार्बन फोर्टीन, तो न्यूट्रॉन तो आपके पास में कितने हो गए, फोर्टीन माइनस सिक्स कितने हो गए, एट। फर्स्ट वाले ऑप्शन के लिए चलो अलग से लिखते हैं। न्यूट्रॉन प्रोटॉन तो कितने आपके पास में सिक्स है, न्यूट्रॉन आपके पास में गया फोर्टीन माइनस सिक्स कितने हो गए, एट। प्रोटॉन आपके पास में कितने, सिक्स, तो न्यूट्रॉन माइनस प्रोटॉन आपके पास में कितना होगा, टू। ये तो कार्बन के लिए होगा। ऐसे हम सोडियम के लिए जब कैलकुलेट करेंगे तो देखिएगा सोडियम के लिए बात करें तो सोडियम के लिए न्यूट्रॉन ए माइनस जेड होता है, तो ए माइनस जेड किया ट्वेंटी थ्री माइनस इलेवन कितना होगा, ट्वेल्व। प्रोटॉन एटॉमिक नंबर के इक्वल होते हैं इलेवन, तो न्यूट्रॉन माइनस प्रोटॉन कितना बन गया, वन। तो फर्स्ट वाला नहीं है। सेकंड पे ट्राई करते हैं, सेकंड वाला ऑप्शन देखिएगा, न्यूट्रॉन है उसकी वैल्यू आपके पास में कितनी होगी, ट्वेल्व, प्रोटॉन आपके पास में कितने, ट्वेल्व, तो न्यूट्रॉन माइनस प्रोटॉन कितने हो गए आपके पास, जीरो। और इसके लिए हमने कैलकुलेट किया था सोडियम के लिए, तो सोडियम वाले के लिए न्यूट्रॉन माइनस प्रोटॉन आपके पास में कितने आ रहे हैं, वन, तो ये भी इक्वल नहीं हुआ। अब आते हैं हम थर्ड ऑप्शन के ऊपर, 92 यूरेनियम 238, 90 थोरियम 234, इसको इरेज कर देते हैं। देखिए थर्ड वाले ऑप्शन पे जाते हैं, 92 यूरेनियम 238 और 90 थोरियम 234, न्यूट्रॉन होता है ए माइनस जेड 238 और इससे कितना माइनस करोगे 92, कितना बच गया हमारे पास में 146 न्यूट्रॉन। प्रोटॉन हमारे पास में कितने 92, तो इससे न्यूट्रॉन माइनस प्रोटॉन सॉरी यहाँ पे पहले न्यूट्रॉन कैलकुलेट करते हैं। न्यूट्रॉन क्या होता है? A minus Z, A minus Z calculate किया, आपके पास में कितना आ गया न्यूट्रॉन 146, प्रोटॉन आपके पास में कितने 92, ये हुआ 92, कितना हुआ 54। ऐसे देखो यहाँ पे न्यूट्रॉन ए माइनस जेड होता है, न्यूट्रॉन 234 माइनस 90 कितना हो गया 144। अब प्रोटॉन कितने इसके पास में 90, ये माइनस करो तो कितने आ गए आपके पास में 4 और 5। तो न्यूट्रॉन माइनस प्रोटॉन आप देख रहे हो इसके पास में 54 है, इसके पास में 54 है, तो कौन सा हो गया थर्ड। अगर इसमें देखोगे तो 6 माइनस 6 इसका कितना होगा 6 माइनस 6, न्यूट्रॉन तो कितने हो गए आपके पास में 6, प्रोटॉन भी कितने हैं 6, तो न्यूट्रॉन माइनस प्रोटॉन कितना होगा 0। इस वाले ऑप्शन में देखोगे तो न्यूट्रॉन कितना होगा 8, प्रोटॉन कितने 7, वैल्यू कितनी होगी 1, तो कौन सा ऑप्शन करेक्ट है थर्ड। क्लियर हो? और वैसे भी ध्यान रखना यहां पे देखो जब 92 यूरेनियम से, अ, ट्वेंटी, 92 यूरेनियम 238 से 90 थोरियम 234 है, इसका फॉर्मेशन हुआ है, तो यहाँ पे देखो जेड कितने से कम हो गया 2 से, ए कितने से कम हुआ 4 से, यानी किसका फो-, क्या रिलीज हुआ है यहाँ पर, किसका इमिशन हुआ है अल्फा पार्टिकल का। और जहां पर भी अल्फा पार्टिकल का इमिशन होता है वहां पर आइसोडाइफर्स का फॉर्मेशन होता है। देखो Rutherford's experiment on scattering of alpha particles showed for the first time that atom has, alpha कणों के प्रकीर्णन प्रयोग पर रदरफोर्ड के प्रयोग में पहली बार दिखाया गया कि परमाणु में क्या उपस्थित होती है। किसकी डिस्कवरी हुई थी इसके बेसिस पे? न्यूट्रॉन की, सॉरी न्यूट्रॉन की या न्यूक्लियस की या इलेक्ट्रॉन की या प्रोटॉन की। तो आपको याद है ना, देखो, अ, अल्फा पार्टिकल की बम्बार्डिंग की, तो जब सेंटर से कोई एटम जा रहा था वो जस्ट वापस आ रहा था, तो अल्फा पार्टिकल थे वो पॉजिटिव चार्ज पार्टिकल थे, और सेंटर में भी इसका मतलब क्या था, पॉजिटिव पार्टिकल थे, जिसको यहां पर क्या बोला गया था, न्यूक्लियस। यानी इसके बेसिस पे किसकी डिस्कवरी हुई थी, न्यूक्लियस की। अब देखिए आगे, on the basis of Bohr's model the radiation of the, the radius of the third orbit of an atom is, Bohr के मॉडल के आधार पर एक परमाणु की तीसरी कक्षा की त्रिज्या है, पहले की तुलना में कर रखी है, उसकी पहले से तुलना कर रखी है। देखो पहले कक्षक, कोई भी एटम मान लेता हूं मैं, अ, जैसे हाइड्रोजन मान लिया, जैसे मैं आर वन हाइड्रोजन की बात करूं, हाइड्रोजन के लिए तो क्या होता है 0.529, ये तो है ना 0.529 N square, N square upon Z.
तो फर्स्ट सेल की ये वाली होगी, एन की वैल्यू कितनी होगी आपके पास में 1, जेड की वैल्यू कितनी होगी 1। ऐसे देखो हाइड्रोजन या कोई भी एटम की बात कर लूं मैं, जैसे हाइड्रोजन यहां पे ले रहा हूं तो थर्ड की अगर मैं बात करूं तो थर्ड लिखा है यहां पर, तो मेरे पास में वो क्या आएगी 0.529 एन स्क्वायर। एन की वैल्यू थर्ड के लिए कितना होगा, एन की वैल्यू होगी 9, जेड उतना का उतना रहेगा, यहां पर एन की वैल्यू कितनी है 1। तो थर्ड और इसको जब कंपेयर करोगे आप तो क्या कंपैरिजन हुआ, R three upon R one कितना होगा 9। देखो सेकंड वाली इक्वेशन को फर्स्ट वाली से डिवाइड किया है तो R three upon R one, तो जेड से जेड कैंसिल आउट, बाकी सब कैंसिल आउट होगा, क्या बच गया 9, यानी आर थ्री होगा वो कितना टाइम होगा 9 आर वन। तो फर्स्ट रेडियस है, फर्स्ट ऑर्बिट है उसकी रेडियस की कंपैरिजन में थर्ड ऑर्बिट है उसकी रेडियस कितने टाइम होगी 9 टाइम। देखिए क्या दे रखा है, for any hydrogen like system the ratio of velocities of first second and third orbit that is v1 v2 v3 will be. किसी भी हाइड्रोजन जैसे कोई तत्व है उनके लिए वेगों का अनुपात फर्स्ट सेकंड और थर्ड कक्षा के लिए v1 v2 v3 है, तो क्या होगा? तो बेटा हम ये जानते हैं v equal to क्या होगा, v equal to होता है v1 hydrogen लिख देता हूं मैं, फर्स्ट सेल के इक्वल आता है इसका constant, v1 hydrogen into Z upon N। Hydrogen जैसा कोई एटम है तो Z की वैल्यू तो सबके लिए क्या होगी सेम, लेकिन सेल नंबर अलग अलग होगा। जैसे ये वाला क्या होगा फर्स्ट ऑर्बिट है, ये वाला सेकंड ऑर्बिट है, ये वाला थर्ड ऑर्बिट है। तो फर्स्ट वाले के लिए बात करोगे तब तो वैल्यू कितनी होगी, n की वैल्यू होगी 1 फर्स्ट वाले के लिए, डॉट सेकंड के लिए रेशियो थर्ड है इसके लिए। फर्स्ट के लिए तो वैल्यू कितनी होगी 1, सेकंड के लिए बात करोगे कितनी होगी 1/2, और थर्ड के लिए बात करोगे कितना होगा 1/3। तो क्या रेशियो होगा 1 ratio 1/2 ratio 1/3, which one third. ठीक है, नेक्स्ट देखिएगा यहां पर देखा what is the potential energy of electron present in N shell of the beryllium plus ion. Beryllium plus ion के लिए एन सेल में स्थित इलेक्ट्रॉन के लिए स्थितिज ऊर्जा क्या होगी? बेटा हम ये जानते हैं स्थितिज ऊर्जा है उसकी वैल्यू जो आपकी टोटल ऊर्जा है उसकी कंपैरिजन में डबल होती है। और हमें ये पता एन सेल है, देखो के सेल होता है, एल होता है, एम होता है, एन, ये सेल है। तो इसके लिए एन की वैल्यू देखोगे तो इसके लिए 1 2 3 4, यानी कौन से सेल की बात कर रहे हैं हमें, 4 सेल के अंदर बात कर रहे हैं, और किस आयन के लिए, बेरिलियम प्लस 3 आयन के लिए। तो यहां पे देखो एनर्जी इक्वल टू क्या होगा, एनर्जी इक्वल टू होता है E one hydrogen Z square upon N square, ये एनर्जी होगा। ठीक है, किसके लिए बात कर रहे हैं हमें? बेरिलियम आयन के लिए, और कौन से सेल के अंदर? फोर्थ सेल के लिए। किसके लिए? बेरिलियम प्लस थ्री के लिए। तो यहाँ पे हम देखेंगे E इक्वल टू कितना होगा, वैसे E वन हाइड्रोजन की वैल्यू कितनी होती है? 13.6 इलेक्ट्रॉन वोल्ट के अंदर। Z की वैल्यू यहाँ पे कितनी होगी? 4। बेरिलियम का एटॉमिक नंबर कितना होगा? 4, 4 का स्क्वायर। सेल नंबर भी कौन सा है? 4, 4 का स्क्वायर। 4 से 4 कैंसिल आउट। तो यहां पर आपके पास में टोटल एनर्जी है, वो टोटल एनर्जी आपके पास में कितनी आएगी? 17.6। देन पोटेंशियल एनर्जी क्या होता है? टोटल एनर्जी है, टोटल एनर्जी आपकी आएगी उसका डबल होगा, E total multiply by 2, तो क्या होगा? Minus thirteen point six multiply by two. इसको 2 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो बेटा इसको 2 से मल्टीप्लाई करोगे तो कितना आ गया आपके पास में? 6 2 जा, ये होगा ना minus twenty seven point two electron volt. Clear है? नोट कीजिएगा इसको। नेक्स्ट देखिएगा, the ratio of velocity of electron in the third and fifth orbit of lithium plus two would be. Lithium plus two के लिए तीसरी और पांचवी कक्षा के लिए इलेक्ट्रॉन के वेग का अनुपात क्या होगा? बेटा वेग इक्वल टू ये होता है, v इक्वल टू हम ये जानते हैं V1 hydrogen Z upon N, ये होगा। कौन कौन के लिए बात कर रखी है? लिथियम प्लस टू के लिए थर्ड सेल और फिफ्थ सेल। तो ये देखो मैंने ये लिखा third cell lithium plus two और velocity of fifth cell for lithium plus two. तो यहां पे देखो Z upon N first के लिए Z की वैल्यू तो यहां पे कितनी आ गई आपके पास में 3। Z तो बेटा दोनों के लिए सेम ही होगा, ये वाला 3 अपॉन 3, ठीक है। यहां पे देखो Z कितना होगा 3, ये कितना होगा 5, यानी Z तो सेम ही है, एक ही एटम के लिए बात कर रहा है। तो यहाँ पे वेलोसिटी इनवर्सली प्रोपोर्शनल किसकी होगी? सेल नंबर। तो जो सेल नंबर का रेशियो होगा वो इसकी वेलोसिटी का रेशियो होगा, तो कितना होगा? 5 रेशियो 3, 5 रेशियो 3। नोट कर लीजिए इसको बेटा, पोज कर लिया करो, उसके बाद में नोट कर लिया करो इसको, जहां पर भी डाउट आता आपको। देखिएगा, select the incorrect graph for velocity of electron and orbit versus Z one by N और एन, इनके बीच में ग्राफ प्लॉट करना आपको देखना है कौन सा सही नहीं है, ये पूछा गया, इनकरेक्ट ग्राफ पूछा गया। तो हम ये जानते हैं वेलोसिटी के ग्राफ दे रखे, तो वेलोसिटी इक्वल टू क्या होता है? V one hydrogen Z upon N, ये हो गया।
अगर मेरे पास में Z constant है तो मेरे पास में क्या रिलेशन आएगा, V और N के बीच में क्या रिलेशन होता है, V और N इनवर्सली प्रोपोर्शनल है तो ये वाला ग्राफ हो जाएगा, रेक्टेंगुलर हाइपरबोला, सही है। V one by N के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है तो ये वाला ग्राफ स्ट्रेट लाइन होगी, ये भी सही है। V और Z ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है तो ये वाला ग्राफ भी सही होगा, लेकिन V और N के अंदर देखोगे तो, तो इनवर्स है ना, तो इनवर्स के अंदर तो ये ग्राफ आता है, ये वाला ग्राफ नहीं होगा, ठीक है। ये ग्राफ तो किसका होगा, y equal to C minus M X का ग्राफ है, यहां पर y equal to क्या बन रहा है, mx बन रहा है, ठीक है। आगे देखिएगा, नेक्स्ट वन देखिए, which of the following statement does not form part of Bohr's model of the hydrogen atom. निम्नलिखित में से कौन सा कथन हाइड्रोजन परमाणु के बोर मॉडल का भाग नहीं है? कौन सा स्टेटमेंट बोर मॉडल में नहीं दिया गया था? पहला, energy of the electron in the orbit is quantized, ये तो था उसका पोस्टुलेट था, कक्ष में इलेक्ट्रॉन की ऊर्जा क्वांटीकृत होती है। The electron in the orbit which is nearest to the nucleus has the lowest energy, नाभिक के निकटतम कक्षक में इलेक्ट्रॉन की ऊर्जा निम्नतम होती है, जैसे जैसे ऊपर की तरफ जाते हैं तो एनर्जी होती है वो बढ़ती जाती है, और मैक्सिमम एनर्जी कहां पर होती है, इनफाइनाइट पे होती है, जिसको हम जीरो बोलते हैं, ठीक है। फिर देखो electron revolve in different orbit around the nucleus, ये भी सही है। लास्ट वाला देखो, the position and the velocity of the electron in the orbit can not be determined simultaneously, कक्ष में इलेक्ट्रॉन की स्थिति और वेग का निर्धारण एक साथ में नहीं किया जा सकता। ये किसने बताया था? हाइजेनबर्ग अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल में बताया गया था। ये किसका पार्ट नहीं था? बोर मॉडल का। तो कौन सा हो गया? फोर। नेक्स्ट देखिएगा, अब देखो the energy of the second Bohr orbit in the hydrogen atom is minus three point four one electron volt. The energy of the second Bohr orbit of helium plus ion would be. Hydrogen परमाणु में द्वितीय बोर कक्षा की ऊर्जा कितनी है? हाइड्रोजन परमाणु के लिए minus three point four one electron volt, तो हीलियम प्लस आयन के लिए द्वितीय बोर कक्षा की ऊर्जा क्या होगी? तो देखो ऊर्जा का सूत्र ये होता है E बराबर तेरह पॉइंट छह की जगह मैं E वन हाइड्रोजन लिख देता हूं, यही वैल्यू आती है into Z square upon N square, ये होगा। हाइड्रोजन एटम है, हाइड्रोजन एटम है, उसके कौन से सेल की बात कर रखी है? द्वितीय बोर कक्षा की ऊर्जा, और पूछी किसके लिए? हीलियम प्लस के लिए, और यहां पर भी कौन से की पूछी है? द्वितीय की। क्या होता है? E वन हाइड्रोजन से E one hydrogen cancel out, तो क्या होगा? Z upon N square, तो ये कितना हो गया? फोर। हीलियम के लिए Z की वैल्यू कितनी होती है? फोर।
टू होगी ना, टू का स्क्वायर कितना होगा फोर। एन स्क्वायर कौन से सेल के अंदर बात कर रखी है, सेकंड सेल के अंदर, तो ये वाली value second cell, N square कितना हो गया फोर, तो फोर से फोर कैंसिल आउट, तो हमारे पास में क्या आएगा, हीलियम प्लस है, इसकी सेकंड सेल है, उसकी एनर्जी किसके बराबर होगी, हाइड्रोजन के सेकंड सेल की एनर्जी मल्टीप्लाई बाई फोर, या ई टू हाइड्रोजन भी इसको लिख सकते हो ऐसे, ई टू हाइड्रोजन, हाइड्रोजन के सेकंड सेल की एनर्जी ऐसे लिख सकते हो। और हाइड्रोजन के सेकंड सेल की एनर्जी हमें कितनी गिवन है, minus three point four one, ये होगी हमारे पास minus three point four one multiply by four, तो कितना होगा four minus thirteen point six four electron volt. बहुत इजी सा क्वेश्चन, बस एनर्जी दे रखी, एक एनर्जी गिवन है ना, दूसरे की एनर्जी पूछी जाती है, तो हम क्या करते हैं उन एनर्जीज का रेशियो लेकर सॉल्व कर देते हैं, और एनर्जी का रिलेशन जेड के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल और एन स्क्वायर के इनवर्स है। नोट कीजिए। अब देखिए आगे, ये देखा था ionization potential of electron in the ground state of hydrogen is 13.6 electron volt per atom. What would the separation potential for the electron in the first excited state of lithium plus two? Hydrogen परमाणु की मूल अवस्था में इलेक्ट्रॉन के लिए आयनन विभव का मान दे रखा है 13.6 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। तो लिथियम प्लस टू की पहली उत्तेजित अवस्था में इलेक्ट्रॉन के लिए पृथक्करण विभव क्या होगा? बेटा बहुत अच्छा क्वेश्चन है, देखिएगा कैसे सॉल्व करेंगे। देखो ये वाला ग्राउंड स्टेट है, n equal to one, ये हो गया n equal to two, n equal to two इसका मतलब क्या होगा, एक्साइटेड स्टेट फर्स्ट, उसके बाद वैसे एक्साइटेड स्टेट थर्ड, सेकंड, तो और सेल नंबर कौन सा होगा फोर, और यहां पर क्या जा रहे हैं अपन इनफाइनाइट, इनफाइनाइट तक जाता है। किसी भी इलेक्ट्रॉन को उसके ग्राउंड स्टेट से कंप्लीट रिमूव करने के लिए जिस एनर्जी की रिक्वायरमेंट होती है वो रिक्वायर्ड एनर्जी होती है हमारी आयनाइजेशन एनर्जी। तो यहां पर ये जो रिक्वायर्ड एनर्जी होती है वो आयनाइजेशन एनर्जी होती है, इसी को हम बोल देते हैं आयनाइजेशन पोटेंशियल। यानी आईपी की वैल्यू आप देखोगे तो आयनाइजेशन पोटेंशियल क्या है, इलेक्ट्रॉन को ग्राउंड स्टेट से कंप्लीट रिमूव करने के लिए जिस एनर्जी की रिक्वायरमेंट होती है वो हमारी क्या होती है, आयनाइजेशन एनर्जी। ठीक है, तो हम इलेक्ट्रॉन को क्या कर रहे हैं, कहां से कहां भेज रहे हैं, इनफाइनाइट पे, और कहां से भेज रहे हैं, फर्स्ट सेल से। ठीक है, इनफाइनाइट है उसके ऊपर एनर्जी कितनी होती है, जीरो। यहां पर देखो हाइड्रोजन के लिए कितनी होती है, minus thirteen point six Z square upon N square होता है। फर्स्ट सेल के लिए वैल्यू कितनी होगी, ये वाली होगी। तो आयनाइजेशन पोटेंशियल ये हाइड्रोजन के फर्स्ट सेल के लिए कितना हो गया, थर्टीन पॉइंट सिक्स, ये हुआ। हमें यहां पे क्या पूछा है, सेपरेशन पोटेंशियल।
सेपरेशन पोटेंशियल क्या होगा, यहां पे देखिएगा सेपरेशन पोटेंशियल लिथियम प्लस टू की प्रथम उत्तेजित अवस्था में इलेक्ट्रॉन को पृथक्करण करने के लिए, तो लिथियम प्लस टू के लिए पूछा है। देखिए प्रथम उत्तेजित अवस्था से ये तो हो गया n equal to one, ये ग्राउंड स्टेट है, n equal to to, इससे आपने इलेक्ट्रॉन को कहां पर भेज दिया, इनफाइनाइट। यहां से इलेक्ट्रॉन को कंप्लीट रिमूव करने के लिए जिस एनर्जी की रिक्वायरमेंट है वो आपकी क्या है, सेपरेशन पोटेंशियल। तो यहां पे देखो आपको बात कर रहे हैं, ये एनर्जी डिफरेंस आपको देखना है सेपरेशन पोटेंशियल के लिए। तो इलेक्ट्रॉन को कहां पर भेजा, इनफाइनाइट में, कहां से, सेकेंड सेल से, किसके लिए, लिथियम प्लस टू के लिए। इनफाइनाइट है, उस पर एनर्जी तो कितनी होती है, जीरो, ये वाली एनर्जी तो होगी जीरो माइनस सेकेंड सेल में, तो ये किसके बराबर होती है, इवन हाइड्रोजन, और वो इवन हाइड्रोजन है वो किसके बराबर होता है, थर्टीन पॉइंट सिक्स आयनाइजेशन पोटेंशियल मान लो। तो फर्स्ट सेल की एनर्जी होती है हाइड्रोजन की, ये तो लिखोगे ना एनर्जी क्या होता है, E one hydrogen, E one hydrogen into Z square upon N square, ठीक है। तो यहां पे ये लिख सकते हो जीरो, हाइड्रोजन के फर्स्ट सेल की एनर्जी कितनी होती है, थर्टीन माइनस थर्टीन पॉइंट सिक्स, ये हो गया। सेपरेशन पोटेंशियल या उसको रिमूव करने के लिए रिक्वायर्ड एनर्जी होती है, तो ये माइनस माइनस क्या हो रहा था, प्लस, ये भी बोल सकते इंटू जेड। जेड की बात करोगे आप, लिथियम के लिए एटॉमिक नंबर कितना होगा, थ्री, तो थ्री का स्क्वायर क्या लिथियम के लिए है ना, देखो किसकी बात कर रहा है, लिथियम, तो जेड की वैल्यू आपके पास में कितनी है, थ्री थ्री जा नाइन और टू टू जा फोर, तो हमारे पास में कितना आ गया, thirteen point six multiply by nine divide by four. इसको सॉल्व करो आप, इसको सॉल्व करते तो मैं बता देता हूं आपको इसका, जब आप सॉल्व करोगे इसको तो सॉल्व करते हो तो वैल्यू आएगी थर्टी पॉइंट सिक्स के आसपास आएगी, थर्टी पॉइंट सिक्स आएगी। सॉल्व करना है इसको, thirteen point six multiply nine five two three, ये देख लेना बेटा, ठीक है। और फोर से इसको डिवाइड करोगे आप, ये होगा ना लाइक पांच नौ तीन सत्ताईस, सत्ताईस और पांच बत्तीस होता ना, थ्री नौ तीन बार, ठीक है। और इसको किससे डिवाइड करना फिर हमें फोर से, कितना होगा ये 12 हो गया, 2 0, लगभग कितना होगा 30.6। क्लियर हुआ? नोट कर लीजिए इसको, अच्छा क्वेश्चन है, बस ये ध्यान में रखना है। ग्राउंड स्टेट से इलेक्ट्रॉन को रिमूव करने के लिए जो रिक्वायर्ड एनर्जी होती है उसका नाम होता है आयनाइजेशन एनर्जी, और उसके बाद में किसी एक्साइटेड स्टेट से हम इलेक्ट्रॉन को कंप्लीट रिमूव करते हैं तो वो होता है हमारा सेपरेशन पोटेंशियल। नोट किया? आगे देखो, what is the shortest wavelength line in the Paschen series of lithium plus two. Lithium plus two के लिए पाशन श्रेणी की न्यूनतम तरंग दैर्ध्य क्या होगी? तो देखो Z की वैल्यू लिथियम के लिए कितना होगा 3, पाशन सीरीज है, पाशन क्या होता, पहला क्या होता है लाइमन, दूसरा बामर, तीसरा पाशन, ये होगा 3। एन टू न्यूनतम तरंग दैर्ध्य कहां पे होती है? जहां पर ऊर्जा का मान अधिकतम होता है। अधिकतम ऊर्जा कहां पर होती है? अनंत पे होती है, तो अनंत से आने वाली तरंग दैर्ध्य होती है वो क्या होगी? न्यूनतम। ये क्या होगा? इनफाइनाइट। तो हम ये जानते हैं one upon lambda equal to होता है R Z square one upon N one square minus one upon N two square. तो one upon lambda equal to R Z की वैल्यू कितनी होगी लिथियम के लिए? ये 9, फर्स्ट सेल के लिए थ्री थ्री जा नाइन, ये कितना होगा इनफाइनाइट, ये कितना होगा इनफाइनाइट का स्क्वायर, तो ये वाली वैल्यू कितनी होगी 0। तो मेरे पास में क्या बचा one upon lambda equal to R, nine से नाइन कैंसिल आउट, तो कितना बच गया आर, तो लेमडा इक्वल टू मेरे पास में कितना आएगा one by R, one by R. तो जब भी लाइमन बामर पाशन सीरीज आए और आपको लेमडा पूछा जाए तो ये वाला फॉर्मूला लगाना है, one upon lambda equal to होता है R Z square one upon N one square minus one upon N two square. Clear हुआ? नोट कीजिएगा। अब देखो हाइड्रोजन परमाणु में निम्नलिखित में से इलेक्ट्रॉन संक्रमण के लिए सबसे अधिक मात्रा में ऊर्जा की आवश्यकता क्या पूछा? Which of the following electron transition in the hydrogen atom which required required. देखो जब भी इलेक्ट्रॉन ऊपर से नीचे आता है, हायर सेल से लोअर सेल में आता है, तब तो एनर्जी का इमिशन करता है, रिलीज करता है। जब लोअर से ऊपर की तरफ जाएगा, हायर की तरफ जाता है, तो एनर्जी को एब्जॉर्ब करता है। यानी कहां से कहां होगा, ये वाला तो नहीं होगा, हायर से लोअर वाले में तो नहीं होगा, ठीक है। फिर एनर्जी डिफरेंस देखते हैं हम, हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम बताते हैं, वहां पे देखते हैं तो सबसे ज्यादा एनर्जी कहां पर होगी, जब फर्स्ट से किसमें जाएगा, सेकंड में, ठीक है, 10.2 इलेक्ट्रॉन वोल्ट के आसपास आती है, तो सबसे ज्यादा एनर्जी यहाँ पे होगी। अब कई बच्चों के माइंड में आएगा ये वाला एनर्जी गैप तो सबसे ज्यादा होता है, एनर्जी गैप के बारे में देखते हैं तो फाइव टू वन है, ये एनर्जी गैप सबसे ज्यादा है, लेकिन बेटा फाइव टू वन जाएगा तो एनर्जी क्या होगी, रिलीज, और यहां पे हमें क्या पूछे, रिक्वायर्ड। क्लियर हुआ? तो कौन सा होगा, फर्स्ट वन। देखो चुंबकीय क्षेत्र के प्रभाव में स्पेक्ट्रमी रेखाओं का विपाटन क्या कहलाता है? चुंबकीय क्षेत्र के अंदर चुंबकीय क्षेत्र के अंदर ये याद रखा करो चूजा से, या चुंबकीय क्षेत्र चूजी कर लो, चुंबकीय क्षेत्र में तो क्या होता है जीमान प्रभाव, और विद्युत क्षेत्र में इसको क्या बोल देते हैं स्टार्क प्रभाव। तो देखो कोई भी स्पेक्ट्रमी रेखा यहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड लगाओगे या, या इलेक्ट्रिक फील्ड आप लगाते हैं, यहाँ पर ऐसे मैग्नेटिक फील्ड लगाया या फिर आपने क्या लगाया यहाँ पर इलेक्ट्रिक फील्ड, तो स्पेक्ट्रमी रेखाओं का आगे विपाटन हो जाता है, क्योंकि हम ये जानते हैं सबसेल है उसके अंदर भी क्या प्रेजेंट होते हैं ऑर्बिटल्स, जिसके कारण ये स्पेक्ट्रमी रेखाएं वो विपाटित होती हैं। चुंबकीय क्षेत्र में विपाटन जीमान प्रभाव होगा और विद्युत क्षेत्र में क्या होता है स्टार्क प्रभाव। तो ये कौन सा होगा जीमान प्रभाव। अब देखिएगा आगे आपको देखा था de Broglie wavelength associate with a particle of mass 10 to the power minus six kg with a velocity of 10 meter per second. 10 to the power minus six kg द्रव्यमान का एक कण जिसका वेग 10 मीटर पर सेकंड है, संबंधित डी ब्रोगली तरंग दैर्ध्य क्या होगी? तो देखो डी ब्रोगली तरंग दैर्ध्य क्या होती है, लैम्डा बराबर H upon M V. M K S में एच की वैल्यू होती है six point six two three या थ्री लिख देता हूं into ten to the power minus thirty four. Mass KG में दे रखा आपको कितना होगा ten to the power minus six, velocity metre में दे रखी है कितना होगा ten to the power minus ten to the ten ही है, तो कितना होगा ten to the power minus five, ऊपर जाएगा ten to the power plus five, तो आपके पास में क्या होगा six point six three into ten to the power minus twenty nine metre. ठीक है, नोट कीजिए। आगे देखिएगा, if A naught be the radius of first Bohr orbit of hydrogen atom, the de Broglie wavelength of an electron revolving in the second Bohr orbit will be. यदि हाइड्रोजन परमाणु के प्रथम बोर कक्षा की त्रिज्या यानी R1 hydrogen या 0.529 मानते हो आप, वो किसके बराबर मान ली यहां पर A naught के बराबर, तो दूसरी कक्षा में घूमने वाले इलेक्ट्रॉन की डी ब्रोगली तरंगदैर्ध्य क्या होती है? जब भी डी ब्रोगली तरंगदैर्ध्य आए और रिवॉल्विंग जहां पर भी आए तो एक ही फॉर्मूला लगाते हैं, two pi r equal to n lambda. हमें क्या लगाना है, two pi r equal to होता है एन लैम्डा। कहां पर है हाइड्रोजन परमाणु की प्रथम बोर क्या दे रखी है ए नोट, पूछे किसमें है दूसरी बोर कक्षा में घूमने वाले इलेक्ट्रॉन की, कौन से सेल के अंदर दूसरे में, और किसके लिए हाइड्रोजन के लिए। तो हाइड्रोजन के लिए मैं ये जानता हूं आर इक्वल टू होता है R one hydrogen n square upon Z. N की वैल्यू कितनी है टू, टू टू जा कितना होगा फोर, जेड की वैल्यू हाइड्रोजन के लिए होती है वन, इक्वल टू क्या होगा एन लैम्डा। और एन कौन से सेल के अंदर बात कर रखा है, देखो कौन से सेल में बात की है सेकंड सेल में, तो टू लैम्डा। अब बेटा क्वेश्चन क्या दे रखा है, आर वन हाइड्रोजन, हाइड्रोजन के फर्स्ट ऑर्बिट की रेडियस है वो आपको किसके इक्वल मिल रही है, ए नॉट के इक्वल। तो आर वन हाइड्रोजन की जगह हम क्या लिखेंगे, ए नॉट। तो क्या होगा, two pi A naught into four equal to two lambda, then two से two cancel out, then lambda equal to आपके पास क्या होगा, four pi A naught, four pi A naught. Note कीजिए इसको, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। Question number 36, Pauli exclusion principle state that. Pauli का अपवर्जन नियम। बेटा पाउली क्या बोलता है, पाउली ये बोलता है कि एक परमाणु में या एक एटम के किसी भी दो इलेक्ट्रॉन की ऑल फोर क्वांटम नंबर है वो कभी भी सेम नहीं हो सकती। कि एक परमाणु में दो इलेक्ट्रॉन की सभी चारों क्वांटम संख्याओं का मान समान नहीं हो सकता, यानी all the four quantum number of two electron in an atom can not be same. कौन सा होगा, फोर। ये पाउली का एक्सक्लूजन प्रिंसिपल है, उसका स्टेटमेंट है। फिर देखिए, the orbital angular momentum of 3p electron is, 3p electron के लिए कक्षकीय कोणीय संवेग क्या है, ऑर्बिटल एंगुलर मोमेंटम हमें पूछा है, कक्षकीय ऑर्बिटल एंगुलर मोमेंटम ये होता है h upon two pi L into L plus one. ठीक है, एल क्या होता है, एजीमुथल क्वांटम नंबर, द्विगुणसी क्वांटम संख्या। और यहां पर मेरे को किसके लिए पूछ रहा है वो, थ्री पी के लिए पूछ रहा है, थ्री पी इलेक्ट्रॉन के लिए। तो एस के लिए तो एल की वैल्यू होती है जीरो, पी के लिए वैल्यू कितनी होगी वन, तो एल की वैल्यू कितनी होगी मेरे पास में वन, तो क्या लिखेंगे h upon two pi under root में वन इंटू वन प्लस वन कितना होगा रूट टू, तो क्या लिखोगे root two h upon two pi. कौन सा ऑप्शन हो गया, फोर्थ ऑप्शन। क्लियर हुआ? आगे देखिएगा, आगे पूछा which of the following set of quantum number is impossible for an electron. निम्नलिखित में से कौन सा क्वांटम संख्या का समूह इलेक्ट्रॉन के लिए असंभव है। देखो फर्स्ट एन की वैल्यू वन हो सकती, फर्स्ट सेल के लिए एल की वैल्यू कितना होगा, एस के लिए जीरो, तो एम की वैल्यू भी कितनी हो जीरो, और एस तो प्लस माइनस हाफ कुछ भी हो सकता है, तो फर्स्ट तो करेक्ट है। एन की वैल्यू नाइन है, एन और एल में बेटा ये वाली ध्यान रखना, N always greater than L, और एल और एम में रिलेशन होता है, एम की वैल्यू कहां से कहां तक होगी, माइनस एल टू जीरो, to minus L, यानी प्लस एल से माइनस एल से लेकर प्लस एल तक होगी इंक्लूडिंग जीरो। तो देखो प्लस एल की वैल्यू सेवन है तो कहां से होगी, minus seven to plus seven तक हो सकती है, तो सेकंड भी सही है। यहां पे देखो एन इक्वल टू कितना जीरो, एल इक्वल टू वन सही है। एम की वैल्यू कितनी होगी जीरो, क्योंकि एल की वैल्यू वन है तो कौन कौन सी वैल्यू होंगी minus one, zero, plus one, तो जीरो वाली ही पॉसिबल है। लेकिन फोर्थ ऑप्शन देखिएगा, एन इक्वल टू थ्री है, ये सही है, एल इक्वल टू थ्री, एम की वैल्यू टू के केस में माइनस थ्री नहीं हो सकती, कौन कौन सी हो सकती है minus two, minus one, zero, plus one, plus two. तो कौन सा ऑप्शन होगा, इनकरेक्ट पूछा है आपसे, इम्पॉसिबल, कौन सा होगा, fourth. Question number thirty nine, the Aufbau principle implies that a new electron will enter an orbit of which, Aufbau सिद्धांत के अनुसार आने वाले इलेक्ट्रॉन उस कक्ष में प्रवेश करेगा जिसके लिए n plus L की वैल्यू मिनिमम होती है। n plus L value क्या होती है, मिनिमम। n plus L का मान क्या होगा, न्यूनतम। और n plus L का मान इक्वल होता तब किसमें इंटर करती है, जिसके लिए n की वैल्यू कम होती है। Next last question, when the electron of a hydrogen atom jump from n equal to 4 to n state, the number of spectral line emitted is, जब इलेक्ट्रॉन, जब हाइड्रोजन परमाणु का इलेक्ट्रॉन n equal to four से n equal to एक में एक अवस्था में जाता है तो उत्सर्जित स्पेक्ट्रमी रेखाओं की संख्या क्या होगी, फोर से किसमें जा रहा है, वन से। अगर फर्स्ट में जा रहा है तो number of spectral line, number of spectral lines, spectral lines है उसके number n into n minus one divide by two. N की वैल्यू कितनी होती है, फोर, कितना होगा, फोर माइनस वन कितना होगा, three divide by two, twelve upon two कितना होगा, सिक्स। अगर फर्स्ट सेल में नहीं आता हो तो आप क्या लिख सकते हो, N two minus N one, ये भी लिख सकते हो, एक ही बात है, N two minus N one, फिर लिखते हो N two minus N one plus one divide by two. लेकिन फर्स्ट सेल में आ गए तो एन की वैल्यू कितना रखे होगा, वन, तो क्या फॉर्मूला बन जाएगा, n into n minus one divide by two. ठीक है, नोट कर लिया। तो ये था बेटा आपका paper solution. I hope so आपने अच्छे से किया होगा, आपके लगभग सारे क्वेश्चन सही रहे होंगे, और जो भी डाउट आपको रहा होगा तो आप इस वीडियो के थ्रू जो भी आपके डाउट है वो क्लियर कर लिए होंगे। कहीं पर ऐसा लग रहा है कि मेरे को दोबारा से इसको देखना चाहिए तो वहां पर सॉल्यूशन अगर मिट गया हो, इरेज हो गया हो, तो वहां पर एक बार वीडियो को पॉज करके उस सॉल्यूशन को आप देख सकते हैं। ठीक है, तो अच्छे से तैयारी करते रहिएगा, अच्छे से अपनी प्रिपरेशन करते रहिएगा। NEET एग्जाम बहुत पास में है, आपका सपना है डॉक्टर बनने का, CLC का सपना है हर जगह डॉक्टर बनाने का, हर गांव में बनाने का। अब तो हम चाहते हैं हर घर में हमारा बेटा और बेटी डॉक्टर बने, तो आप सभी भी यही उम्मीद करते हैं, आपके पेरेंट्स हैं वो भी यही उम्मीद करते हैं कि आप सिलेक्ट हो, और ये आपके पास में बहुत ही सुनहरा मौका सिलेक्ट होने का, आप इजीली सिलेक्ट हो सकते हो। बस जो हम बताते जा रहे हैं उसको फॉलो करते जाइए, ठीक है। तो अगले पेपर के लिए भी आप प्रिपरेशन करते रहिएगा। All the very best.